तो आज की इस वीडियो में हम लोग Plato के लिटरेरी Criticism को डिस्कस करेंगे। Plato को दोस्तों फर्स्ट सिस्टमेटिक क्रिटिक बोले तो गलत नहीं होगा, क्योंकि Criticism की शुरुआत ही ग्रीक लिटरेचर के अंदर Plato ने की थी। अपने बुक रिपब्लिक की बुक टेन में उन्होंने पोएट्री का Criticism किया है और Aristotle का लिटरेरी Criticism मैं डिस्कस कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो में हम लोग Plato के लिटरेरी Criticism के अलावा कुछ लिटरेरी क्रिटिक्स जैसे रेनेसां में सर फिलिप सिडनी के Plato के लिटरेरी Criticism पर क्या विचार थे और Aristotle खुद इनके स्टूडेंट वो क्या सोचते थे इनके लिटरेरी Criticism को। तो आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, शुरू करते हैं। तो दोस्तों लिटरेरी Criticism शुरू होता है एंशिएंट ग्रीस से, जब Criticism एकदम डार्कनेस में था। तो ऐसे में एक सिस्टमेटिक क्रिटिक निकल कर आए Plato. इनका जन्म हुआ था 427 बीसी के आसपास। इनके टीचर का नाम था सोक्रेटिस, सुकरात बोलते हैं हिंदी में। तो पहले Plato खुद पोएम्स लिखना पसंद करते थे, लेकिन ये अपने गुरु सोक्रेटिस के संपर्क में आने के बाद में, उनके इन्फ्लुएंस में आने के बाद में इन्होंने खुद अपनी पोएम्स को डिस्ट्रॉय कर दिया और फिलोसॉफी और मैथमेटिक्स की तरफ ये एक्टिवली इंटरेस्टेड हो गए। इन्होंने एथेनियन वॉर्स में भी हिस्सा लिया और 487 बीसी में इन्होंने अपनी खुद की एकेडमी बनाई। वहाँ पर ये अपने स्टूडेंट्स को philosophy, mathematics, natural science, practical legislature वगैरह पढ़ाने लगे। इनके आसपास के लोग इनकी बहुत रिस्पेक्ट करते थे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर करने वाली पर्सनैलिटी थे। तो ये तो हो गई इनकी पर्सनल लाइफ। अब Plato के व्यूज़ तीन पॉइंट्स में हैं दोस्तों पोइट्री के लिए, जो कि उन्होंने अपने बुक रिपब्लिक की बुक टेन के अंदर अपने व्यूज़ दिए हैं। तो ये तीन पॉइंट्स में है। सबसे पहले है पोएटिक इंस्पिरेशन, दूसरा है इमिटेशन और तीसरा है कंडमनेशन ऑफ पोएट्री, मतलब पोएट्री की बुराई ये कैसे करते हैं। तो सबसे पहले पहले पॉइंट को डिस्कस करते हैं हम लोग, पोएटिक इंस्पिरेशन। तो Plato के हिसाब से, उनके व्यूज़ के हिसाब से एक पोएट को अपना वर्क लिखने के लिए इंस्पिरेशन कहाँ से मिलती है? तो Plato बताते हैं इसमें कि बिना इंस्पिरेशन के कोई भी पोएट अपना वर्क नहीं लिख सकता। उसे इंस्पिरेशन तो चाहिए ही चाहिए, वो अपनी सेंसेस के थ्रू इंस्पायर होता है और बिना इंस्पिरेशन के वो बिल्कुल पावरलेस है। जो भी नोबल वर्ड्स वो अपनी पोइट्री में यूज़ करता है वो इंसानों के एक्शन से ही उसे सीखने को मिलती है। और एक पोएट डिवाइन ट्रुथ को बताता है, उसको वैसे ही डिवाइन इंस्पिरेशन मिलती है जैसे कि एक भविष्य बताने वाले को। प्रोफेसी करते हैं ना कई लोग, तो उनको जैसे डिवाइन इंस्पिरेशन मिलती है वैसे एक पोएट को भी मिलती है। तो पोइट्री कोई भी क्राफ्ट नहीं है, मतलब क्रिएटिविटी नहीं होती, ऐसा कोई क्राफ्ट नहीं है जैसे सीखा जाए, प्रैक्टिस किया जाए, बल्कि पोइट्री तो उसे मिलने वाली इंस्पिरेशन का रिजल्ट है। पोएट तो बस डिवाइन ट्रुथ को बताता है और कुछ भी नहीं। यहाँ पे Plato ये भी कहते हैं कि पोइट्री किसी भी तरह से रैशनल नहीं होती।
मतलब इसमें तर्क नहीं होते और ये रैशनल नहीं है। यही रीज़न है कि पोएट्स खुद कभी कभार कुछ ऐसा लिख देते हैं जिसे वो खुद नहीं समझ पाते कि उन्होंने लिख क्या दिया। तो उनके हिसाब से पोएट्री बस डिवाइन ट्रुथ को बताती है और वो ट्रुथ ऑर्डिनरी लोगों से बहुत दूर होता है। दूसरा पॉइंट है इमिटेशन, मतलब कॉपी करना। Plato एक आइडियलिस्ट थे, वो आइडियाज़ को सच मानते थे, वो अपना एक आइडियल समाज बनाना चाहते थे, रैशनल बातें करते थे और ये ब्यूटी और गुडनेस को, ये सब चीज़ों को वो हेवन के लिए मानते थे कि ये सब चीज़ें हेवन के लिए बनी हैं। वो रिपब्लिक की बुक टेन में बताते हैं इमिटेशन के बारे में। ये बहुत ही नोट करने वाला पॉइंट है। वो एक पेंटर का एग्जाम्पल देते हैं, कहते हैं कि जैसे पेंटिंग में क्या होता है, इमिटेशन होती है। मतलब पेंटिंग का मतलब क्या होता है, कॉपी करना, किसी चीज़ को कॉपी करना ही चलता है पेंटिंग के अंदर। पेंटिंग किसी स्पेसिफिक चीज़ की कॉपी होती है। तो चीज़ों को कॉपी करके एक पेंटर कर क्या रहा है, कुछ भी स्पेशल नहीं कर रहा, वो एक्चुअली ऐसा काम कर रहा है जिसकी ज़रूरत नहीं है। मतलब जब वो चीज़ मौजूद है तो उसको कॉपी करके क्या फ़ायदा। तो पेंटर की ही तरह वो पोएट्स को भी बिना मतलब की चीज़ों को कॉपी करने वाला बोलते हैं। तो ये व्यूज़ हैं Plato के पोएट्री के ऊपर। वो पोएट्री को पेंटिंग से कंपेयर करते हैं। वो बोलते हैं चलो ठीक है, कॉपी करना भी ठीक है, लेकिन अगर वो बिना उन चीज़ों की रियल वैल्यू जाने उनको कॉपी कर रहा है, सिर्फ कॉपी कर रहा है, तो ये चीज़ उसकी लैक ऑफ नॉलेज को शो करती है। लेकिन यहाँ पर Plato को दोस्तों इमिटेशन के मामले में गलत भी माना जाता है। बोला जाता है कि पोएट्री या पेंटिंग किसी मशीन की तरह कॉपी नहीं किया जाता, ऐसा आर्ट नहीं होता जो सिर्फ कॉपी कर लिया। कभी किसी आर्टिस्ट की क्रिएशन को देखना ऐसा लगता है जैसे उसने पूरी जान डाल दी हो। जो चीज़ ऑर्डिनरी लोग नहीं देख पाते वो एक आर्टिस्ट देखता है, इसलिए वो आर्टिस्ट है। तो पोएट्री और पेंटिंग दोनों क्रिएटिव होते हैं, सिर्फ इमिटेशन नहीं होती। अफसोस Plato पोएट्री का ट्रू नेचर समझने में फेल हो गए। अब तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, लेकिन इसको समझने से पहले मैं पहले ही आपको बता देता हूँ कि अगर आप लोगों में से कोई भी पोएट है, अपनी पोएट्री लिखता है, तो ये थ्योरी Plato ने सिर्फ अपने स्टूडेंट्स को ये बताने के लिए दी थी कि किस चीज़ की ज़रूरत है और किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। वो एक आइडियलिस्ट थे, मैंने आपको बताया था कि वो एक आइडियलिस्ट थे और अपना practical point of view present करते हैं। उनको समझने के लिए ही सुनना, ऑफेंड होने की ज़रूरत नहीं है। उस वक्त के उनके व्यूज़ को डिस्कस करने के लिए उस वक्त की सोशल कंडीशन को जान लेते हैं, जिनको जानना ज़रूरी है, तभी हमें आगे की कहानी समझ में आएगी। तो ये वो टाइम था जब पॉलिटिक्स गिरती जा रही थी, एजुकेशन पर इतना फोकस नहीं किया जा रहा था, और होमर जो उस वक्त के बहुत बड़े ग्रीक पोएट थे, ग्रेट पोएट थे, तो स्कूलों में उन्हीं के वर्क्स को पढ़ाया जाता था। होमर के वर्क्स की वो वैल्यू थी जो बाइबल की थी, बाइबल के बराबर। लेकिन होमर खुद अपने वर्क्स में गॉड्स और मिथ को इंक्लूड करते थे, जो चीज़ें आम आदमी के समझ से बिल्कुल दूर थी। दूसरा, लिटरेचर बहुत ही इमोरल और करप्ट टाइप का हो गया था। वो कैसे हो गया था मैं आपको आगे बताऊंगा। Criticism तो बनता था, इस चीज़ का Criticism तो बनता था। तो रिजल्ट इस चीज़ का ये हुआ कि फिलोसोफर्स और ऑरेटर्स पोएट्स और आर्टिस्ट के ऊपर हो गए। ये थी उस टाइम की सोशल कंडीशंस। Plato अब एक फिलोसोफर थे, तो उन्होंने फिलोसॉफी की साइड ली। ऑफ कोर्स फिलोसॉफी को पोएट्री से ऊपर साबित करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा करके उन्होंने Criticism को एक डायरेक्शन दे दी, जो आगे चल के Criticism बहुत ही फेमस हुआ और ये पहले सिस्टमेटिक क्रिटिक बन गए। अब सबसे पहले ये पोएट्री पर अटैक करते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये देते हैं कि पोएट्री मॉरली करप्ट करती है, किसी इंसान के कैरेक्टर को बिगाड़ती है, सोशली मॉरल नहीं होती, बुरे कामों को करने के लिए सपोर्ट करती है, तो इसके डीमोरलाइजिंग इफेक्ट्स होते हैं। दूसरी चीज़ मैंने आपको बताया था उस टाइम का लिटरेचर करप्ट कैसे हो गया था। दूसरा पॉइंट ये बताते हैं कि पोएट्स गॉड्स के बारे में हमको झूठ बताते हैं। कैसे? ये गॉड्स को करप्ट प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं कि इंसान में जो कमियां हैं वो गॉड्स में भी दिखाते हैं ये कि इंसान में ग्रीड, लस्ट ऐसी कमियां होती है, तो वही चीज़ ये गॉड्स में भी दिखाने की कोशिश करते हैं, जैसे कि होमर ने अपनी ऑडिसी और इलियड के अंदर दिखाने की कोशिश की है। इसलिए Plato बोलते हैं कि इनके वर्क स्कूल्स में पढ़ाने लायक नहीं है, क्योंकि बच्चे को अगर हम जो सिखाएंगे, जो बताया जाएगा, पेरेंट्स और टीचर जो बताएंगे वही वो सीखेंगे और वही वो प्रोड्यूस करेंगे आगे चल के। तो इनके कहने का मतलब होमर की पोएट्री एक सूटेबल मीडियम नहीं है एजुकेशन का, बजाय फिलोसफी एक अकेला प्रॉपर सब्जेक्ट है स्टडी का। पोएट्री को Plato ने मॉरली हार्मफुल बताया है। अब ये था मॉरल Criticism। अब बात करते हैं इमोशनल Criticism की। तो इमोशनल Criticism में वो सबसे पहले बोलते हैं कि ये पोएट्स डिवाइनली इंस्पायर्ड होते हैं, मतलब उनकी पोएट्री मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कोई क्राफ्ट नहीं होती, मतलब कि नॉन रैशनल होती है, कोई क्राफ्ट नहीं होती, इसके अंदर क्या कहते हैं कुछ क्रिएटिविटी नहीं होती, इसमें सुपरनैचुरल सोर्सेज का यूज़ किया जाता है, ऐसे सुपरनैचुरल एलिमेंट्स जो खुद की उनकी पर्सनैलिटी से दूर होते हैं, अनकॉन्शियस बातें करते हैं, अनरिलायबल और अनसर्टन। जो ये इंस्पिरेशन लेते हैं वो किसी भी वक्त रुक सकती है और क्या पता कि इनकी बातों में कितना सच हो। ढंग से एग्जामिन करना चाहिए इनकी चीज़ को, इस चीज़ को। और एक बात और कि इनका मतलब कभी भी साफ नहीं होता कि ये क्या कहना चाहते हैं। पोएट्स कभी कभार खुद इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि वो क्या लिखते हैं।
क्योंकि ये इरेशनल बातें करते हैं, एलेगोरिकल इंटरप्रिटेशंस देते हैं, और ये एलेगोरिकल इंटरप्रिटेशंस यूजलेस हैं उनके लिए जो कि बच्चे हैं या इमेच्योर हैं, उनकी समझ से तो ये चीज़ें बाहर है। एपिक, ट्रेजेडी, कॉमेडी, ये सारी पोएट्री टोटल कॉपी होती है और ये पोएट्री डेंजरस होती है। डेंजरस कैसे होती है? क्योंकि इनको पढ़ने से इंसान खुद वीक और अनहेल्दी फील करता है। इनका सब कुछ इमिटेशन होता है और इमिटेशन क्लाउन तैयार करता है, बस और कुछ नहीं। Plato ने सोल के, ह्यूमन सोल के तीन पार्ट्स बताए हैं, तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले रैशनल, ये पहला पार्ट है रैशनल। दूसरी है स्पिरिटेड, मतलब जज्बे वाली, लड़ने वाली, और तीसरी है डिजायरस। डिजायरस सबसे नीचे वाला पार्ट होता है ह्यूमन सोल का। ये थर्ड पार्ट जो होता है इसको प्लेजर मिलता है नॉन रैशनल चीज़ों को देखने से। नॉन रैशनल चीज़ें जैसे ड्रामा देख लिया या कुछ देख लिया तो उस चीज़ से प्लेजर मिलता है। तो यहाँ पर वो खुद लिखते हैं रिपब्लिक की बुक टेन में पोएट्स के लिए, they feed and water the passions instead of drying them up and let them rule instead of ruling them as they ought to be ruled with a view to be happiness and virtue of mankind. Republic book ten में वो दो इमोशंस, पिटी और पिटी और ग्रीफ, इन दोनों पर कंट्रोल रखने के लिए बोलते हैं। लेकिन ट्रेजेडी, ट्रेजेडी क्या करती है, इन दोनों इमोशंस को बढ़ावा देती है। तो ये था इमोशनल Criticism दोस्तों। अब इंटेलेक्चुअल Criticism की बात करते हैं। इंटेलेक्चुअल Criticism में पहले तो वो बोलते हैं कि पोएट्स को सच की नॉलेज नहीं होती, रियलिटी के बजाय ये इल्यूजन्स में जीते हैं, भ्रम में जीते हैं, ये बस सरफेस से चीज़ों को कॉपी करते हैं, रियलिटी से तीन गुना ज़्यादा दूर होते हैं, ये बहुत दूर होते हैं मतलब, इसलिए इनकी पोएट्री को स्कूल्स के करिकुलम में शामिल नहीं करना चाहिए। ये सब बोलकर वो पोएट्री के इंटेलेक्चुअल, इमोशनल और मॉरल ग्राउंड्स पर अटैक करते हैं। पोएट्स को वो बोलते हैं कि पोएट्स को ऑनर ज़रूर देना चाहिए, ऑनर ज़रूर मिलना चाहिए, लेकिन आइडल स्टेट से, उनके आइडल स्टेट से उनको बाहर निकाल देना चाहिए। तो ये तो हो गया Plato का लिटरेरी Criticism। अब उनके अचीवमेंट्स की बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहले उनकी अचीवमेंट यह है कि उन्होंने आर्ट को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया। पहला फाइन आर्ट्स, मतलब जिसमें पेंटिंग, पोएट्री, म्यूज़िक ये सब आते हैं। दूसरा है, दूसरा वो बोलते हैं यूजफुल आर्ट, जिसमें मेडिसिन, एग्रीकल्चर ये सब चीज़ें आती है। एक अचीवमेंट इनकी ये भी है कि ये पहले थे जिनको पोएट्री की मिस्टीरियस पावर का पता चला था। इन्होंने बोला था कि पोएट्री के पास वो पावर होती है कि वो लोगों को इन्फ्लुएंस कर सके। अब ये सब होने के बावजूद Plato की थ्योरीज को बाद में रिमूव कर दिया गया। बाद की मॉरलिस्टिक थ्योरीज जैसे आ गई, जैसे कि art for art sake, in theories ने Plato की थ्योरीज को रिमूव कर दिया और इनके व्यूज़ को खुद इनके स्टूडेंट Aristotle और अलग-अलग एजेस में अलग-अलग क्रिटिक्स ने एग्जामिन किया है। जैसे सर फिलिप सिडनी, रेनेसा के टाइम की लिटरेरी क्रिटिक, उन्होंने बोला है कि Plato ने पोइट्री को गलत नहीं बोला, बल्कि बुरी पोइट्री पर अटैक किया है। वो सिर्फ बुरी पोइट्री पर अटैक करते हैं, बुरी पोइट्री को बुरा बोलते हैं। लेकिन टाइम के साथ ये चीज़ तो क्लियर हो ही गई, ये चीज़ तो समझ में आ ही गया कि उन्होंने जो कुछ भी लिखा वो बस अपनी एज की सर्कमस्टेंसेस को ध्यान में रखकर लिखा और बाद की एजेस के लिए वो काफ़ी हद तक ठीक नहीं था। Aristotle जो कि Plato के ग्रेट स्टूडेंट थे, उन्होंने Plato की बातों के अगेंस्ट अपने पॉइंट रखे हैं। वो पोइट्री को सिर्फ मज़ा देने वाली नहीं बोलते, बल्कि यूज़फुल भी बोलते हैं। ये बात भी है कि वो डायरेक्टली Plato को अपने वर्क पॉलिटिक्स में रेफ़र नहीं करते। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ दोस्तों Plato और Aristotle में डिफरेंस जो कि आप ढूंढ सको। सबसे पहले तो Plato ने सिर्फ ह्यूमन लाइफ को समझा था, लेकिन Aristotle ने ह्यूमन नॉलेज को समझा था। दूसरा, Plato एक ट्रांसेंडेंटलिस्ट थे, जबकि Aristotle एक साइंटिस्ट, बायोलॉजिस्ट, एक्सपेरिमेंट करते रहते थे और अपने प्रिंसिपल्स को उन्होंने पूरी ऑब्जर्वेशंस और एनालिसिस के बाद में ही बनाया था। Plato एक आइडियलिस्ट थे, वो आइडियल वर्ल्ड चाहते थे अपना कि ऐसा हो वैसा हो, चाहे हो ही ना सके लेकिन हो। जबकि Aristotle एक रियलिस्ट थे जो कि साइंटिफिक और सिस्टमेटिक स्टडी करते थे कि क्या हो सकता है, क्या हो सकता है। क्योंकि खुद की लैंग्वेज पोएटिक और चार्मिंग टाइप की होती थी, लेकिन Aristotle की प्राइवेट टाइप की, पर्सनल नोट्स टाइप की, जैसे कोई इंटेलिजेंट टीचर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हो। Plato ने पोएट्री को पेंटिंग से कंपेयर किया है, लेकिन Aristotle ने पोएट्री को म्यूज़िक से कंपेयर किया है कि पोएट्री कोई पेंटिंग की तरह इमिटेशन नहीं होती, बल्कि पोएट्री किसी म्यूज़िक की तरह इमिटेशन होती है जो कि प्लेजर देती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही काम की चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं। आप में से कई सारे व्यूअर्स ये चाहते थे कि मैं लिटरेरी Criticism पर कुछ बनाऊं, तो आज की इस वीडियो में मैं उसी को डिस्कस करने जा रहा हूं। दोस्तों, लिटरेरी Criticism बहुत बड़ा है, इसको एक वीडियो में डिस्कस नहीं किया जा सकता, बल्कि सेपरेटली इनकी वीडियोस बनानी पड़ेगी। तो सबसे पहला वर्क आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ Aristotle का लिटरेरी Criticism, यानी कि उनकी बुक जो थी पॉलिटिक्स। दोस्तों, English literature में जिन्होंने लिटरेरी Criticism को एस्टैब्लिश किया, यानी कि जॉन Dryden, सैमुअल जॉनसन ने इनको कहा था कि ये फर्स्ट लिटरेरी क्रिटिक थे जिन्होंने प्रॉपरली लिटरेरी Criticism को English literature में एस्टैब्लिश किया। उन्होंने कहा है जॉन Dryden ने कि Aristotle फर्स्ट लिटरेरी क्रिटिक थे। तो उन्हीं के वर्क को पॉलिटिक्स को आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये सीरीज चार से पाँच दिन तक चल सकती है, बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा। और दोस्तों, पॉलिटिक्स के अंदर मैं आपको बता दूं कि Aristotle ने अपने गुरु Plato, Plato ने एक बुक लिखी थी, एक वर्क लिखा था रिपब्लिक। उसके अंदर उन्होंने पोएट्री और पोएट्स को कहा था कि ये बेकार हैं, तो उसी को डिफेंड करने के लिए Aristotle ने अपना वर्क लिखा पोएटिक्स। पोएट्री को डिफेंड करने के लिए Aristotle ने अपना वर्क लिखा पोएटिक्स, और पोएट्री को Aristotle ने सुपीरियर बताया है, उन्होंने ज़्यादा फिलोसॉफिकल बताया है हिस्ट्री से। वो सब आगे हमें पता चलेगा। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, शुरू करते हैं।
डॉक्टर सैमुअल जॉनसन का ये मानना था कि जॉन Dryden वो पहले शख्स थे जो English literature में जिन्होंने प्रॉपरली लिटरेरी Criticism को लाया था। लेकिन दोस्तों जॉन Dryden भी ये मानते थे कि लिटरेचर में पहली बार Criticism को अगर किसी ने इंट्रोड्यूस किया तो वो थे Aristotle. Aristotle मानते थे Criticism का मतलब है जज करना, लेकिन Criticism करने के लिए पहले किसी वर्क का होना ज़रूरी है, किसी क्रिएशन का होना ज़रूरी है। क्रिएशन पहले आती है, Criticism बाद में, ठीक है। तो Aristotle से हम लोग लिटरेरी Criticism की शुरुआत करते हैं। Aristotle दोस्तों एक ग्रीक फिलोसोफर थे जिनको टीचर भी ग्रेट मिला था और स्टूडेंट भी। Aristotle के टीचर थे Plato और स्टूडेंट थे अलेक्जेंडर the great. सत्रह साल की उम्र में Aristotle ने Plato की एकेडमी में एजुकेशन ली। दोस्तों Dryden ने भले ही लिटरेरी Criticism की शुरुआत Aristotle से मानी हो, लेकिन उनसे पहले, Aristotle से पहले ही उनके गुरु Plato ने पोएट्री का Criticism किया था। और Plato वो पहले शख्स थे जिन्होंने समझा था कि आर्ट एक इमिटेशन है, मतलब कि कॉपी करना। इमिटेशन का मतलब होता है कॉपी करना। और उन्होंने आर्ट की दो कैटेगरीज बताई थी। पहली कैटेगरी होती है फाइन आर्ट। फाइन आर्ट में आता है लिटरेचर, पेंटिंग, स्कल्पचर और म्यूज़िक। ये सब आर्ट क्या है, हमको प्लेजर देते हैं। दूसरा होता है यूजफुल आर्ट। पहला होता है फाइन आर्ट की कैटेगरी, दूसरा होता है यूजफुल आर्ट जिसमें मेडिसिन, एग्रीकल्चर और कुकिंग वगैरह आते हैं। तो ये दोनों कैटेगरीज Plato ने बताई थी। तो ये सब चीज़ें Plato ने बताई। अब Plato की एकेडमी में एजुकेशन ली Aristotle ने सत्रह साल की उम्र में। अब दोस्तों Plato को ही इस बात पर विश्वास नहीं होता था कि Aristotle इतने टैलेंटेड कैसे हैं। वो बोलते थे, Aristotle को बोलते थे मजाक मजाक में कि तुम हमारी इस एकेडमी के दिमाग हो, माइंड हो तुम यहाँ के। लेकिन हुआ क्या था कि Plato की डेथ के बाद में Aristotle को उस एकेडमी को संभालने के लिए नहीं रखा गया, इसलिए वो गुस्से में वहाँ से चले गए। Aristotle वहाँ से चले गए। बाद में उनको अलेक्जेंडर का टीचर बनने के लिए बुलाया गया, लेकिन फिर वहाँ से वो वापस लौटा एथेंस और यहाँ आकर इन्होंने अपनी एकेडमी खोली। ऐसा कोई सब्जेक्ट नहीं है, लगभग हर सब्जेक्ट को Aristotle ने टच किया है, पॉलिटिक्स से लेकर लिटरेचर तक। तो आज हम इनकी बुक पॉलिटिक्स को डिस्कस करेंगे जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लिटरेरी Criticism को समझने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों Aristotle के गुरु Plato ये बोला करते थे कि पोएट्री रियलिटी से दो गुनी दूर है, यानी कि ये हार्मफुल है, इमोरल है और Plato पोएट्स को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। अब इसका क्या रीज़न है, उन्होंने रीज़न भी दिया है अपनी बुक रिपब्लिक में। दरअसल हुआ क्या था, बात क्या हो गई कि Aristotle के जो गुरु थे Plato, उन्होंने, वो एक आइडियलिस्ट थे, एक फिलोसोफर थे, एक आइडियलिस्ट थे, तो उन्होंने अपना एक वर्क लिखा रिपब्लिक। उसमें उन्होंने political, social, economic, educational, art और लिटरेचर की बात की और इस वर्क रिपब्लिक में उन्होंने स्पेशली बात की आइडियल सोसाइटी की। ध्यान रखना दोस्तों, नोट करते चलना। तो उस वर्क में उन्होंने आइडियल सोसाइटी की बात की और इस आइडियल सोसाइटी में डायरेक्टली उन्होंने ये बोला कि पोएट्री और उनके पोएट्स को इस आइडियल रिपब्लिक से बाहर निकाल फेंकना चाहिए, यानी कि पोएट्स और उनकी पोएट्री को इस आइडियल रिपब्लिक से बाहर निकाल कर फेंक देना चाहिए, क्योंकि ये किसी काम के नहीं है, बस बहकाने का काम करते हैं, झूठ फैलाते हैं, ऐसी बातें करते हैं जो हो ही नहीं सकती इस दुनिया में। यानी कि बिल्कुल ऐसी बातें करते हैं, इनकी इमेजिनेशन ऐसी होती है जो दुनिया में एक तरह से बुराई फैलाए, झूठ फैलाए। इनकी पोएट्री की थीम्स होती है लव, सेक्स, रिवेंज, दुश्मनी, गुस्सा, ये सब बातें करते हैं पोएट्स। तो ये सब चीज़ें अगर एक आइडियल सोसाइटी में चलेगी तो आने वाली जनरेशन्स बिगड़ेंगी। दूसरा, ये हमारे नेशनल गॉड्स की भी बुराइयां करते हैं, भला बुरा लिखते हैं उनके बारे में। तो Aristotle बोलते हैं पोएट्री को डिफेंड करते हुए, Aristotle को ज़रूरत पड़ी कि वो पोएट्री को डिफेंड करें। वो बोलते हैं कि पोएट्री फिलोसफी और हिस्ट्री दोनों से ग्रेट है। Aristotle के कहने का मतलब, जैसे होमर ने इलियड लिखी है, इलियड के अंदर उन्होंने ट्रोजन वॉर के बारे में लिखा है। अगर वो अपनी पोएट्री के अंदर, इलियड के अंदर ट्रोजन वॉर के बारे में नहीं लिखते तो ट्रोजन वॉर को ऐसी यूनिवर्सल फेम कहाँ से हासिल होती, यूनिवर्सल वैल्यू कहाँ से मिलती। जैसे Plato ने रिपब्लिक को लिखा, उसमें पोएट्री की बुराई की, तो यहाँ पर Aristotle ने पोएट्री को डिफेंड करने के लिए डिफेंस ऑफ पोएट्री में उन्होंने लिखा पोएटिक्स को। उन्होंने बोला पोएट्री तो ब्यूटी को बताकर हमें सुख देती है, कुल मिलाकर ये हार्मफुल नहीं है, इस मामले में आप गलत हैं। हाँ, पोएट्री में कॉपी करना होता है, इमिटेशन होता है, ये वर्ड याद रखना दोस्तों, इमिटेशन। पोएट्री में इमिटेशन करना होता है, लेकिन ये किसी फोटोग्राफ की तरह नहीं होती। फोटोग्राफ की तरह यहाँ पर इमिटेशन नहीं होता, बल्कि इंसान के अंदर की चीज़ जो होती है उसको कॉपी किया जाता है। Plato बोलते हैं कि पोएट्री ड्राइंग की तरह होती है, Aristotle बोलते हैं कि पोएट्री म्यूजिक की तरह होती है। Plato को पोएट्री का बाहरी ढांचा दिखता है, लेकिन Aristotle बोलते हैं कि हिस्ट्री तो आपको सिर्फ ये बताती है, ढंग से सुनना दोस्तों, Aristotle बोलते हैं कि हिस्ट्री तो सिर्फ आपको ये बताती है कि क्या हो चुका है, लेकिन लिटरेचर आपको ये बताता है कि क्या-क्या हो सकता है, इसलिए लिटरेचर हिस्ट्री से ऊंचा है। Aristotle बोलते हैं कि जैसा एक पोएट होता है वैसे ही कामों को वो कॉपी करता है। जैसे कि एक सीरियस राइटर होगा तो वो सीरियस लोगों के सीरियस कामों को कॉपी करेगा।
हल्के पोएट्स तुच्छ लोगों के कामों को नोटिस करेंगे और उसको कॉपी करेंगे, सॉरी। सीरियस पोएट बड़े बड़े लोगों की डेथ पर एलिजीज लिखेगा, जबकि हल्के राइटर्स सटायर्स वगैरह लिखेंगे। फिर आगे चलकर यही सटायर्स लिखने वाले कॉमेडीज़ लिखने लगेंगे और एलिजीज लिखने वाले ट्रेजेडीज़ लिखने लगेंगे। यहाँ पर दोस्तों कॉमेडी और ट्रेजेडी में फ़र्क बताया है यहाँ पे Aristotle ने। कॉमेडी में नीचे लेवल के लोगों को कैरेक्टर को दिखाया जाता है, जबकि ट्रेजेडी में ऊंचे लेवल के कैरेक्टर के लोगों को दिखाया जाता है। तो यहाँ पर कॉमेडी और ट्रेजेडी में फ़र्क बताया है। यहाँ पर Aristotle ट्रेजेडी को ग्रेट मानते हैं कॉमेडी से, और ऐसे बोलते हैं कि इन दोनों से पुराना है कॉमेडी और ट्रेजेडी से पुराना है एपिक। लेकिन Aristotle मानते हैं कि ट्रेजेडी जो होती है वो कॉमेडी से तो ऊपर है ही, एपिक से भी ऊपर है। Aristotle के हिसाब से ट्रेजेडी के छह पार्ट्स होते हैं, मैं पहले भी बता चुका हूँ, प्लॉट, कैरेक्टर, थॉट, डिक्शन यानी लैंग्वेज का स्टाइल, अगला सॉन्ग और स्पेक्टिकल। स्पेक्टिकल मतलब सजाना धजाना और सॉन्ग मतलब गाना। अगर इन सब पे ढंग से फोकस किया जाए तो बनती है ट्रेजेडी, एक ग्रेट ट्रेजेडी। ट्रेजेडी में इंसान की ज़िंदगी को दिखाया जाता है। इसमें ट्रेजेडी देखने वालों के मन में पिट्टी और फियर यानी कि डर और सिंपैथी जागती है। ये सब चीज़ें इत्तेफाक से होनी चाहिए, Aristotle बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, तीन चीज़ें आपस में जुड़ी होनी चाहिए, टाइम, प्लेस और एक्शन। अगला पॉइंट, प्ले राइट के लिए ज़रूरी है कि वो अपने कैरेक्टर को ढंग से डिज़ाइन करे। उसकी बातों से लगना चाहिए कि वो कितना मॉरल है। वो अपनी ताकत को दिखाए तो सही, लेकिन कभी भी एक औरत के लिए नहीं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि Aristotle मानते थे ट्रेजेडी को देखने से क्या होता है। ट्रेजेडी को देखने से इंसान फिल्टर होता है, यानी कि इंसान को ट्रेजेडी साफ करती है, रिफाइन करती है। अगर वो ये सब चीज़ें देखेगा तो उसमें सुधार आएंगे, तो ट्रेजेडी ये काम भी करती है। डिक्शन का काम क्या होता है यहाँ पर, अगर एक प्ले राइट अपनी राइटिंग के ज़रिए अपनी बात पढ़ने वालों के दिलों में उतार रहा है तो राइटिंग का स्टाइल भी अच्छा होना चाहिए, यानी कि साफ और समझने लायक होना चाहिए। यहाँ पर Aristotle बोलते हैं एक पोएट्री और प्रोज की लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए। पोएट्री में तो अनयूजुअल डिफरेंट टाइप के वर्ड्स का यूज़ करना चाहिए, जैसे पोएट्री के अंदर नॉर्मल वर्ड्स नहीं होने चाहिए, जबकि प्रोज के अंदर डे टू डे लाइफ में यूज़ होने वाले सबके जानने पहचाने वाले नॉर्मल वर्ड्स होने चाहिए, कॉमन वर्ड्स होने चाहिए। लेकिन पोएट्री में ऐसा नहीं होगा, पोएट्री में एक अच्छे लेवल के वर्ड्स को यूज़ करना चाहिए। प्रोज में भी ऐसा हो सकता है अगर प्रोज लिखने वाला राइटर फिगर ऑफ स्पीच का अच्छे से यूज़ करे। अब लाइनों के बारे में कहते हैं कि लाइनें ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं होनी चाहिए, सिर्फ उतनी ही होनी चाहिए जितनी याद रखी जा सके पोएट्री की। Aristotle ने ये सब पोएट्री को डिफेंड करने के लिए लिखा, क्योंकि Plato ने इसे मिथ बोला था,
और Aristotle ग्रीक लिटरेचर के बहुत करीब थे। उन्होंने ग्रीक लिटरेचर में देखा था कि ये सबके लिए है और नेचुरल है, यानी कि ये सबके काम की चीज़ है। और Aristotle वो पहले शख्स थे जिन्होंने ये कहा था कि पोएट्री का काम एंटरटेनमेंट है, लेक्चर देना नहीं। और Aristotle को लिटरेरी Criticism की शुरुआत करने वाला माना जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर बहुत ही काम की चीज़ कि Aristotle ने अपनी पॉलिटिक्स में सबसे ज़्यादा फोकस किया है ट्रेजेडी पर। Aristotle के हिसाब से ट्रेजेडी में दो फीलिंग्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पिटी और फियर। यहाँ पर इन्होंने इन दोनों को, पिटी और फियर को, एक ही चीज़ की दो अलग-अलग स्टेजेस बताया है। पिटी यानी कि दया, जो कैरेक्टर अभी सफ़र कर रहा है, यानी कि किंग लियर में किंग लियर की हालत देखकर एक दया सी आती है, तो वो चीज़ पिटी का काम करती है। और फियर यानी उसको लेकर ये सोचना कि इसके साथ आगे क्या होगा, फ्यूचर को लेकर ये सोचना कि आगे क्या होगा, तो पिटी फ्यूचर में जाकर फियर बन जाती है। और दोस्तों ट्रेजेडी में Aristotle ने प्लॉट को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। वो बोलते हैं कि प्लॉट सीरियस होना चाहिए, उसमें मैग्नीट्यूड ठीक-ठाक होना चाहिए, यानी कि ट्रेजेडी का साइज जो है वो ठीक-ठाक होना चाहिए, यूनिटी होनी चाहिए, टाइम, प्लेस और एक्शन की यूनिटी, यूनिटी होनी चाहिए। और प्लॉट सिंपल हो या कॉम्प्लेक्स, तो इसमें Aristotle बोलते हैं कि कॉम्प्लेक्स प्लॉट, वो कॉम्प्लेक्स प्लॉट को ज़्यादा मायने देते हैं। कैरेक्टर्स में क्या क्वालिटी होनी चाहिए? सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी कैरेक्टर्स की गुडनेस, अच्छाई। दूसरी क्वालिटी कैरेक्टर प्रॉपर होने चाहिए, यानी कि जो कैरेक्टर जिस चीज़ के लिए है उसको वही काम करना चाहिए। जैसे किसी आदमी का कैरेक्टर है तो उसे एडवेंचरस, हीरोइक, बॉल्ड, खून बहाकर रिवेंज लेने वाला, इस टाइप का होना चाहिए। तो ये सब क्वालिटी आदमी के कैरेक्टर में प्रॉपर डाल, डालनी चाहिए। लेकिन अगर किसी औरत में ये सब क्वालिटी होती है तो इसका मतलब उसका कैरेक्टर इम्प्रॉपर है। जैसे मैकबेथ प्ले के अंदर लेडी मैकबेथ का जो कैरेक्टर है, या फिर एंटोनी क्लियोपेट्रा के अंदर क्लियोपेट्रा का जो कैरेक्टर है, तो Aristotle के हिसाब से एक अच्छे ड्रामेटिस्ट को इस टाइप की इम्प्रॉपर शेड्स से बचना चाहिए। नेक्स्ट क्वालिटी होनी चाहिए कैरेक्टर के अंदर कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी के साथ में, मतलब कंसिस्टेंसी के साथ कैरेक्टर डेवलप हो रहा है। और ये चीज़ ध्यान रखना कि Aristotle बोलते हैं कि अगर किसी नेक आदमी के साथ, जैसे कोई कैरेक्टर है, अच्छा कैरेक्टर है कहानी के अंदर, तो उस नेक आदमी के साथ में कुछ गलत होता है, उसका डाउनफॉल होता है, तो वो ट्रेजेडी के लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि इससे पिटी और फियर तो आएंगे नहीं, बल्कि ये चीज़ शॉकिंग हो जाएगी। जैसे डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने कहा कि मैं किंग लियर के लास्ट चैप्टर्स को पढ़ नहीं पाया। क्यों नहीं पढ़ पाया?
क्योंकि उसके अंदर छोटी, सबसे जो छोटी बेटी होती है वो इतनी अच्छी होती है, लेकिन उसके साथ में क्या होता है, उसके साथ में इतना बुरा होता है, तो उस चीज़ को पढ़ना एकदम शॉकिंग था। तो कहानी थ्रिलर बन गई। तो एक अच्छे कैरेक्टर के साथ सडनली बुरा नहीं कर देना चाहिए पिटी और फियर लाने के लिए। और ट्रेजेडी का हीरो कभी भी कोई बुरा आदमी नहीं हो सकता Aristotle के हिसाब से। तो ये कुछ गाइडलाइंस दी है एक ट्रेजेडी को लिखने के लिए Aristotle ने। Plato और Aristotle में ये फ़र्क था कि Plato आइडियलिस्टिक सोचते थे, सब कुछ परफेक्ट होना चाहिए, जबकि Aristotle ह्यूमन नॉलेज को समझना चाहते थे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Aristotle की पोएटिक्स में तीन चीज़ों के बारे में बताऊंगा, मीडियम, ऑब्जेक्ट और मोड। Aristotle यहाँ पर बोलते हैं कि चाहे एपिक पोएट्री हो, कॉमेडी हो, डिटरैम्बिक पोएट्री हो, म्यूजिक हो जो पाइप से बजाया जाता है, या फिर लायर हो, पेंटिंग हो, ये सारी चीज़ें इमिटेशन है, क्योंकि ये आर्ट है तो इमिटेशन है ऑफकोर्स। जैसा कि Aristotle के गुरु Plato बोलते थे कि पोएट्री लिखने वालों को रिपब्लिक से बाहर कर देना चाहिए, क्योंकि ये ऐसी बातें करते हैं जो रियलिस्टिक हो ही नहीं सकती। ऐसे में Aristotle क्या जवाब देते हैं? वो बोलते हैं कि इमिटेशन करना यानी नकल करना इंसानों को जानवरों से अलग बनाता है, क्योंकि यही तो एक खास बात है इंसानों में जो जानवरों के पास में नहीं है। ये तो पैदाइशी गुण होता है, जब बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के साथ ही वो बड़ों को इमिटेट करना शुरू कर देता है और इसी से ही वो सीखता है कि दुनिया कैसे चलती है, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ है। ये चीज़ करने में इंसान को मज़ा आता है। ये वो चीज़ है जो जानवर नहीं कर सकते, यही चीज़ हमको जानवरों से अलग करती है। अब डायरेक्ट Aristotle की बात पे आते हैं। Aristotle कहते हैं कि चाहे एपिक पोएट्री हो, कॉमेडी हो, डिटरम्बिक पोएट्री हो, म्यूजिक हो, लायर हो या पेंटिंग हो, ये सारी चीज़ें इमिटेशन है। लेकिन ये इमिटेशन एक दूसरे से डिफरेंट है। डिफरेंट किन चीज़ों में? तीन चीज़ों की वजह से। ये तीन चीज़ें कौन सी है? मीडियम, ऑब्जेक्ट और मोड, यानी मोड ऑफ इमिटेशन। सबसे पहले मीडियम को डिस्कस करते हैं। मीडियम क्या होता है? मीडियम का मतलब होता है यानी माध्यम, जिसके जरिए आर्टिस्ट किसी ऑब्जेक्ट को कॉपी करता है। जैसे विजुअल आर्ट होता है पेंटिंग, पेंटिंग कहते हैं जिसको। पेंटिंग के अंदर कलर और शेप वो जरिया है, वो मीडियम है जिसके जरिए आर्टिस्ट किसी ऑब्जेक्ट को कॉपी कर रहा है। वहीं म्यूजिक के अंदर रिदम और मेलोडी वो मीडियम है जिसके जरिए आर्टिस्ट ऑब्जेक्ट को इमिटेट करता है। जबकि डांस के अंदर ओनली रिदम, रिदम पकड़नी पड़ती है आर्टिस्ट को। लेकिन Aristotle बोलते हैं कि एक ऐसा भी आर्ट होता है जिसके अंदर लैंग्वेज मीडियम होती है। वो कौन सा आर्ट होता है हम सबको पता है, पोएट्री।
तो उम्मीद करता हूं मीडियम आपको समझ में आया होगा, जिसके जरिए किसी चीज को कॉपी किया जाए, यानी माध्यम, मीडियम। दूसरा आता है ऑब्जेक्ट। Aristotle कहते हैं कि मीडियम तो हो गया, लेकिन ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है जिस चीज को कॉपी किया जा रहा है। हमें चाहिए ऑब्जेक्ट जिसको इमिटेट किया जा सके। वो ऑब्जेक्ट एडमायरेबल भी हो सकता है और इंफीरियर भी हो सकता है। यानी अगर किसी इंसान को कॉपी किया जाए तो इंसान भी एडमायरेबल हो सकता है और इंफीरियर भी हो सकता है। अगर इंसान को ऑब्जेक्ट मानकर इमिटेट किया जाए तो अगर एक कैरेक्टर जो कि नोबल फैमिली से होगा उसको अगर कॉपी किया जाएगा तो ट्रेजेडी निकलकर सामने आएगी। वो एडमायरेबल कैरेक्टर है। जैसे होमर एडमायरेबल लोगों को ही कॉपी करते थे, हमेशा इमिटेट करते थे, तो होमर के लिए ऑब्जेक्ट हो गया एडमायरेबल लोग, ठीक है। जबकि उन्हीं के टाइम पर, होमर के टाइम पर कुछ ऐसे लोग भी थे, Aristotle यहां पर बोलते हैं कि कुछ ऐसे भी लोग भी थे जो इंफीरियर लोगों को कॉपी करते थे, तो उनके वर्क्स कॉमेडी बन जाते थे। अब दोस्तों तीसरी चीज आती है मोड, यानी किस मोड में आर्टिस्ट कॉपी कर रहा है चीज को, नरेशन के थ्रू, एक्टिंग के थ्रू, कौन सा मोड है उसका। मोड वो जरिया होता है जिसके थ्रू आर्टिस्ट किसी चीज को, किसी ऑब्जेक्ट को इमिटेट करता है, लेकिन ये डिफरेंट है किससे, मीडियम से। एपिक पोएट्री में तो मोड है नरेशन, ठीक है, और ट्रेजेडी के अंदर मोड होता है एक्टर स्टेज पर परफॉर्म करते हैं ना, तो वो ट्रेजेडी का मोड है। एपिक पोएट्री का मोड है नरेशन और ट्रेजेडी का मोड है एक्टर स्टेज पर परफॉर्म करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मीडियम, ऑब्जेक्ट और मोड, इन तीनों में फर्क समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग लिटरेरी Criticism की सीरीज को आगे बढ़ाएंगे। यानी इससे पहले हम लोगों ने Aristotle की पोएटिक्स को देखा था। आज की इस वीडियो में हम लोग Longinus को देखेंगे। Longinus ने एक वर्क लिखा था। Longinus दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये ग्रीक फिलोसोफर था रोमन टाइम का। ये Aristotle और Plato के बाद का था। और दोस्तों इसने एक वर्क लिखा था ऑन the Sublime. दोस्तों ऑन the Sublime जो वर्क है ये लिटरेरी Criticism में दूसरा सबसे बड़ा वर्क माना जाता है। पहला पोएटिक्स, उसके बाद में पोएटिक्स के बाद में सबसे बड़ा वर्क इसको माना जाता है। दोस्तों Longinus को, अ, फर्स्ट रोमांटिक क्रिटिक भी कहा जाता है। किसने इनको फर्स्ट रोमांटिक क्रिटिक कहा था वो आगे हम डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो।
दोस्तों पिछली वीडियो तक हम लोगों ने लिटरेरी Criticism में Aristotle की पोएटिक्स को डिस्कस किया था। उसके बाद में, उस वर्क के बाद में ग्रीक लैंग्वेज में अगर कोई सबसे बड़ा वर्क लिखा हुआ है तो वो दोस्तों कैसियस Longinus ने लिखा है ऑन the Sublime.
इस वर्क का नाम याद कर लेना, ऑन the Sublime माना जाता है इसको कैसियस Longines ने लिखा था, लेकिन ये एग्जैक्टली नहीं पता कि इसको लिखा किसने था। कैसियस Longines तो थर्ड सेंचुरी का था और माना जाता है इस वर्क को फर्स्ट सेंचुरी में लिखा गया था, लेकिन फिर भी ये माना जाता है कि इस वर्क को कैसियस Longines ने लिखा होगा। अब कहानी को शुरू से शुरू करते हैं कि कहाँ से ये कहानी शुरू होती है। दरअसल इस वर्क ऑन the Sublime के राइटर Longines के बारे में ठीक से किसी को भी नहीं पता। इटली के एक राइटर थे, एक क्रिटिक थे रॉबर्टेलो। उन्होंने 1554 में ऑन the Sublime नाम का ये वर्क, ये ये वर्क प्रेजेंट किया मॉडर्न रीडर्स के सामने और कहा कि इस बुक को Longines ने लिखा है। उसके बाद बहुत सी रिसर्च के बाद में ये तय किया गया कि Longines जो है वो फर्स्ट सेंचुरी का कोई ऑथर रहा होगा, उसने लिखा होगा। जिस Longines को हम जानते हैं कैसियस Longines, उसने इस वर्क को नहीं लिखा, लेकिन बाद में कैसियस Longines ने ही इस वर्क को लिखा है, ये माना गया। तो अब ये माना जाता है कि इस बुक के राइटर हैं कैसियस Longines, जो कि थर्ड सेंचुरी एडी के फिलोसोफर थे। ये लिटरेरी Criticism पर लिखा हुआ एक बहुत बड़ा वर्क है और इसमें Longines कुछ एग्जाम्पल्स के साथ में कुछ अच्छी और बुरी राइटिंग्स की तारीफ और बुराई करते हैं। और इस वर्क की राइटिंग को देखकर पता चलता है कि इसके राइटर Longines Plato से बड़े इंस्पायर थे। दोस्तों, इस बुक के राइटर Longines को फर्स्ट रोमांटिक क्रिटिक माना जाता है। इस वर्क को ओरिजिनली ग्रीक लैंग्वेज में लिखा गया है और अनफॉर्चुनेटली इसका वन थर्ड पार्ट ख़त्म हो गया है। बाकी जो कुछ बचा हुआ है वो भी प्रॉपर अच्छी तरह से अच्छी कंडीशन में नहीं लिखा हुआ। Longines दोस्तों Aristotle और Plato के बहुत बाद के थे, लेकिन ये ग्रीक थे। जब इनके आसपास रोमन एम्पायर था तब के ग्रीक थे ये, और ये Plato और Aristotle के थॉट्स को अच्छे से जानते थे कि पोएट्री का भी अपना ही एक अलग मज़ा है। Longines हॉरेस और होमर दोनों के थॉट्स को समझते थे। इन, इन सब को समझने के बावजूद, इन सब को अच्छे से स्टडी करने के बावजूद इनके सबसे अलग थॉट्स थे। खास करके Aristotle और Plato से बहुत ही अलग थॉट थे। ये मानते थे कि ग्रेट लिटरेचर का काम सिर्फ लेक्चर देने का या मज़ा देने का नहीं होता, या फिर ग्रेट लिटरेचर का काम सिर्फ थॉट्स को शेप देना नहीं होता, और भी बहुत कुछ करता है ग्रेट लिटरेचर। आगे बताते हैं Longines. इस मामले में वो Plato के थॉट्स को हवा देते हैं और कहते हैं कि एक ग्रेट लिटरेचर किसी ना किसी चीज़ से इंस्पिरेशन लेकर पैदा होता है। एक ग्रेट लिटरेचर को किसी ना किसी चीज़ से इंस्पिरेशन चाहिए होती है और वो अच्छा लिटरेचर पैदा होने के बाद में एक्सट्रीम हैप्पीनेस देता है सबको। कोई भी पढ़ने वाला हो ये मायने नहीं रखता, बस ये ज़रूरी है कि वो अच्छा लिटरेचर होना चाहिए, वो सबको हैप्पीनेस देगा। ये फ़र्क नहीं पड़ता वो कोई भी हो। अच्छा लिटरेचर सुनने और पढ़ने वाले के थॉट्स को ऊपर उठाता है।
अच्छे लिटरेचर को पढ़ते हुए उसको पढ़ने वाला उसमें एकदम खो जाता है, उसे कुछ और दिखाई नहीं देता, वो एक्सट्रीमली ऊपर उठ जाता है वो लिटरेचर को पढ़ने के बाद में। उसके थॉट्स ऊपर उठ जाते हैं और इसी ऊपर उठने को बोलते हैं दोस्तों सबलाइम, या फिर सब्लिमेटिव बोल लो। अब ये सबलाइम दो टाइप के होते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल में तो वर्ड्स की भड़कीली और बनावटी टाइप की लैंग्वेज होती है, बिना मतलब की चीज़ें डाली जाती है जिनका कोई मतलब नहीं है, जैसा कि लिटरेचर Longines के टाइम पर लिखा जा रहा था। वो अपने टाइम के लिटरेचर की बात कर रहे हैं, अपने टाइम के लिटरेचर को बोल रहे हैं कि इस। और दूसरे टाइप का होता है नेचुरल, जो सबको एक्सट्रीम हैप्पीनेस देता है। अब यहाँ पर नेचुरल टाइप का सबलाइम लिखने के लिए क्या वो बताते हैं, इसके लिए Longines ने पोएट्स को कहा है कि आप आर्ट की टेक्निक की भी प्रैक्टिस करो, यानी कि नेचर अपनी जगह है, नेचर तुम्हारी तरह आर्ट का काम नहीं कर सकता, नेचर सिर्फ तुम्हें चीज़ें दे सकता है जिससे तुम आर्ट को खुद जन्म दो, आर्ट को तुम्हें बनाना है। और इसी के साथ Longines उन पोएट्स को बोलते हैं कि तुम बनावटीपन वाले वर्ड्स और बिना मतलब की फिगर ऑफ स्पीच का यूज़ करने से बचो। ठीक ठाक प्रिंसिपल्स दिए हैं Longines ने। ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर स्कॉट जेम्स ने Longines को फर्स्ट रोमांटिक क्रिटिक कहा है। अब यहाँ पर बहुत ही नोट करने वाली बात, यहाँ पर Longines सबलाइम के पांच सोर्स बताते हैं। Longines के हिसाब से आर्ट में तो नेचर दिखना चाहिए और नेचर में आर्ट। अब ये पांच सोर्स कौन से हैं? पहला सोर्स है बेस्ट थॉट्स, दूसरा है स्ट्रॉन्ग पैशन, तीसरा है फिगर ऑफ स्पीच का ठीक तरह से यूज, चौथा है लैंग्वेज का ठीक टाइप से अरेंजमेंट, मतलब लैंग्वेज में नोबल डिक्शन भी शामिल करना चाहिए। फिफ्थ है एक बुलंद डिग्निफाइड रिदम। ये पांच सोर्स हैं सबलाइम के कि क्रिएशन करने वाले के अगर थॉट्स बेस्ट होंगे तो वो बेस्ट क्रिएशन कर सकेगा। एक बेस्ट क्रिएशन करने वाले को बेस्ट लाइफ जीनी चाहिए। जैसे लेवल पर आदमी जिएगा वैसा ही लिखेगा, छोटे लेवल पे जिएगा तो छोटा ही लिखेगा। दूसरा, स्ट्रॉन्ग पैशंस का होना भी बहुत ज़रूरी है, अगर ये नहीं है तो आदमी अच्छी क्रिएशन नहीं कर सकता। और स्ट्रॉन्ग पैशंस भी नेचुरल होने चाहिए, बनावटी नहीं। और फिगर ऑफ स्पीच का ठीक से यूज़ करना चाहिए, जब चाहा तब इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। नेचुरली इसका यूज़ करना चाहिए, ऐसे नहीं लगना चाहिए पढ़ने वाले को कि ये दिखावे के लिए इसका यूज़ किया गया है, फिगर ऑफ स्पीच को दिखावे के लिए डाला गया है, ऐसा लगना चाहिए ये क्रिएशन का हिस्सा है। ये सब पढ़ने के बाद Longines के थॉट्स को एवेल्युएट किया जाए तो ये कहा जा सकता है कि वो एक ग्रेट वेस्टर्न मॉरल थिंकर थे।
उन्होंने लिटरेचर में एक नए टाइप की आइडियोलॉजी को जन्म दिया, जिसके बारे में Aristotle और Plato ने कभी सोचा भी नहीं होगा। उन्होंने रोमांटिक आइडियोलॉजी को जन्म दिया। मतलब वो पहले रोमांटिक रिव्यूअर थे जिन्होंने बताया था कि लिटरेचर सिर्फ एंटरटेनमेंट या फिर थॉट्स में बदलाव नहीं लाता, बल्कि पढ़ने वाले को सबलाइम यानी कि ऊंचा उठाता है। Longines पहला आदमी था जिसने लिटरेचर में इमेजिनेशन को पहचाना। अब यहाँ पर दोस्तों कुछ पॉइंट्स को नोट कर लेना जो काम आ सकते हैं। सबसे पहले तो पोइट्स को पहली बार इमेजिनेशन का मतलब बताया था Longines ने। दूसरा, स्कॉट जेम्स ने Longines को फर्स्ट रोमांटिक क्रिटिक बोला है। तीसरा, Longines पर Aristotle से ज़्यादा Plato का इन्फ्लुएंस था। Aristotle के बाद Longines ही ग्रीक्स में सबसे ग्रेट क्रिटिक माना जाता है। नेक्स्ट, Longines के हिसाब से सबलाइम एक क्वालिटी है जिसको ना तो कैलकुलेट किया जा सकता है, ना कॉपी किया जा सकता है, ना नापा जा सकता है। और अगला पॉइंट कि इस वर्क को Longines ने पॉस्टीमियस टैरेंटिनस को डेडिकेट किया है, जो कि एंशिएंट रोम में एक पब्लिक फिगर था, उसको डेडिकेट किया है अपना ये वर्क ऑन the Sublime. और इस वर्क में रफली उन्होंने 50 ऑथर्स के वर्क्स को शामिल किया है, इंक्लूडिंग होमर। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि इस वर्क में Longines ने फर्स्ट बुक जो थी बाइबल की, जेनेसिस, जेनेसिस नाम था फर्स्ट बुक का, बाइबल की फर्स्ट बुक जो थी उसको भी मेंशन किया है। और अलेक्जेंडर पोप ने अपने एसे ऑन Criticism में Longines की तारीफ में कुछ लाइनें लिखी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों एलिजाबेथन एज में रेनेसा में एक प्यूरिटन ड्रामेटिस्ट थे जिनका नाम था स्टीफन गॉसन। उन्होंने अपना एक वर्क लिखा था स्कूल ऑफ अब्यूज। तो ये कहानी वहां से शुरू होती है। स्कूल ऑफ अब्यूज वर्क में उन्होंने एलिजाबेथन एज के जो इंग्लिश ड्रामास थे और पोएट्री थी उनको टारगेट किया था और कहा था कि ये सोसाइटी इसलिए ऐसी है क्योंकि यहाँ के ड्रामास और पोएट्री इस टाइप के हैं, क्योंकि वो प्यूरिटन ड्रामेटिस्ट थे। तो इस तरह से अटैक किया था उन्होंने पोएट्री और ड्रामा पर। तो इस वक्त मैं आपको बता दूं, इस वक्त एक बहुत ही फेमस पोएट थे सर फिलिप सिडनी। उन्होंने इसको डिफेंड करने के लिए, पोएट्री को डिफेंड करने के लिए एक वर्क लिखा था, एन अपोलॉजी फॉर पोएट्री। ये वर्क जो है दोस्तों बहुत ही फेमस वर्क है इंग्लिश लिटरेचर का और लिटरेरी Criticism में एक बहुत बड़ा नाम है इस वर्क का। इसके अंदर पोएट्री को डिफेंड करने के लिए सर फिलिप सिडनी ने काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं और दोस्तों आने वाले जनरेशन्स के राइटर जैसे पीबी शैले इनसे बहुत इंस्पायर हुए और उन्होंने भी अपना वर्क लिखा था डिफेंस ऑफ पोएट्री। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, आगे हम सब डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं।
इस वर्क के ज़रिए सर फिलिप सिडनी पोएट्री के आर्ट को सबसे ऊपर साबित करना चाहते हैं, क्योंकि शुरुआती एलिजाबेथन टाइम में, शुरुआती एलिजाबेथन एज में पोएट्री की वैल्यू डाउन हो गई थी। तो मॉडर्न पोएट्री की वैल्यू डाउन हो रही थी। तो पोएट्री के इन क्रिटिक्स से सर फिलिप सिडनी कहते हैं कि ये लोग एक्चुअली जानते नहीं हैं कि पोएट्री का लेवल क्या है, वैल्यू क्या है, बस इन्होंने मॉडर्न पोएट्री देखी है और ये भटक गए। सिडनी कहते हैं कि कोई सच में अगर पोएट्री के सही नेचर को, ट्रू नेचर को समझ सकता है तो वो देखेगा कि पोएट्री सभी दूसरे आर्ट्स में एक क्वीन की तरह है, एक मोनार्क की तरह है। और ये अपनी ये बात साबित करने के लिए वो क्लासिकल सोर्स का यूज़ करते हैं। वो कहते हैं कि पोएट भी एक टाइप से डिवाइन फिगर होता है और वो नेचर के परफेक्ट वर्जन को इमेजिन कर सकता है और अपना एक वर्ल्ड क्रिएट कर सकता है, इसलिए पोएट को गॉड की तरह एक क्रिएटर कहा जा सकता है। और क्लासिकल टाइम में कहा भी जाता है ये क्रिएटर्स या तो गॉड को कहा जा सकता है या फिर पोएट को, क्योंकि दोनों अपना अपना वर्ल्ड क्रिएट करते हैं। यहाँ पर ध्यान देना, सिडनी बात करते हैं जियोवानी पाइट्रो प्यूग्लियानो की, जिसको पोएट्री की तरफ इतना ध्यान नहीं था, वो पोएट्री की तरफ इतना ध्यान नहीं देता था, अप्रिशिएट भी नहीं करता था, लेकिन जैसे ही वो एक पोएट बना उसने बड़ा ऑब्लाइज्ड फील किया। तो इस डिफेंस ऑफ पोएट्री में सिडनी आगे लिखते हैं, जब कुछ भी नहीं था वहाँ पोएट्री पहला आर्ट थी, फिलोसफी और हिस्ट्री दोनों से ऊपर, क्योंकि बहुत सारे क्लासिकल फिलोसोफर्स और हिस्टोरियंस जो प्रोज लिखा करते थे उन्होंने भी पोएट्री के इस आर्ट का यूज़ किया है अपने वर्क्स के लिए। वो तो प्रोज लिखा करते थे, जबकि उन्होंने भी इस आर्ट का यूज़ किया, जैसे Plato और हेरोडोटस, इन्होंने पोएट्री में लिखा अपने वर्क्स को, अपने फिलोसॉफिकल एलेगरीज को इन्होंने पोएट्री में लिखा, ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए अपने वर्क को। इन लोगों को पोएट्री में लिखना ज़रूरी था, अगर ये ऐसा न करते तो शायद ये इतने पॉपुलर ना होते, ऐसा बोलते हैं सर फिलिप सिडनी। लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज में भी पोएट को वेट्स और पोएट्स बोला जाता है। वेट्स का मतलब मैं आपको बताता हूँ, फ्यूचर देखने वाला। क्लासिकल वर्ल्ड में पोएट्री को फ्यूचर की नॉलेज देने वाली एक इंपॉर्टेंट चीज़ माना जाता था, कंसिडर किया जाता था। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि क्लासिकल टाइम में, यानी कि लैटिन और ग्रीक टाइम में पोएट्री को माना जाता था कि ये फ्यूचर की नॉलेज प्राप्त करने के लिए, नॉलेज पाने के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पर ये दूसरा वर्ड जो है पोएट्स, इसका मतलब है मेकर, यानी कि क्रिएटर, जैसे कि गॉड है। जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि गॉड भी एक क्रिएटर है, वो भी इमेजिनेशन को एक रियलिटी में बदलने वाला एक क्रिएटर है। वैसे पोएट भी अपनी इमेजिनेशन से एक अपना वर्ल्ड क्रिएट करता है, तो उसी की तरह एक पोएट भी क्रिएटर है। अब यहाँ पर सिडनी वही Aristotle वाली बात को रिपीट करते हैं कि पोएट्री एक आर्ट ऑफ इमिटेशन है, यानी पोएट्री आर्ट ऑफ कॉपी है, कॉपी करना है इसमें जिसका काम होता है ऑडियंस को प्लेजर देना। पोइट्री एक बोलती हुई पिक्चर होती है। वो लिखते हैं कि वो किस टाइप की पोइट्री को पसंद करते हैं। वो रिलीजियस या फिलोसॉफिकल पोइट्री की तरफ ना झुककर बल्कि सही पोइट्स ने जो पोइट्री लिखी है उसे पसंद करते हैं। पोइट्री सिर्फ इस दुनिया में मौजूद सब्जेक्ट मैटर की तरफ ही लिमिटेड नहीं है, बल्कि वर्च्यू का भी परफेक्ट एग्जाम्पल सेट करती है एक पोइट्री, जो कि चीज़ें रियल में नहीं है, ऐसी चीज़ों की तरफ भी फोकस करती है पोइट्री। ये अच्छे की वैल्यू को बताती है। और दूसरा, हिस्ट्री और फिलोसफी से ज़्यादा अच्छी टीचर है वर्च्यू की। मतलब कि ये वर्च्यू को भी बहुत अच्छे से सिखाती है, क्योंकि हिस्ट्री सिर्फ फैक्ट्स बताती है, क्या हो चुका है ये बताती है, मतलब लिमिटेड है। और जहाँ तक बात की जाए फिलोसफी की, तो फिलोसफी अब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ को बताती है, लेकिन पोएट्री इन दोनों से आगे है और ये अच्छे से अपने रीडर्स को इंस्ट्रक्ट करती है। एक फिलोसोफर क्या करता है, वर्डिश डिस्क्रिप्शंस तैयार करता है, तो पोएट भी वो कर सकता है। स्टोरी और कैरेक्टर्स का यूज़ करके वो वैसी ही वर्डिश डिस्क्रिप्शंस को तैयार कर सकता है जिसे आसानी से समझा जा सके। जबकि फिलोसोफर की बात थोड़ी बोरिंग लग सकती है, लेकिन पोएट्री में क्या है, स्टोरी और कैरेक्टर्स आ जाते हैं तो वो बोरिंग नहीं लगती बात, उसे याद रखा जा सकता है, पढ़ने में मज़ा आता है। जैसे कि ईसोप्स फीबल्स इसका अच्छा एग्जाम्पल है। तो एक पोएट को सही मायने में एक पॉपुलर फिलोसोफर कंसिडर किया जा सकता है, जैसे कि वर्जिल की एनियड। तो एक पोएट्री फिलोसॉफी की तरह वर्च्यू सिखाती है, लेकिन सही तरीके से, इंटरेस्टिंग तरीके से। सर फिलिप सिडनी यहाँ पर बोलते हैं कि अगर हम पोएट्री को पढ़कर वर्च्यू सीख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि हम चेरी वाली मेडिसिन खा रहे हैं, मतलब कि मेडिसिन भी खा रहे हैं, वो भी चेरी वाली। अब यहाँ पर sir Philip Sidney classical structure का यूज़ करके बोलते हैं कि पोएट्री और पोएट्स की जो हेटर्स हैं उन्होंने चार बहुत ही सीरियस चार्जेस लगाए हैं पोएट्री पर। मतलब कि वो पोएट्री को बदनाम करने के लिए चार चार्जेस का यूज़ करते हैं। सबसे पहले तो पोएट्री, वो बोलते हैं कि पोएट्री वेस्ट ऑफ टाइम है। दूसरा चार्ज ये है कि पोएट्स झूठे होते हैं, उनकी पोएट्री झूठी होती है। तीसरा चार्ज ये है कि पोएट्री हमारे मॉरल्स को करप्ट करती है। और, और चौथा ये कि Plato ने भी आइडियल सिटी ऑफ रिपब्लिक से पोएट्स को निकालने की बात की है। तो ये चार सीरियस चार्जेस हैं पोएट्री पर। यहाँ पर सर फिलिप सिडनी चारों बातों का जवाब देते हैं और बोलते हैं कि इन चार्जेस लगाने वालों को पोएट्री की पावर का पता था कि पोएट्री इनकी ऑडियंस भी ना खा जाए, क्योंकि पोएट्री में वर्च्यू देने की बहुत पावर होती है अपनी ऑडियंस को। और इसमें बोलते हैं कि Plato ने अपनी रिपब्लिक से बैड पोएट्स को बाहर निकाला था, गुड पोएट्स को नहीं। यहाँ पर कंक्लूजन में सिडनी बात करते हैं मॉडर्न पोएट्री की। यहाँ पर कंक्लूजन में वो मॉडर्न पोएट्री की तरफ कहते हैं कि इंग्लिश पोएट्स और पोएट्री के साथ कुछ गलत नहीं है, बल्कि पोएट्स तो बड़े बेतुके तरीके से पोएट्री लिखते हैं और प्लेराइट्स बहुत ही बेतुके तरीके से प्लेज लिखते हैं।
इन मॉडर्न पोइट्स को ढंग से पोएट्री लिखना सीखना चाहिए, क्लासिकल वर्क से सीखना चाहिए, क्लासिकल वर्क्स को पढ़कर सीखना चाहिए, सिर्फ बेवकूफ़ी से कॉपी नहीं करना चाहिए, ऐसे के ऐसे नहीं उतारना चाहिए, जैसे कि सिडनी के टाइम पे बहुत सारे पोइट्स, स्कॉलर्स और ऑरेटर्स वगैरह कर रहे थे। यहाँ पर एंड में सर फिलिप सिडनी इंग्लिश की भी वैल्यू बताते हैं कि इंग्लिश बड़ी एक्सप्रेसिव लैंग्वेज है, बहुत ही अच्छा लिटरेचर लिखने के लिए सारी क्वालिटीज़ है इसमें। बहुत सारे स्किलफुल राइटर्स इसका यूज़ करते हैं क्योंकि ये सिंपल है, और यहाँ पर क्रिटिक्स को भी सिडनी के इन आर्ग्यूमेंट्स को सीरियसली लेना चाहिए। और दोस्तों यही है इस ऐसे के अंदर। I hope आपको आज की ये वीडियो समझ में आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे लिटरेरी Criticism, यानी कि इस वीडियो का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जिसमें भी मैं आपको बताऊंगा father of English literary criticism यानी कि जॉन Dryden के बारे में। जॉन Dryden कैसे फादर ऑफ English Criticism बने और उनका जो वर्क है एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी। दोस्तों इसी को देखते हुए, अ, सैमुअल जॉनसन ने जॉन Dryden को फादर ऑफ लिटरेरी Criticism कहा है, क्योंकि ये फर्स्ट लिटरेरी क्रिटिक थे जो कंसिस्टेंसी से अपना वर्क जिन्होंने लिखा। दोस्तों इनसे पहले फिलिप सिडनी और बेन जॉनसन जैसे राइटर्स आए थे जिन्होंने लिटरेरी Criticism को मायने दिए लेकिन कोई कंसिस्टेंट वर्क नहीं लिखा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज हम इन्हीं को डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों जॉन Dryden ने अपने आने वाले फेमस क्रिटिक्स जैसे अलेक्जेंडर पोप और मैथ्यू आर्नोल्ड, टी एस एलियट, इनके लिए पोएटिक और लिटरेरी सॉरी क्रिटिक डेवलपमेंट्स की।
दोस्तों सैमुअल जॉनसन का नाम तो आप सभी ने सुना होगा, इंग्लिश लिटरेचर के most important literary figure, English literature में मोस्ट रेस्पेक्टेड लिटरेरी फिगर थे ये। इन्होंने जॉन Dryden को फादर ऑफ लिटरेरी Criticism माना है, क्योंकि Dryden ने English Criticism में, इंग्लिश लिटरेचर की Criticism में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है। और Dryden का Criticism में सबसे फेमस वर्क है of dramatic poesy, essay of dramatic poesy. ये दोस्तों 1668 में पब्लिश हुआ था वर्क, जिसमें Dryden ने ड्रामा को स्टडी किया है और इसी के साथ साथ सटायर, विट, बायोग्राफी पर भी जॉन Dryden ने Criticism किया है। लेकिन एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी के अंदर स्पेशली ड्रामा पर फोकस किया है जॉन Dryden ने। जॉन Dryden कुछ बहुत अच्छी अच्छी बातें बोलते हैं इस एसे के अंदर, जैसे लर्न टू राइट वेल और not to write at all, यानी कि अच्छा लिखना सीखो या फिर लिखना ही मत सीखो, या फिर a thing well said will be wit in all languages, मतलब एक चीज़ जिसको अच्छे से बोला गया हो वो हर लैंग्वेज में समझदारी की ही बात होती है। सैमुअल जॉनसन कहते हैं कि जॉन Dryden के साथ a new era of Criticism शुरू हुआ।
जॉन Dryden ने ही इंग्लिश लोगों को Criticism का पहली बार सही मतलब समझाया। नहीं तो जॉन Dryden से पहले ओकेजनली ही बेन जॉनसन और फिलिप सिडनी जैसे बड़े लिटरेरी फिगर्स ने Criticism की बात की थी। यानी कि फिलिप सिडनी और बेन जॉनसन जैसे बड़े लिटरेरी फिगर्स के Criticism में कोई कंसिस्टेंसी नहीं थी। तो सैमुअल जॉनसन ने Dryden के लिए लिखा है, Dryden may be properly considered as the father of literary criticism in English literature, as the writer who first taught us to determine upon principles the merit of composition. और जॉनसन ने ये बात सही भी कही है Dryden के लिए, क्योंकि उनसे पहले इंग्लैंड में कोई भी कंसिस्टेंट क्रिटिक नहीं था। बात की जाए बेन जॉनसन और फिलिप सिडनी की, तो इन्होंने भी अपना कोई कंसिस्टेंट वर्क या फिर कोई क्रिटिकल थ्योरी प्रोड्यूस नहीं की, जबकि Dryden को फादर ऑफ लिटरेरी Criticism कहना सही होगा क्योंकि उन्होंने अपना एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी लिखकर फर्स्ट हिस्टोरिकल क्रिटिक के रूप में, इंग्लिश फर्स्ट हिस्टोरिकल क्रिटिक के रूप में खुद को इस्टेब्लिश कर लिया। और Dryden के हिसाब से एक क्रिटिक को यह समझना चाहिए कि हर राइटर अपनी एज के हिसाब से लिखता है, वो अपनी एज का एक तरह से प्रोडक्ट होता है। Dryden का कहने का मतलब यह है कि जब आप कोई लिटरेरी वर्क पढ़ते हो तो आप उस वर्क के अंदर उस एज की छाप देखते हो। जिस एज में वो वर्क लिखा गया है उस एज का उस वर्क पे बहुत असर पड़ता है, क्योंकि उस वर्क के अंदर आपको उस एज के सोशल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखने को मिलते हैं। जैसे आप शेक्सपियर के प्लेज को, एडमंड स्पेंसर की फेयरी क्वीन को, या फिर बेन जॉनसन की कॉमेडी ऑफ ह्यूमर को देख लो, या फिर फ्रांसिस बेकन के एसेज, इन सब के अंदर आपको एलिजाबेथन बैकग्राउंड मिलेगा, क्योंकि ये उसी टाइम पर ये वर्क्स लिखे गए थे। तो एलिजाबेथन बैकग्राउंड के अंदर आपको सोशल बैकग्राउंड मिलेगा और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मिलेगा। वैसे ही चौसर के कैंटरबरी टेल्स के अंदर आपको मिडाइवल इंग्लैंड का सोशल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखने को मिलेगा। तो हर एज के अंदर जो राइटर लिखता है तो उस एज का सोशल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अपने वर्क में शामिल करता है। ये एक क्रिटिक को समझना चाहिए अकॉर्डिंग टू Dryden. अब दोस्तों Dryden father of literary criticism जरूर माने जाते हैं, लेकिन एक बात ये भी सच है, Dryden ने Criticism पर सिर्फ एक ही फॉर्मल क्रिटिकल वर्क लिखा है, ये अपना एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी। इसके अलावा कोई और Dryden का फॉर्मल क्रिटिकल वर्क नहीं है। Dryden ग्रीक और रोमन क्रिटिक्स से बड़ा इन्फ्लुएंस थे, जैसे Aristotle, Longines और हॉरेस। इसके अलावा वो फ्रेंच क्रिटिक्स से भी इन्फ्लुएंस थे, लेकिन Dryden कभी भी किसी रूल्स को फॉलो करने के लिए नहीं कहते थे। कहने का मतलब रूल्स के लिए गाना नहीं गाते थे, इतने स्ट्रिक्ट नहीं थे रूल्स के लिए। वो रूल्स को सिर्फ सब्सटीट्यूशंस मानते थे, ऑप्शंस मानते थे कि एक लगाम की तरह काम करते हैं रूल्स।
लगाम ज़रूरी है लेकिन पहले घोड़ा तो हो। और एक बात बताता हूँ, इन जनरल Dryden के आने से पहले English literary criticism ill organise था, यानी कि ग्रीक और रोमन्स की तरफ ज़्यादा हैविली झुका हुआ था, यहाँ तक कि फ्रेंच की तरफ भी, फ्रेंच और इटालियंस की तरफ भी ज़्यादा झुका हुआ था। खुद की कोई लाइफ या आइडेंटिटी नहीं थी। लिटरेरी Criticism के मामले में Dryden को ऑगस्टस से कंपेयर किया जाता है, जिसने में कंट्रीब्यूशन दिया था। वैसे ही Dryden ने बहुत हद तक ऑगस्टस की तरह ही इंग्लिश लिटरेरी Criticism में कंट्रीब्यूट किया है। इसके अलावा डॉक्टर जॉनसन ये बोलते हैं, सैमुअल जॉनसन बोलते हैं कि जॉन Dryden ने इंग्लिश लैंग्वेज को रिफाइन किया है, यानी कि साफ किया है और इस लैंग्वेज में सेंटिमेंट्स को इम्प्रूव किया है। अब बात करते हैं कि जॉन Dryden अपनी एज के अंदर इतने ग्रेट कैसे हुए। दोस्तों, सिर्फ उन्होंने लिटरेरी Criticism का मतलब बताया इसलिए वो ग्रेट नहीं हुए, बल्कि वो जॉन डन और जॉन मिल्टन, ये उनसे पहले के पोएट थे ये दोनों, तो उनके बाद में सबसे ग्रेटेस्ट पोएट थे जॉन Dryden. ये ठीक है। अब इनसे पहले जो फेमस ड्रामेटिस्ट थे वो थे विलियम शेक्सपियर और बेन जॉनसन। उनके बाद में ग्रेट ड्रामेटिस्ट निकल कर के आए जॉन Dryden, यानी कि ये ग्रेट ड्रामेटिस्ट भी थे, एक ग्रेट पोएट भी थे, लिटरेरी Criticism का मतलब भी इन्होंने बताया, इसलिए ये ग्रेट, एक तरह से ग्रेट लिटरेरी फिगर बन गए। और इनकी एज को तो इन्हीं के नाम से जाना जाता है, एज ऑफ Dryden. अगर Criticism की बात करूं तो John Dryden first historical critic, first comparative critic, first descriptive critic और फर्स्ट इंडिपेंडेंट इंग्लिश क्रिटिक थे। अब ये सब तो मैंने आपको बताया कि क्यों इनको फादर ऑफ English Criticism कहा जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी के अंदर इन्होंने क्या बात की है। देखो दोस्तों, यहाँ पर मैंने कोई पर्टिकुलर वीडियो नहीं बनाई इसके ऊपर, एसे ऑफ ड्रामेटिक पोएजी के ऊपर। मैं आपको ये समझा दूंगा कि इसके अंदर क्या बात की गई है, जॉन Dryden ने क्या बात की है। इस एसे के अंदर चार कैरेक्टर्स के थ्रू चार डिफरेंट टाइप के लिटरेचर्स की बात की है जॉन Dryden ने। ये ऐसे एक डिबेट है जो चार कैरेक्टर्स के बीच में होती है और ये डिबेट होती है ड्रामा के ऊपर कि ड्रामा किस टाइप का बेस्ट होता है। इन चार कैरेक्टर्स के नाम है दोस्तों, नोट डाउन कर लेना यहाँ पर चार कैरेक्टर्स के नाम। क्राइट्स, ये फर्स्ट कैरेक्टर है, दूसरा है यूजेनियस, तीसरा है लिसाइडियस और चौथा है निएंडर। निएंडर दोस्तों जो है ये खुद जॉन Dryden ने माना है खुद को निएंडर। यहाँ पर निएंडर का मतलब है न्यू मैन। ये चारों कैरेक्टर्स हैं जो अपनी डेस्टिनेशन पर जा रहे हैं। तो ये आपस में बात करते हैं ड्रामा के बारे में, डिबेट करने लग जाते हैं, इनकी बात डिबेट में बदल जाती है। इनमें ये जो पहला कैरेक्टर है क्राइट्स, ये एंशिएंट ग्रीक और रोमन ऑथर्स को सपोर्ट करता है बहुत ज़्यादा। कहता है कि पुराने टाइम में जो ड्रामा लिखा जाता था वो सबसे बेस्ट होता था।
आज के टाइम में, मॉडर्न टाइम में तो कोई ग्रेट वर्क लिखा ही नहीं जाता। जबकि ये जो दूसरा कैरेक्टर है यूजेनियस, ये बिल्कुल एंशिएंट वर्क्स को क्रिटिसाइज करता है। ये कहकर कि मॉडर्न ड्रामेटिस्ट बेस्ट हैं, वो मॉडर्न ड्रामेटिस्ट की क्वालिटीज़ तो नहीं बताता, बल्कि एंशिएंट पुराने ड्रामेटिस्ट जो थे उनकी, उनके फॉल्ट्स बताता है कि पुराने टाइम में जो ड्रामा लिखे जाते थे उनके अंदर तो एक्ट ही नहीं होते थे, ऐसा सब कुछ बोलकर। जबकि ड्रामा की ये जो लास्ट एज है, मॉडर्न एज, ये बेस्ट है। दोस्तों तीसरा कैरेक्टर ये लिसाइडियस, ये फ्रेंच ड्रामा की बात करता है। ये फ्रेंच ड्रामा को सबसे सुप्रीम बताता है कि फ्रेंच ड्रामा सबसे बेस्ट ड्रामा है। फ्रेंच ड्रामा में हम लोग ट्रेजेडी और कॉमेडी को मिक्स नहीं करते, बल्कि सेपरेट रखते हैं, जैसा कि इंग्लिश ड्रामा में किया गया रेनेसा के अंदर। तो ये कहता है कि फ्रेंच ड्रामा सबसे बेस्ट है। जबकि दोस्तों आखिर में, सबसे आखिर में जॉन Dryden, जो कि यहाँ पर निएंडर हैं, वो बात करते हैं इंग्लिश ड्रामा की लिबर्टी के बारे में। ये लिसाइडियस की बात का जवाब देते हैं कि भले ही फ्रेंच ड्रामेटिस्ट ट्रेजेडी और कॉमेडी को अलग-अलग रखते हैं और इंग्लिश ड्रामेटिस्ट जैसे बेन जॉनसन और शेक्सपियर, उन्होंने इन दोनों को एक कर दिया हो वैरायटी देने के लिए। तो निएंडर का हमको समझ में आ रहा है कि ये मानते हैं कि रीसेंट इंग्लिश ड्रामेटिक ट्रेडिशन, यानी कि शेक्सपियर और बेन जॉनसन का जो ड्रामेटिक ट्रेडिशन है वो सबसे बेस्ट हैं। निएंडर बोलता है कि Shakespeare had the largest and most comprehensive soul. He was naturally learned not through books but by reading of nature and all her images. और बेन जॉनसन के लिए निएंडर बोलता है कि Ben Jonson was the most learned and judicious writer which any theatre ever had. और निएंडर बोलता है कि शेक्सपियर अगर होमर हैं, ड्रामेटिक पोएट्स के फादर हैं, तो बेन जॉनसन वर्जिल हैं। तो निएंडर इसी independent tradition of English drama को एडमायर करता है कि अलग-अलग चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, चाहिए तो ट्रेजिक कॉमेडी कर दो, वैरायटी होनी चाहिए एक तरह से। तो यहाँ पर हम लोगों ने चारों के ओपिनियन सुने, चारों कैरेक्टर्स के ओपिनियन सुने। ये पहले कैरेक्टर क्राइट्स के जो रूल्स हैं वो तीन यूनिट्स में होते हैं, टाइम, प्लेस और एक्शन। जबकि ये दूसरा कैरेक्टर यूजेनियस बोलता है कि हम लोग खुद को डल इमोशंस के रेस्ट्रिक्शन से बांध कर नहीं रखते, एंशिएंट्स की तरह, क्लासिक्स की तरह। जबकि इस लिसाइडियस के हिसाब से फ्रेंच प्लेस बेस्ट हैं और लिसाइडियस के हिसाब से ट्रेजेडी ह्यूमन नेचर को रिप्रेजेंट नहीं करती, बल्कि सीरियस और कंप्लीट एक्शन की नकल है ट्रेजेडी।
तो ये डेफिनेशन Aristotle से बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल अलग है। जबकि निएंडर के ओपिनियन हम लोगों ने साफ-साफ सुने कि वो कि वो शेक्सपियर और बेन जॉनसन को बड़ा एडमायर करते हैं। तो ये इन चारों में डिबेट होती है और फाइनली ये लोग डिबेट करते हैं कि ड्रामा के अंदर राइम होनी चाहिए या नहीं। तो इस पर ये क्राइट्स बोलता है कि नहीं, ड्रामा में राइम का क्या काम, ब्लैंक वर्ड्स में ही लिखने चाहिए ड्रामा को, क्योंकि वो ड्रामा के बहुत ज़्यादा करीब रहती है ब्लैंक वर्ड्स। इस पर निएंडर बोलता है कि ठीक बोल रहे हो, लेकिन कुछ ड्रामाज बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं तो उनके अंदर कैरेक्टर्स भी ग्रेट होते हैं, तो वहाँ पर राइम ब्लैंक वर्ड से ज़्यादा इफेक्टिव होती है, तो राइम ज़रूरी है ड्रामा के अंदर भी। तो फाइनली ये लोग अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँच जाते हैं और इनकी डिबेट किसी भी कंक्लूजन पर नहीं पहुँचती। और दोस्तों इसी के साथ आज की हमारी वीडियो भी ख़त्म होती है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे डॉक्टर सैमुअल जॉनसन का लिखा हुआ एक बहुत ही famous work preface to Shakespeare. दोस्तों ये जो वर्क है ये शेक्सपियरियन Criticism में एक लैंडमार्क की तरह माना जाता है। इसमें शेक्सपियर के प्लेस को स्टडी करके डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने 9 साल तक इन प्लेस को स्टडी करके इसका Criticism दिया है दोस्तों, और ये बहुत ही फेमस वर्क है दोस्तों। इसके अंदर काफ़ी कुछ आपको नया जानने को मिलेगा। मैं जितना अच्छे से हो सके इस वीडियो में इसको डिस्कस करूंगा। शुरू करते हैं दोस्तों। प्रेफेस टू शेक्सपियर में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने शेक्सपियर के प्लेस का Criticism किया है। ये एक ऐसे टाइप का मान लो कोई ऐसे है जिसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला पार्ट है शेक्सपियर जनरल नेचर एक्सीलेंसी, दूसरा है शेक्सपियर्स फॉल्ट्स और तीसरा है the three unities, time, place और एक्शन। इन तीनों के बारे में बताऊंगा। पहले तो ये वर्क पब्लिश हुआ था 1765 में। तो सबसे पहले जॉनसन बोलते हैं कि जिस टाइम पर वो थे, यानी कि ऑगस्टन एज में, उस टाइम पर लोग क्या करते थे कि ओल्ड को तो ग्लोरीफाई करते थे, ओल्ड की तो तारीफ़ करते थे, ओल्ड राइटर्स जो अपना वर्क लिख करके गए, जबकि कंटेम्प्रेरीज की कोई वैल्यू नहीं थी, साथ के राइटर्स की कोई वैल्यू नहीं थी। जॉनसन यहाँ पर बताते हैं कि कैसे डिसाइड किया जाए एक पीस ऑफ लिटरेचर अच्छा है या नहीं। सबसे पहले तो ये देखो कि वो लंबे टाइम के लिए रहने लायक है या नहीं। दूसरा, टाइम के साथ धीरे-धीरे ग्रेजुअली उसकी पहचान बढ़ रही है या नहीं। तीसरा, दूसरे वर्क से अगर उसका कंपैरिजन किया जा रहा है तो क्या कंडीशन है उस वर्क की। ये तीन चीज़ें बताई है कि एक पीस ऑफ लिटरेचर अच्छा है या नहीं, ऐसे डिसाइड किया जाए। शुरू करता हूँ मैं प्रेफेस टू शेक्सपियर। बहुत ही कुछ नया जानने को मिलेगा। इस वर्क में सैमुअल जॉनसन ने शेक्सपियर के प्लेज का एनालिसिस किया है, उनकी क्वालिटीज़ भी बताई है और डिफेक्ट्स भी।
इनका किया हुआ Criticism बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों मॉडर्न Criticism के लिए। तो कुछ मानते हैं जॉनसन ने इस वर्क का Criticism करते हुए प्रेजुडिस रखा है, लेकिन सच तो ये है कि एटीन सेंचुरी में इससे बेहतर लिटरेरी Criticism पर कोई वर्क नहीं रहा दोस्तों, क्योंकि इसको लिखने से पहले डॉक्टर साहब ने नौ साल लगा दिए शेक्सपियर के वर्क्स को ठीक से पढ़ने में और इस वर्क को प्रोड्यूस करने में। उन्होंने ऐसा जजमेंट दिया इस वर्क के अंदर कि शेक्सपियर को सारे यूरोपियन राइटर्स में सबसे ऊपर चढ़ा दिया। अब वो इस वर्क में बोलते हैं शेक्सपियर के प्लेज प्रैक्टिकल नॉलेज का खजाना है, उसमें लाइफ की फिलोसॉफी मिलती है। इनमें सिर्फ एक पैशन नहीं होता, सिर्फ लव का पैशन नहीं होता, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पैशंस होते हैं, जैसे लस्ट, एंगर, प्राइड वगैरह वगैरह। तो इसलिए जॉनसन बोलते हैं, नोट कर लेना कि शेक्सपियर के प्लेज मिरर ऑफ लाइफ, ज़िंदगी का आईना होते थे। अब क्या होता है कि आज हमारी एज में कोई राइटर होगा तो हम उसे इतना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन पुराने राइटर को हम लोग ग्लोरीफाई करेंगे, उसको जीनियस कहेंगे। तो शेक्सपियर के टाइम पर भी कुछ ऐसा ही था कि उनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स उनको पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उन्होंने ट्रेजेडी और कॉमेडी को मिक्स करके ट्रेजिक कॉमेडी बना दिया था। और ये चीज़ फॉल्ट मानी जाती थी उस वक्त, क्योंकि उस वक्त माना जाता था क्लासिकल रूल्स के हिसाब से ट्रेजेडी और कॉमेडी को सेपरेट रखो, लेकिन जॉनसन ने इसमें शेक्सपियर को डिफेंड किया है कि अच्छा ही किया शेक्सपियर ने दोनों को मिक्स कर दिया, क्योंकि रियल लाइफ में भी ऐसा तो नहीं होता कि सिर्फ हमारे साथ बुरी ही बुरी चीज़ें हो रही हो या फिर सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें होती हो, तो दोनों चीज़ों का मिक्सचर होती है लाइफ, जॉय, सॉरो, टीयर्स और स्माइल्स, गुड और इविल, दोनों का मिक्सचर होती है ज़िंदगी। भले ही ये चीज़ क्लासिकल रूल्स के खिलाफ है, लेकिन ट्रेजिक कॉमेडी करके शेक्सपियर ने रियल लाइफ के बहुत करीब ला दिया था अपने प्लेस को। तो उनके प्लेज हमें ट्रेजेडी के इंस्ट्रक्शंस और कॉमेडी के प्लेजर्स दोनों देते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि शेक्सपियर ने ट्रेजिक कॉमेडी का यूज़ किया तो यहाँ पर किसी तरह से ट्रेजेडी की पावर कमज़ोर हो गई कि ट्रेजिक कॉमिक प्लेज के अंदर कॉमेडी कहीं भी ट्रेजेडी के पैशन की प्रोग्रेस को बीच में इंटरप्ट नहीं करती। इसलिए इनफैक्ट शेक्सपियर खुद जानते थे कि प्लेजर बहुत सारी वैरायटीज़ में मिलना चाहिए, सिर्फ मेलांकोली और तकलीफ मिलती रहे ये चीज़ प्लीजिंग नहीं होती। उनके पास ये पावर थी, वो अच्छे से जानते थे कि कैसे लोगों को रुलाते रुलाते हंसाना है। बात की जाए कॉमेडी की, तो कॉमेडी के तो शेक्सपियर जीनियस थे, क्योंकि उनके प्लेज में कॉमेडी नेचुरली ही आती थी। लगता है कि कॉमिक सीन्स लिखने में उनको ज़्यादा हार्डवर्क नहीं करना पड़ता था, और ये कॉमेडी सीन्स टाइम के साथ ड्यूरेबल थे। टाइम के साथ इनकी पॉपुलैरिटी पर कोई भी खास असर नहीं पड़ा। और कॉमिक सीन्स की लैंग्वेज जो होती थी वो भी रियल लाइफ वाली होती थी, ज़्यादा उसको रिफाइन करके नहीं लिखते थे, इसलिए अब तक वो पुराने नहीं हुए हैं। हाँ, ट्रेजेडीज़ को लिखने में उनको टॉयल करना पड़ता होगा, स्टडी करनी पड़ती होगी, तो ट्रेजेडीज़ में तो स्किल्स लगाते थे और कॉमेडी नेचुरली आती थी। अभी यहाँ मैं शेक्सपियर के फॉल्ट्स की भी बात करूँगा, लेकिन पहले बात करते हैं जॉनसन ने शेक्सपियर के यूज़ ऑफ यूनिटीज़ को डिफेंड किया है। यूज़ ऑफ यूनिटीज़ कैसे? क्लासिकल रूल्स क्या बोलते हैं Aristotle के कि टाइम, प्लेस और एक्शन की यूनिटी होनी चाहिए, लेकिन शेक्सपियर की जो हिस्ट्रीज थी, गौर से सुनना यहाँ पे जॉनसन क्या बोलते हैं कि शेक्सपियर की जो हिस्ट्रीज थी वो ना तो ट्रेजेडी थी ना कॉमेडी थी, इसलिए उसमें शेक्सपियर को क्लासिकल रूल्स को फॉलो करने की ज़रूरत क्या थी यूनिटीज़ को। इसमें भी टाइम, प्लेस और एक्शन को फॉलो करो, क्योंकि हिस्ट्री तो हिस्ट्री होती है। तो हिस्ट्री प्लेस के अंदर कहाँ से वो टाइम, प्लेस और एक्शन की यूनिटी को फॉलो करते? उनको इन हिस्ट्री प्लेस के अंदर बस कंसिस्टेंसी और नेचुरलनेस को मेंटेन करना था अपने कैरेक्टर्स में, जो उन्होंने बड़े अच्छे से किया है। बाकी हिस्ट्रीज़ के अलावा दूसरे वर्क्स की अगर बात की जाए तो वहाँ पर भले ही टाइम और प्लेस को ढंग से मेंटेन नहीं किया हो, लेकिन एक्शन की यूनिटी अच्छे से मेंटेन की है। वो एक्शन की यूनिटी पर ज़्यादा ध्यान देते थे, लेकिन टाइम और प्लेस की यूनिटीज़ पर शेक्सपियर ने ध्यान नहीं दिया। लेकिन ऐसा माना जाता था कि टाइम और प्लेस की यूनिटी को फॉलो करने से ड्रामा में विश्वास बना रहता है। लेकिन जॉनसन यहाँ पर बोलते हैं कि ऑडियंस अच्छे से ये बात जानती है कि फिक्शन कभी भी रियल नहीं बन सकता। ड्रामा देखने वाले तो कुछ भी इमेजिन कर सकते हैं। ड्रामा एक डिल्यूजन होता है और डिल्यूजन की कोई लिमिट्स नहीं होती, उसमें कुछ भी हो सकता है। ये बात कहीं भी गलत नहीं है कि शेक्सपियर अपने एक्शन को किसी भी जगह दिखा रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि कैरेक्टर अगर डर रहा है तो चारों तरफ डर वाला माहौल क्रिएट करना ज़रूरी है। जैसे बिजली कड़क रही है, ऐसा माहौल बनाना ज़रूरी है। डर तो कहीं भी लग सकता है, कैसे भी। तो शेक्सपियर फोकस करते थे कि एक्शन के इवेंट्स एक दूसरे से कनेक्टेड हो। आगे जॉनसन बोलते हैं ड्रामा हमको आगे लेकर के जाता है, इसलिए नहीं कि जो सब ये जो सब हो रहा है वो सब रियल है, ड्रामा में जो कुछ भी हो रहा है वो रियल है, बल्कि इसलिए कि ऑडियंस भी ये फील कर सके कि ये ड्रामा में जो कुछ भी हो रहा है वो हमारे साथ भी हो सकता है। जैसे एक फिल्म है बागबान, वो बड़ी डेंजरस फिल्म है, इसलिए जॉनसन बोलते हैं कि ड्रामा में यूनिटी ऑफ एक्शन हो ये सफिशिएंट है। ज़रूरी नहीं है टाइम और प्लेस की यूनिटी भी हो, क्योंकि ये झूठी अजम्पशंस को बढ़ावा देती है। इसलिए अच्छा हुआ कि शेक्सपियर ने उन पर ध्यान नहीं दिया। अब जॉनसन शेक्सपियर के कुछ फॉल्ट्स भी गिनवाते हैं। अब दोस्तों इनको ढंग से सुनना, इनको मैं ढंग से डिस्कस करने जा रहा हूँ। सबसे पहला तो शेक्सपियर कभी भी मॉरल पर्पस के लिए नहीं लिखते थे। उनका मकसद होता था ऑडियंस को मज़ा देना बजाय कुछ सिखाने के, और ये उनके प्लेस के साथ पोएटिक जस्टिस नहीं हुआ। ये एक फॉल्ट है जिसके लिए उनको उनकी ही एज में शायद क्रिटिसाइज ज़रूर किया गया होगा। जैसे आपने शेक्सपियर का एक प्ले पढ़ा होगा मर्चेंट ऑफ वेनिस, उसके अंदर पोर्शिया जब आदमी का भेष बदलकर एक लॉयर बनकर कोर्ट में जाती है ट्रायल अटेंड करने, तो उस टाइम पर ये चीज़ मॉरली एक्सेप्टेड नहीं थी कि उस टाइम पर वुमेन ऐसा कुछ कर दे, लेकिन शेक्सपियर ने इसके पीछे कोई भी अपना मॉरल पर्पस नहीं छोड़ा। और अगर मान लो उस वक्त अगर कोर्ट में उसको कोई पहचान लेता तो पूरा प्लॉट ख़राब हो जाता। दूसरी गलती, वो अपने प्लॉट को बड़ा लूजली डिज़ाइन करते थे, कभी भी प्लॉट को इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं करते थे। गलती हो गई तो हो गई, उसको सुधारना नहीं है। जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस में एक कमी आपने नोटिस की होगी, नहीं की होगी,
एंटोनियो शाइलॉक से क्या कहकर पैसे उधार दिलवाता है कि मेरे जहाज़ समुद्र में यहाँ वहाँ फैले हुए हैं, जैसे ही वो वापस आ जाएंगे तो मैं तुमको तुम्हारा पैसा वापस कर दूंगा, लेकिन क्या पता क्या खबर आती है कि इसके जहाज़ डूब गए। अब यहाँ वहाँ जहाज़ फैले हुए हैं तो सारे जहाज़ क्या एक साथ डूब गए, एक साथ खो गए, या एक साथ ही नहीं लौटे सारे के सारे? तो ये चीज़ एक गलती है। और एक बात ये कि शेक्सपियर ने इजिप्ट, इटली, डेनमार्क इन सब कंट्रीज़ के बारे में, इन सब के कैरेक्टर्स के बारे में बताया है, लेकिन इनके कैरेक्टर्स से उनको देखने से ऐसा लगता नहीं है, कोई डिफरेंस नज़र नहीं आता कि बंदा इटली से है तो लगे भी, बस नाम ही होता था इटालियन, नेचर इंग्लिश वाला ही होता था उसका भी। प्ले की स्पीच कभी-कभार बहुत ही कोल्ड और वीक हो जाती थी। ये पंस का यूज़ बहुत करते थे। पंस के लिए ये रीज़न और ट्रुथ से भी सेक्रीफाइस कर देते थे। जैसे किंग लियर के अंदर किंग और फूल साथ में थे, लेकिन वो साथ में रहने के बावजूद ऐसे लगता है किंग तो कभी फूल की लैंग्वेज बोल रहा है और फूल कभी किंग की लैंग्वेज बोल रहा है। अब पता नहीं क्यों, क्या रीज़न था कि शेक्सपियर को ये आदत थी, वो लोअर कैरेक्टर से हमेशा, एक लोअर कैरेक्टर था उससे नोबल लैंग्वेज बुलवाते थे। दूसरा, वो अपनी स्पीच को थोड़ा सा इफेक्टिव बना सकते थे। कैसे कि वो अपने वर्क्स के अंदर ग्रीक और इटालियन कल्चर्स के, क्लासिकल कल्चर्स के रेफरेंस ज़रूर उठाते थे, लेकिन वो ऐसे क्लासिकल रेफरेंस ये सोचकर उठाते थे कि इससे स्पीच स्ट्रांग हो जाएगी। जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस में पोर्शिया शाइलॉक से बोलती है कि ठीक है, तुम एंटोनियो का एक पाउंड मांस काट लो, लेकिन एक भी बूंद खून की बहाए बिना। तो अब मैं जहाँ तक जानता हूँ ये प्ले का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन शेक्सपियर ने इसको सिर्फ एक सिंगल लाइन में ख़त्म कर दिया। इसलिए ये चीज़ पावरलेस, अनसरप्राइजिंग और कोल्ड सी लगती है। स्पीच को थोड़ा बड़ा करके इफेक्टिव बनाया जा सकता था। और एक दो फॉल्ट ये कि प्लॉट को थोड़ा लंबा खींचते थे। जैसे हैमलेट के अंदर वो अपने चाचा को मारने से हिचकिचाता है हैमलेट, तो एक दो एक्ट के अंदर तो ये चीज़ सही लगती है, लेकिन उसके बाद उबाऊ लगने लगती है चीज़। मर्चेंट ऑफ वेनिस में भी तीन तीन लड़के पोर्शिया को देखने आते हैं। अब वो एक लड़के से भी काम चल सकता था। कॉमेडीज़ के अंदर जोक्स अक्सर कभी-कभार मनमाने तरीके से गंदे भी हो जाते थे, और वो इस टाइप के नरेशन में कुछ अजीब बातें बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट करके दिखाते थे। कभी-कभी नरेशन उबाऊ टाइप का भी हो जाता था। यार ये सब फॉल्ट्स गिनवाने के बाद में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन उनके मेरिट्स की बात करते हैं, क्वालिटीज़ की। एक सबसे बड़ी अच्छी चीज़ शेक्सपियर ने ब्लैंक वर्ड्स को परफेक्ट कर दिया, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी लाकर, और ऐसा करके ये इसे प्रोज वाली लैंग्वेज के करीब ले आए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नियो क्लासिकल एज का लिटरेरी Criticism. मतलब इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे जोसेफ एडिसन और अलेक्जेंडर पोप को।
अब आप ये कहोगे कि इससे पहले John Dryden, sir Philip Sidney, Ben Jonson, इनके लिटरेरी Criticism को डिस्कस नहीं किया। Dryden पर मैं ऑलरेडी दो वीडियोस बना चुका हूँ उनके Criticism पर, और सर फिलिप सिडनी पर भी बना चुका हूँ। बेन जॉनसन को मैं कभी और डिस्कस करूँगा। आज की इस वीडियो में हम लोग ऑगस्टन एज में जॉस, जोसेफ एडिसन और अलेक्जेंडर पोप को डिस्कस करेंगे। हम सबको पता है कि ये अपने लिटरेचर को किस टाइप से लिखते थे, क्लासिकल रूल्स को स्ट्रांगली फॉलो करके लिखते थे, उसी टाइप का इनका Criticism भी है दोस्तों। तो जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से बताने की कोशिश करूँगा। शुरू करते हैं।
दोस्तों, ये दोनों जोसेफ एडिसन और अलेक्जेंडर पोप, ये दोनों ऑगस्टन एज के थे, लेकिन इनसे पहले वाली जो एज थी रेस्टोरेशन एज, उसमें एक ग्रेट क्रिटिक थे जॉन Dryden. तो जॉन Dryden के Criticism से इनका Criticism कुछ खास अलग नहीं है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनकी एज में, ऑगस्टन एज में Criticism बहुत ही ज़्यादा सीरियस हो गया था और बहुत सख्त हो गया था, कड़ी से कड़ी जुड़ गई थी। और माना यही जाता है कि इनको क्रिटिकल ट्रेडिशन Dryden से ही विरासत में मिला था, हेरिटेज में, विरासत में। पहली चीज़ जो जॉन Dryden से इनको विरासत में मिली थी हेरिटेज में, वो थी कल्चरल नेशनलिज्म। English literature के लिए जॉन Dryden का जो प्यार था और फ्रेंच लिटरेरी थ्योरीज के लिए जो उनकी नफ़रत, तो उस वक्त 19 साल के अलेक्जेंडर पोप ने ऐसे ऑन Criticism में Dryden की कल्चरल नेशनलिज्म को फॉलो किया था। दोस्तों, पोप ये कहते थे कि फ्रेंच रूल्स बुरे हैं, इंग्लिश लोगों के रूल्स सही हैं। खुद को फ्रेंच क्रिटिक्स से ज़्यादा फ्लेक्सिबल और क्लासिक मानते थे, फ्रेंच क्रिटिक्स से ज़्यादा क्लासिक मानते थे, क्योंकि इनका मानना सही भी था एक टाइप से, क्योंकि उस वक्त फ्रेंच क्रिटिक्स ने जो इनकी एज में, ऑगस्टन एज में जो फ्रेंच क्रिटिक्स थे, उस वक्त शायद उन्होंने Aristotle को पढ़ने में मिसरीड, मतलब ढंग से नहीं पढ़ा होगा। Dryden ने भले इस चीज़ पर फोकस ना किया हो, लेकिन अलेक्जेंडर पोप ने खूब किया। तो ये पहली चीज़ थी कल्चरल नेशनलिज्म जो इनको मिला था Dryden से विरासत में। दूसरी चीज़ थी वो थी हिस्टोरिसिज्म या फिर हिस्टोरिकल सेंस। Dryden ने कभी भी लिटरेरी हिस्ट्री नहीं लिखी, यहाँ तक कि किसी पोएट की लिटरेरी बायोग्राफी तक नहीं लिखी, लेकिन इनके वर्क्स को पढ़कर पता चलता है कि ये अलग-अलग एजेस शामिल करते थे और पोप और एडिसन ने भी इस चीज़ को आगे बढ़ाया। ये दूसरी हेरिटेज थी जो इनको जॉन Dryden से मिली। थर्ड हेरिटेज है डिस्क्रिप्टिव Criticism का ट्रेडिशन। दोस्तों, Dryden के वर्क्स ही एक रिजल्ट थे कि ऑगस्टन्स ने, अ, डिस्क्रिप्टिव Criticism पर प्रैक्टिस करना शुरू किया, ज़्यादा कैजुअली और नेचुरली, यहाँ तक कि रेस्टोरेशन क्रिटिक्स से भी ज़्यादा कैजुअली और नेचुरली। तो ये तीन हेरिटेज थी जो इनको मिली थी जॉन Dryden से। अब हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहले जोसेफ एडिसन। जोसेफ एडिसन को डिस्कस करना ज़रूरी है।
इनके Criticism का मकसद था फॉर्मेशन ऑफ टेस्ट।
ये taste of polite writing establish करना चाहते थे। इनका करियर एज अ क्रिटिक तीन फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले अर्ली Criticism, जो शुरुआती इन्होंने Criticism किया था, फिर मिडिल पीरियड में इनके प्रोज वर्क्स, और तीसरा सबसे इम्पॉर्टेंट एक स्पेक्टेटर नाम का जर्नल था, मैंने आपको बताया था उस एज में। राइटिंग में इन्होंने और इनके फ्रेंड स्टील ने डोमिनेट किया था, तो वही इनका सबसे बेस्ट Criticism का टाइम था। तो ये तीन फेजेस हैं। सबसे पहले शुरू वाली फेज़ में जब ये 23 इयर्स के थे तो इन्होंने an account of the greatest English poets को लिखा। उसे पढ़कर ऐसा लगता है कि ये बहुत ही इमेच्योर टाइप से लिखा हुआ वर्क था, क्योंकि उसमें इन्होंने चौसर के ह्यूमर को क्रिटिसाइज़ किया। क्या बोलकर इन्होंने लिखा, in vain he jest in his unpolished strain and tries to make his readers laugh in vain. कमाल है। उसी तरह एडमंड स्पेंसर की फेयरी क्वीन में भी इनको कुछ खास नहीं लगा, कुछ अच्छा नहीं लगा, सिवाय ये एक एलेगोरी थी और इसमें इम्प्रॉबेबल एडवेंचर्स थे। और अब्राहम कावले को ये एक माइटी जीनियस मानते थे। शेक्सपियर के लिए भी ये बोलते हैं कि Shakespeare is not so much as even mentioned. तो इस वर्क को देखकर ये कहा जा सकता है कि इनका अर्ली पीरियड था जिस वक्त ये इमेच्योर थे और जजमेंट की मैच्योरिटी इनमें एज के साथ आई, ये चीज़ कही जा सकती है। फिर इनका मिडिल पीरियड जो कि इतना खास नहीं था इस टाइम पर, प्रोज राइटिंग्स इन्होंने की जैसे डिस्कोर्स ऑफ मॉडल्स और द रिमार्क्स ऑन इटली, ये भी वर्क्स इनके इतने खास नहीं थे। फिर last phase Spectator papers, the Spectator papers, इसी में आप इनके अंदर एक बेस्ट क्रिटिक देख पाओगे। इन पेपर्स को भी तीन ग्रुप्स में बांट सकते हैं। पहला group false and true wit, वो ट्रेजेडी के बारे में बताते हैं कि मॉडर्न ट्रेजेडी क्लासिकल ट्रेजेडीज़ को फॉलो करके ही बेस्ट है, ग्रीक और रोमन्स को फॉलो करके, और इंग्लिश ट्रेजेडीज़ का स्टाइल सेंटीमेंट में सुपीरियर है। लेकिन इस लास्ट फेज में भी ये शेक्सपियर को अभी तक ठीक से जज नहीं कर पाए, जो कि इनके जजमेंट को सुधारा रोमांटिक्स ने आकर बाद में। और ट्रेजिक कॉमेडी के लिए इनके व्यूज़ थे मोस्ट मॉन्स्ट्रस इन्वेंशन मानते थे ये ट्रेजिक कॉमेडी को। और ट्रेजेडीज़ के प्लॉट के लिए एडिसन बोलते हैं कि ट्रेजेडीज़ का प्लॉट कभी भी डबल प्लॉट नहीं होना चाहिए। दूसरा, मर्डर्स को कभी भी स्टेज पर नहीं दिखाना चाहिए। तो जॉर्ज सैंट्सबरी जो कि एक क्रिटिक थे, उन्होंने इनकी ट्रेजिक कॉमेडी वाली बात कि ट्रेजिक कॉमेडी को ये बुरा मानते थे वो, और डबल प्लॉट वाली बात, ये चीज़ पसंद नहीं आई। दूसरा ग्रुप जिसमें ये मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट के बारे में बताते हैं, पैराडाइज लॉस्ट को ये एग्जामिन करते हैं कुछ क्लासिकल पॉइंट्स के अकॉर्डिंग, जैसे फेबल, दूसरा कैरेक्टर, तीसरा सेंटिमेंट और चौथा डिक्शन।
तो ये चार क्लासिकल बेसिक्स पर ही ये जज करते हैं पैराडाइज लॉस्ट को। फीबल के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छे से लिखी गई है पैराडाइज लॉस्ट, लेकिन कैरेक्टर्स में लिमिटेड है, ऐसा मानते हैं ये। सेंटिमेंट्स में बहुत ही अच्छा काम किया है और लैंग्वेज की बात करते हैं कि लैंग्वेज के सारे रूल्स को अच्छे से फॉलो किया है मिल्टन ने, होमर को फॉलो किया है मिल्टन ने। ऑब्वियसली इन्होंने क्लासिकल रूल्स के अकॉर्डिंग ही पैराडाइज लॉस्ट को जज किया है। और लास्ट ग्रुप है दोस्तों इमेजिनेशन। इमेजिनेशन के बारे में ये दो टाइप की इमेजिनेशंस को बताते हैं, प्राइमरी इमेजिनेशन और सेकेंडरी इमेजिनेशन। लेकिन इन्होंने फैंसी और इमेजिनेशन में फ़र्क नहीं बताया। इनके हिसाब से दोनों का एक ही मतलब होता है, फैंसी और इमेजिनेशन का। तो एज ए क्रिटिक इनकी अचीवमेंट भी ठीक ठाक है। इनके बाद में अलेक्जेंडर पोप। अलेक्जेंडर पोप एक पोएट होने के साथ साथ एक ग्रेट क्रिटिक भी थे। इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं Criticism में, एसे ऑन Criticism, दूसरा Imitations of the Epistle of Horace to Augustus, तीसरा his letters और चौथा his preface to edition of Shakespeare's plays. तो सबसे पहले एसे ऑन Criticism, तो इसमें ये सबसे पहले होमर और दूसरे एंशिएंट्स जैसे Longines, हॉरेस और Aristotle, इन सबको इमॉर्टल और इम्पेरिशेबल बोलते हैं, जो कभी ख़त्म नहीं हो सकते, कभी नहीं मरेंगे, अमर हैं। दूसरा इनका क्रिटिकल प्रोस्पेक्ट है follow nature, to follow classical rules. Homer के वर्क्स को दिन में पढ़ो और रात में भी पढ़ो। और तीसरा वो बताते हैं कुछ रूल्स आर्ट ऑफ राइटिंग के लिए। तो ये क्लासिक्स को फॉलो करते थे स्ट्रांगली। शेक्सपियर पर जो इनका Criticism किया गया है वो गुड सेंस और बैड सेंस, विजडम और फॉली दोनों में किया गया है, दोनों कंबाइंड है। ये जॉन Dryden की तरह बोलते हैं कि शेक्सपियर को अगर क्लासिकल रूल्स के अकॉर्डिंग जज किया जाता है तो ये बोलते हैं टू जज Shakespeare by Aristotle's rules is like trying a man by the laws of one country who acted under those of another. Dryden भी यही बात बोलते थे, सेम बात बोलते थे कि it is folly to जज Shakespeare by applying the rules of Greek masters. तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही ज़रूरी वर्क को डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स। इसको लिखा था दोस्तों विलियम वर्ड्सवर्थ ने। मैं पहले इस पर एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन दोस्तों वो वीडियो में कुछ खास नहीं था, उसमें मैंने सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन दिया था। आज की इस वीडियो में हम लोग इस पूरे ऐसे को डिस्कस करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसे है जिसको विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा था। इससे पहले एक पोएट्री कलेक्शन आया था विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी Coleridge का कोलैबोरेशन में लिखा हुआ वर्क लिरिकल बैलेड्स। दोस्तों इस ऐसे के अंदर उसका इंट्रोडक्शन है। और दोस्तों ये इतना ज़रूरी वर्क है रोमांटिक पीरियड का, एक तरह से इसको मैनिफेस्टो माना जाता है, घोषणा पत्र कि रोमांटिक पीरियड शुरू हो रहा है। तो दोस्तों बहुत ही ज़रूरी वर्क है ये, हम लोग ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो।
दोस्तों इस प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स को मैं अपनी लैंग्वेज में इस तरह से समझाने की कोशिश करूंगा कि आप सबको समझ में आ जाए कि इस प्रीफेस के ज़रिए विलियम वर्ड्सवर्थ कहना क्या चाह रहे थे। वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि 1798 में पोएम्स की जो फर्स्ट वॉल्यूम पब्लिश हुई थी, जिसको हम लिरिकल बैलेड्स के नाम से जानते हैं, वो मेरा एक एक्सपेरिमेंट था, ये चेक करने के लिए कि पब्लिक का रिएक्शन क्या होता है, कि जब मैं अपनी पोएम्स में इंसान की रियल लैंग्वेज को यूज़ करता हूँ, यानी कि कॉमन लैंग्वेज को यूज़ करता हूँ, हाँ मेरे चारों तरफ लेट नियो क्लासिकल एज में ऐसी पोएट्री लिखी जा रही थी, उस वक्त मैंने ऐसी कॉमन लैंग्वेज की पोएट्री लिखी, तो मैं टेस्ट करना चाह रहा था, एक तरह से एक्सपेरिमेंट करना चाह रहा था कि रीडर्स का रिएक्शन क्या होता है। क्योंकि मैं महसूस करता हूँ, मुझे लगता है कि इस एज के अंदर, जिस एज में वर्ड्सवर्थ थे, लेट नियो क्लासिकल्स की एज थी वो, वहाँ पांच सेंसेस जो होती है इंसान की, वो जो महसूस करता है, पोएट जो महसूस करता है उन पांच सेंसेस से, वो लिख देता है। तो ऐसे में मैंने सोचा कि इंसान की जो नेचर से जुड़ी हुई रियल लैंग्वेज है, कॉमन लैंग्वेज है, उसको यूज़ करके एक टेस्ट किया जाए। और मेरा ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा, जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा ही सक्सेसफुल रहा और लोगों ने मेरी पोएम्स को welcome किया। मैं ये भी मानता हूँ कि मेरे दोस्त सैमुअल टेलर Coleridge ने उसमें अपनी कुछ पोएम्स दी, including Rime of the Ancient Mariner. और मैं और मेरे दोस्त यानी मेरे साथी पोएट्स एक नए टाइप की पोएट्री शुरू करना चाहते हैं, जैसी पोएम्स आप लोगों ने लिरिकल बैलेड्स में देखी, 1798 की कलेक्शन लिरिकल बैलेड्स में देखी। पहले तो मैं ये प्रीफेस नहीं लिखना चाह रहा था क्योंकि मैं किसी को रीज़न नहीं देना चाहता कि क्यों तुम इस टाइप की पोएट्री को पसंद करो, क्योंकि ये नए टाइप की पोएट्री को शुरू करने का काम बड़ा ही कॉम्प्लेक्स होगा। तो मैं पहले ही अपना प्रीफेस दे रहा हूँ। हमारी पोएम्स हमारी एज के बाकी पोएट्स से बिल्कुल अलग है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये सच है कि एक ऑथर को एक हक है कि वो जैसे चाहे वैसे आइडियाज़ को और टेक्निक्स को यूज़ कर सकता है। और हमें ये भी पता है कि हर एक एज में पोएट्री के अलग-अलग टाइप और स्टाइल्स निकल निकल कर आए हैं और लोगों ने भी उनसे अलग-अलग चीज़ों को एक्सपेक्ट किया है। कैचुलस टेरेंस से लेकर अलेक्जेंडर पोप तक देख लो। अभी पोएट्री ही लिखता हूँ, लेकिन अपनी एज के कंटेम्प्रेरी पोएट्स से थोड़ा हटके लिखता हूँ, नेचर पर लिखता हूँ। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं लेज़ी हूँ, बल्कि मुझे लगता है कि पोएट्री में एक नए टाइप के चेंज की ज़रूरत है। मैंने लिरिकल बैलेड्स में जो पोएम्स लिखी हैं वो कॉमन लोगों की लाइफ पर थी। बड़े ही ऑनेस्ट तरीके से मैंने कॉमन लाइफ को दिखाने की कोशिश की है। मेरा ये मानना है कि अपर क्लास लाइफ और जो लैंग्वेज उस टाइप के पोएट्स यूज़ करते हैं, late neo classical poets use करते हैं, वो काफ़ी नहीं है। एक पोएट को अपनी बात एक्सप्रेस करने के लिए वो काफ़ी नहीं है। तो ये जो देहाती लैंग्वेज है, ये विलेजर्स की लैंग्वेज है,
ये कंट्री साइड की लैंग्वेज है, ये प्योर है, ये नेचर से कम्युनिकेट करने के लिए सही लैंग्वेज है, इससे नेचर से कम्युनिकेट कम्युनिकेट किया जा सकता है। और ये language late neo classical writers की लैंग्वेज से बिल्कुल अलग है, क्योंकि वर्ड्सवर्थ का ये मानना था कि उनकी लैंग्वेज जो है, लेट नियो क्लासिकल्स की जो लैंग्वेज है, वो बहुत ही हार्श और नफरत वाली टोन की है। तो वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि लेट नियो क्लासिकल्स ये समझते हैं कि इस टाइप की पोएट्री लिखने से इनकी पोएट्री को ऑनर मिल जाएगा, जबकि इनको पता नहीं कि इससे ये अपने रीडर्स से कनेक्ट नहीं हो पा रहे। इसके अलावा ये लेट नियो क्लासिकल्स रैंडमली अपनी पोएट्री की लैंग्वेज चेंज कर देते हैं, मतलब अपने हिसाब से ये पोएट्री को चलाते हैं। अकॉर्डिंग टू वर्ड्सवर्थ ये सारे के सारे सेल्फ सर्विंग है, यानी ये जनरल जो पढ़ी लिखी जनता है उसको इग्नोर कर रहे हैं। ऑन the other hand मैं ये मानता हूँ कि इस वक्त सीरियस होके पोएट्री नहीं लिखी जा रही, गहराई से उसकी तरफ सोचा नहीं जा रहा, और मुझे गर्व है कि मेरी जो पोएम्स हैं वो किसी पर्पस के लिए हैं। मेरे हिसाब से पोएट्री पावरफुल फीलिंग्स का एक स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो है। I hope आपने ये लाइन सुनी होगी कहीं ना कहीं। वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि तो ये ज़रूरी है कि अगर हम किसी चीज़ को फील करें, उसकी तरफ इमोशनल हो जाएं, तो उस पर पोएम लिखने से पहले उसको एक बार गहराई से सोचें, बहुत देर तक सोचें, उस इमोशन को फील किया, उस पर गहराई से सोचा, उसके बाद जाके पोएट्री जो लिखी वो जाकर एक बेटर पोएट्री बनती है। अब यहाँ पर वर्ड्सवर्थ एक बात और बोलते हैं कि ये ज़रूरी नहीं है कि पोएट को हमेशा इमोशनली होना चाहिए, उसको अपने थॉट्स का भी यूज़ करना चाहिए। और मेरी पोएम्स का पर्पज़ ये है कि मैं थॉट्स और फीलिंग्स दोनों को कनेक्ट कर सकूं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमें साफ-साफ दिख रहा है कि वर्ड्सवर्थ थॉट्स की बजाय फीलिंग्स को ज़्यादा मायने देते हैं। ये बात ऐसे साबित होती है कि वर्ड्सवर्थ ने खुद ने कहा है कि मैं अपनी पोएम्स में एक्शंस और सिचुएशंस को फीलिंग देने की कोशिश करता हूँ, ना कि फीलिंग्स को एक्शन और सिचुएशंस देने की कोशिश करता हूँ। ये चीज़ मेरे रीडर्स मेरी दो पोएम्स पुअर सुजन और चाइल्डलेस फादर, ये दोनों पोएम्स को पढ़कर समझ जाएंगे इस बात को। तो ये चीज़ साफ-साफ नज़र आती है कि वर्ड्सवर्थ फीलिंग्स को ज़्यादा मायने देते थे, इमोशंस को ज़्यादा मायने देते थे थॉट्स के मुकाबले। आगे वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और टेक्नोलॉजिकल जो प्रोग्रेस की वजह से लोगों में ज़्यादा जल्दी सुख संतुष्टि पाने की जो इमोशंस जागे हैं, तो लोगों में इन इमोशंस को बढ़ाया इन लेट नियो क्लासिकल पोएट्स ने। यहाँ पे वर्ड्सवर्थ खुद इस ट्रेंड में ढलने की बजाय रीडर की सेंसिटिविटी को पुकारते हैं ताकि उनका रीडर कॉमन चीज़ों से, देहाती चीज़ों से जुड़ सके। जबकि ये लेट नियो क्लासिकल राइटर्स के जो वर्क्स हैं ये इस टाइम के आदमी को डल करते जा रहे हैं। इनके वर्क्स तो शेक्सपियर और मिल्टन के वैल्यूएबल वर्क्स से बिल्कुल नहीं मिलते, जबकि वर्ड्सवर्थ तो नेचर का यूज़ करते हैं रीडर को उसकी सेंसेस तक वापस पहुंचाने के लिए। आगे वर्ड्सवर्थ बहुत ही काम की बात करते हैं, वो बोलते हैं कि मैं कॉमन लैंग्वेज इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि ये एक रियलिस्टिक और रिलेटेबल लैंग्वेज है, ताकि मैं अपने रीडर को एक सेंस दे सकूँ, सोचने समझने की शक्ति दे सकूँ कि वो जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसको रियल लाइफ में अप्लाई करने की कितनी ज़रूरत है। मुझे फ्रस्ट्रेशन इस बात की है कि कुछ फ्रेजेस, कुछ कहावतें, फ्रेजेस वगैरह इतना ज़्यादा यूज़ किया जाता है कुछ फ्रेजेस का तो कि उनका ओरिजिनल मीनिंग जो है वो ख़त्म हो जाता है, घिसा जाता है एकदम, उनको बहुत घिसा जाता है। इसके अलावा मैंने कई क्रिटिक्स को भी ऑब्जर्व किया है कि वो पोएम्स को उनकी लैंग्वेज की वजह से डिसअप्रूव कर देते हैं। कुछ क्रिटिक्स का ये मानना है कि पोएम को स्ट्रिक्ट लॉज और मीटर का यूज़ करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। तो वर्ड्सवर्थ यहाँ पे बोलते हैं कि जॉन मिल्टन और जॉन ग्रे को देखो, उन्होंने अपने कई इंपॉर्टेंट वर्क्स के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस को ऐसे ही लिख दिया, सिंपली लिख दी, उन्होंने तो कोई मीटर फॉलो नहीं किया। वर्ड्सवर्थ ये बोलते हैं कि मेरा ये मानना है पोएट्री और प्रोज इन दोनों की लैंग्वेज में कोई खास डिफरेंस नहीं है। लोग अक्सर पोएट्री और पेंटिंग को सिस्टर्स कहते हैं, तो फिर प्रोज तो पोएट्री के कुछ ज़्यादा ही करीब है, तो इनमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है। पोएट्री और प्रोज में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, दोनों सेम ही हैं, दोनों एक खून की तरह नसों में दौड़ते हैं अकॉर्डिंग टू वर्ड्सवर्थ। वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि मुझे लगता है कुछ लोग ये सोचते हैं राइम और मीटर पोएट्री को प्रोज से अलग करते हैं। वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि मीटर का यूज़ सिर्फ पोएम को सुंदर बनाने के लिए नहीं करना चाहिए जिससे पोएम डिफिकल्ट हो जाए, बल्कि इससे क्या होगा, रीडर के साथ गलत होगा। बल्कि मीटर का यूज़ तो इसलिए होता है ताकि पोएम को सिंपल बनाया जा सके, उसमें इमोशंस डाले जा सकें, इससे पोएम ज़्यादा खूबसूरत लगती है। अब यहाँ पर विलियम वर्ड्सवर्थ एक सवाल को क्लियर कर देते हैं। मेरे दिमाग में भी काफ़ी टाइम से ये सवाल था कि विलियम वर्ड्सवर्थ ने पोएट्री को ही क्यों चूज़ किया, वो प्रोज भी लिख सकते थे। तो विलियम वर्ड्सवर्थ खुद बोलते हैं कि इसका रीज़न भी राइम और मीटर ही है कि मैंने पोएम को चूज़ इसलिए किया क्योंकि राइम और मीटर ये दो ऐसी चीज़ें हैं इनसे पोएट्री में पेनफुल इमोशंस को बढ़ाया भी जा सकता है और कम भी किया जा सकता है, कंट्रोल भी किया जा सकता है। तभी तो शेक्सपियर भी अपने काम में मीटर और राइम का यूज़ करते थे। अभी इन दी एंड हमको शेक्सपियर के काम पेन से ज़्यादा प्लेजर देते हैं। यहाँ पे वर्ड्सवर्थ ये भी कहते हैं कि मैं ये प्रीफेस जो है ये खुद को डिफेंड करने के लिए नहीं लिख रहा, बल्कि उनका कहने का मकसद एक साफ-साफ मकसद है कि पोएट को इमोशंस जो इंस्टेंटली जो दिमाग में इमोशंस आए उसको लिख नहीं देना चाहिए, बल्कि उस पर विचार करना चाहिए, उसको सोचना चाहिए उसने क्या महसूस किया। ऐसे पल भर की गर्मी आई और लिख दिया, ऐसा नहीं चलता। हो सकता है कुछ चीज़ें समझने में हम भटक जाएं कि हमने क्या महसूस किया। अगर हम सोच समझ करके उस इमोशन को सोच समझ करके सारी चीज़ों को कलेक्ट करके बाद में अगर अपनी पोइट्री लिखेंगे तो पोइट्री पढ़ने वाले को भी मज़ा आएगा, सुख मिलेगा। यहाँ पे वर्ड्सवर्थ ये भी बोल रहे हैं, हो सकता है मेरी ही कुछ बैलेट्स में कमियाँ हो, मेरी पोएम्स में बहुत सारी कमियाँ हो सकती है, लेकिन at the same time Wordsworth ये भी बोलते हैं कि रीडर्स में भी तो बहुत सारी कमियाँ हैं। कुल मिलाकर यहाँ पे वर्ड्सवर्थ पोइट्री को और दूसरी पोइटिक क्रिएशंस को बहुत सीरियसली लेते हैं। अब सटायर के बारे में भी कुछ बोल देते हैं वर्ड्सवर्थ। यहाँ पर वर्ड्सवर्थ मेरे हिसाब से बड़ी अजीब बात कहते हैं कि सटायर को भी मजाक में नहीं लिखना चाहिए, बल्कि सीरियस होकर के लिखना चाहिए सटायर को भी। वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि मैं तो रीडर्स से कहना चाहूँगा कि अपने इमोशंस और थॉट्स से सोचो, बजाय इसके कि दूसरों को क्या लगता है। अपने इमोशंस और अपने थॉट्स से सोचो, क्योंकि रीडर्स अगर ये बोलते हैं कि मुझे वो एक पोइट्री अच्छी लगती है और बाकी की ख़राब लगती है, तो वापस जाओ, वापस जाके फिर सोचो, वो ख़राब पोएम्स के बारे में वापस से रिव्यू करो। अकॉर्डिंग टू वर्ड्सवर्थ पोइट्री को पढ़ना और उसे जज करना एक टैलेंट है। फाइनली वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि मैं नहीं चाहता मेरे रीडर्स मुझे जल्दबाजी में जज करें, क्योंकि ऐसे जल्दबाजी में लिए हुए फैसले, लिए हुए जजमेंट्स अक्सर गलत साबित होते हैं। अब दोस्तों इस बात से तो ये साबित होता है कि वर्ड्सवर्थ खुद क्रिटिसाइज होने से डरते थे। तो दोस्तों इसी के साथ प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स खत्म होता है।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग हमारे लिटरेरी Criticism की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और आज हम डिस्कस करेंगे एस टी Coleridge का लिटरेरी Criticism। इनका लिटरेरी Criticism में एक बहुत ही फेमस वर्क है दोस्तों। कई क्रिटिक्स मानते हैं इस वर्क को लिटरेरी Criticism का वर्क, और दोस्तों कई क्रिटिक्स नहीं भी मानते हैं। इस वर्क का नाम है बायोग्राफिया लिटरेरिया। दोस्तों इसके अंदर एस टी Coleridge ने इसका बेस, Criticism का बेस जो है वो फिलॉसफी और साइकोलॉजी दोनों को बनाया है। वो कैसे बनाया आगे हम डिस्कस करेंगे। वैसे आज की ये वीडियो होने वाली थी विलियम वर्ड्सवर्थ के प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स पर, लेकिन दोस्तों उस पर मैं ऑलरेडी दो वीडियोस बना चुका हूं, तो उस पर क्या वीडियो और बनानी है। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, मैंने ढंग से उसको डिस्कस कर रखा है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो।
एस टी Coleridge के फादर एक क्लर्जीमैन थे जो बुक्स में बहुत खोए रहते थे, प्रैक्टिकल लाइफ से एकदम दूर, जबकि उनकी मदर जो थी वो प्रैक्टिकल लाइफ से बहुत जुड़ी हुई थी, दुनियादारी से बहुत जुड़ी हुई थी। बचपन से ही Coleridge का स्वभाव ऐसा था कि वो बहुत ही इमेजिनेटिव सोल थे। तो उनकी मदर को चिंता रहती थी, वो चाहती थी कि उनके बेटे को दुनियादारी की समझ होनी चाहिए, तो इसके लिए वो बहुत कुछ करते थे। अब Coleridge के फादर की डेथ के बाद में उनको 1781 में क्राइस्ट हॉस्पिटल लंदन में भेजा गया पढ़ने के लिए। ये दोस्तों गरीब बच्चों के लिए एक वहाँ पर पढ़ने के लिए एक जगह थी क्राइस्ट हॉस्पिटल लंदन में। लंदन में Coleridge का
कोई भी रिश्तेदार नहीं था सिवाय उनके एक अंकल के। और उन अंकल के लिए एस टी Coleridge कहते हैं कि उनके अंकल कॉफ़ी हाउस और बार वगैरह उनको ले जाया करते थे और वहीं Coleridge को शराब पीने की आदत लगी। क्राइस्ट हॉस्पिटल में रहते हुए Coleridge अपने फ्यूचर को लेकर बहुत सीरियस थे, लेकिन एक चीज़ पर टिके रहने वाले नहीं थे। कभी तो वो कॉबलर बनना चाहते थे, यानी कि एक मोची, या फिर कभी वो एक डॉक्टर बनना चाहते थे, लेकिन उनका इंटरेस्ट कुल मिलाकर लिटरेचर की तरफ ही था। वो फेयरी टेल्स वगैरह पढ़ते थे। अब 1791 में Coleridge जाते हैं कैम्ब्रिज में पढ़ने के लिए। वहाँ भी ये नशेड़ियों के लीडर बन गए और समझते थे कि शराब पीने से नॉलेज आती है। और फिर पता नहीं क्या हुआ कि कैम्ब्रिज से ये बिना डिग्री लिए भाग गए और जाकर आर्मी ज्वाइन कर ली। लेकिन बाद में इनको एहसास हुआ कि मैंने गलत किया और लिटरेचर का जो प्यार था इनका, वो इन्हें वापस कैम्ब्रिज खींच लाया। अब दोस्तों यहाँ से Coleridge की इंटरेस्टिंग करियर की शुरुआत होती है। यहाँ वापस आने के बाद इन्होंने ह्यूमैनिटी में सुधार के लिए एक स्कीम बनाई। इस स्कीम का नाम था पेंटिसोक्रेसी। ये दोस्तों एक यूटोपियन स्कीम थी। इसका मतलब क्या होता है? एक ऐसी सोसाइटी जिसमें सारे लोग इक्वल और सारे रूल करते हों। एक यूटोपियन टाइप की एक सोसाइटी बनाने की सोची इन्होंने। अपने दोस्तों के साथ मिलकर इन्होंने सोचा कि हम लोग यूएस में ऐसी कम्युनिटी को इस्टेब्लिश करेंगे सस्क्यूहेना रिवर के पास में। तो रॉबर्ट साउदी ने भी इस स्कीम को ज्वाइन कर लिया। रॉबर्ट साउदी कहते थे कि वेल्स के पास हम रखते हैं इसकी कोई लोकेशन। तो एस टी Coleridge और रॉबर्ट साउदी के बीच में कोई लोकेशन डिसाइड नहीं हो पाई और कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स की वजह से जो Coleridge ने कभी एक्सपेक्ट नहीं की थी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स, ये सोसाइटी बन नहीं पाई। काफ़ी सारे काम Coleridge की लाइफ में अधूरे रह गए, वो सब आगे आप देखोगे। 1795 में Coleridge की मुलाकात होती है विलियम वर्ड्सवर्थ से। तो वर्ड्सवर्थ के इन्फ्लुएंस से Coleridge की पोएट्री में कुछ मैच्योरिटी आई। Coleridge ने वर्ड्सवर्थ की सिस्टर डोरोथी से भी काफ़ी कुछ सीखा और उनको भी इन्फ्लुएंस किया। डोरोथी भी Coleridge की इस अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी से काफ़ी इन्फ्लुएंस हुई और डोरोथी ने Coleridge के लिए लिखा कि बड़ा वंडरफुल आदमी है। Coleridge के साथ कन्वर्सेशन दिल, दिमाग और आत्मा तीनों पर असर डालती है। बिल्कुल विलियम की तरह वो एक गुड टेम्पर्ड और चीयरफुल है। पहले पहले तो वो मुझे बड़ा सिंपल लगा, लेकिन कुछ मिनट तक उसकी आंखों में देखा तो उसकी आंखें ग्रे थी और उसकी आईब्रोज बहुत ही डार्क थी, ओवर हैंगिंग फॉरहेड था उसका। अब दोस्तों Coleridge की मैरिड लाइफ की बात की जाए तो वो ठीक नहीं थी। उनकी वाइफ का नेचर उनसे बिल्कुल नहीं मिलता था। वो Coleridge की बीमारियों को लेकर काफ़ी परेशान रहती थी, लेकिन इतनी सारी क्वालिटीज़ को नहीं देखती थी Coleridge की। विलियम हैजलेट ने भी Coleridge को जब दोस्तों पहली बार सुना तो वो बड़े इम्प्रेस हुए और उनके लिए, Coleridge के लिए एक पेपर लिखा। फिर Coleridge के रिलीजियस ओपिनियंस चेंज हो गए और फिर इन्होंने जर्मन फिलोसफी की तरफ ध्यान रखना, ध्यान देना शुरू किया। अगर आप Coleridge के थॉट्स देखोगे तो ग्रेजुअली इनके थॉट्स में चेंज आता ही गया।
दोस्तों, ये जर्मन फिलोसफी से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड थे और सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे इमैनुअल कांट से, जो कि एक जर्मन फिलोसोफर थे। उनकी फिलोसफी से सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे ये। 1798 में इन्होंने वर्ड्सवर्थ के साथ मिलकर लिरिकल बैलेड्स का फर्स्ट एडिशन पब्लिश किया, जिसने इन दोनों को फेम दिलाई, लेकिन कुछ सालों बाद Coleridge बीमार पड़ गए। फिजिकल पेन होता था उनको और उसी पेन को कम करने के लिए Coleridge ने अफीम लेना शुरू कर दिया और Coleridge ने लिखा कि ये काम कर रही है, ऐसा लग रहा है जैसे जादू सा हो गया, मुझे अच्छा फील हो रहा है, मैं रिकवर हो रहा हूँ। लेकिन जो वो रिकवर हो रहे थे वो टेम्प्ररी अफीम, वो टेम्प्ररी थी। अफीम जब उतरी तो सिर का दर्द शुरू हो गया, मतलब पूरी बॉडी में पेन होने लगा। और इसके बाद अफीम लेना इन्होंने बंद नहीं की, बल्कि और ज़्यादा लेने लगे। जब भी डिप्रेशन होता था वो अफीम लेते थे और उसे लेते लेते ये और ज़्यादा डिप्रेशन में चले गए और तब जाकर इन्होंने अपना वर्क कंपोज किया ओड टू डिजेक्शन। इसके बाद Coleridge की जो इंटेलेक्चुअल और इमेजिनेटिव पावर कुछ टाइम के लिए एक्टिव हुई, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं, कुछ टाइम के लिए एक्टिव हुई, तो इन्होंने बड़े अच्छे अच्छे वर्क्स लिखे दोस्तों। लेकिन सबसे बड़ी कमी इनकी ये थी कि ये किसी वर्क को ठीक से, किसी वर्क पर ठीक से काम नहीं कर पाते थे। और इनके कई फ्रेंड्स ने इन्हें कई लेक्चर देने के लिए बुलाया। शेक्सपियर पर इन्होंने कई लेक्चर्स दिए और अब इनकी बिगड़ती हुई कंडीशन ने इनको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में डाल दिया। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में इनके बेटे को ऑक्सफोर्ड फेलोशिप से बाहर निकाल दिया गया, जिससे इनकी प्रॉब्लम्स डबल हो गई। तो अपने बेटे को देखकर कभी-कभी तो इनको प्राउड होता था, लेकिन खुद की कंडीशन को देखकर अफसोस होता था। मेला, इसी मेलांकली की सिचुएशन में इन्होंने अफीम और ज़्यादा लेना शुरू कर दी। Coleridge के पास इस वक्त तक कुछ भी नहीं था सिवाय अपनी दीवाना कर देने वाली बातों के। वो बीमारी के टाइम पर अपने फ्रेंड्स वगैरह को कुछ ना कुछ सुनाते रहते थे, क्योंकि उनके फ्रेंड्स उनके आसपास आकर इकट्ठा हो जाते थे उनके ब्रिलियंट आइडियाज़ को सुनने के लिए। और दोस्तों, इन्हीं सुनने वालों में दो बंदे जो कि आने वाले सेलिब्रिटीज़ थे, वो उनसे मिलने आए। सबसे पहले तो एमरसन, रैल्फ वाल्डो एमरसन, जिन्होंने अमेरिका में ट्रांसेंडेंटलिज्म मूवमेंट को सपोर्ट किया था, और दूसरे थे थॉमस कार्लाइल। उनको महसूस हुआ कि Coleridge मर रहे हैं। उस वक्त दोस्तों Coleridge की कंडीशन बहुत ख़राब थी। एक शाम वो अपने दोस्त को अपने रिलीजियस व्यूज़ के बारे में बता रहे थे, तो बोलते बोलते उनकी आवाज़ थम गई। कुछ घंटों के लिए वो कुछ नहीं बोले। And after few hours he quietly passed away. जब वर्ड्सवर्थ को पता चला कि Coleridge गुजर गए, तो वर्ड्सवर्थ ने कहा, he was the most wonderful man that I have ever known. जो भी Coleridge को जानता था सब उनकी डेथ पर रोए कि इतना ब्रिलियंट आदमी हमारे बीच में से चला गया। एक gifted unique strength of mind और ओरिजिनल आइडियाज़ की क्वालिटी थी।
Coleridge के अंदर। अब बात करते हैं Coleridge के लिटरेरी Criticism में सबसे ज़रूरी वर्क बायोग्राफिया लिटरेरिया की। दोस्तों, ये Coleridge की छः महीनों की मेहनत का रिजल्ट था ये वर्क, और इसके अंदर 24 चैप्टर्स हैं। इसको लिखने के लगभग डेढ़ दो साल तक इसको पब्लिश नहीं करवाया गया। डेढ़ दो साल बाद इसको पब्लिश करवाया गया, वो क्यों, वो मैं आगे बताऊंगा। इसको लिखने से पहले कई बार Coleridge ने सोचा कि क्या उन्हें अपने फिलोसॉफिकल, क्या उन्हें अपने फिलोसॉफिकल और लिटरेरी व्यूज़ पर लिखने चाहिए कि नहीं लिखने चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमको पता है कि लिरिकल बैलेड्स के सेकंड एडिशन का जो प्रीफेस था उसको ये एस टी Coleridge लिखना चाहते थे और अपने लिटरेरी थ्योरीज देना चाहते थे। लेकिन कुछ सालों बाद वर्ड्सवर्थ ने खुद लिखा कि ये प्रीफेस मैंने एस टी Coleridge के रिक्वेस्ट पर लिखा था। लेकिन सच तो ये था कि Coleridge ने खुद पहले इस प्रीफेस को लिखने के बारे में सोचा था, लेकिन बाद में खुद Coleridge ने इस प्रीफेस लिखने के आइडिया को छोड़ दिया और अपने नोट्स वर्ड्सवर्थ को दे दिए। इसके बाद टाइम गुजरता गया, वर्ड्सवर्थ और Coleridge की पोएटिक डिक्शन की थ्योरीज में फ़र्क आता गया। ये बात बायोग्राफिया लिटरेरिया में साफ देखने को मिलती है। उन्होंने उसमें वर्ड्सवर्थ की थ्योरी ऑफ पोएट्री डिक्शन का Criticism भी किया है दोस्तों Coleridge ने। और वर्ड्सवर्थ को इस बात पर ऑफकोर्स गुस्सा आया कि पहले तो Coleridge ने खुद मुझे ये सब लिखने के लिए एनकरेज किया और अपने प्रीफेस में, और बाद में अब क्रिटिसाइज़ कर रहा है। इससे पहले Coleridge ने लेसिंग की बायोग्राफी पर लिखने की सोची और वो जर्मनी गए मटेरियल जमा करने के लिए, लेकिन तभी इनकी हेल्थ बिगड़ गई और कई सारे प्लान्स बनाए थे, उन आइडियाज़ को भी इन्होंने ड्रॉप कर दिया और कंटेम्प्रेरी पोएट्री की ये स्टडी करने लगे। और फिर इसके बाद इन्होंने वर्ड्सवर्थ की पोएटिक डिक्शन की थ्योरी को एग्जामिन करना शुरू कर दिया। अब 1803 में इनके दिमाग में फ्रेश आइडियाज़ आए और इन्होंने फैसला किया कि ये एक बुक लिखेंगे ऑटोबायोग्राफिकल फॉर्म में, और इस बुक का पहले इन्होंने नाम दिया था ऑटोबायोग्राफिकल, ऑटोबायोग्राफिया लिटरेरिया। और वो अपनी इस बुक को लेकर, इस राइटिंग को लेकर बहुत एक्साइटेड थे और इस वर्क को पब्लिश होते देखना चाहते थे। लेकिन अभी भी इस बुक के कंटेंट को लेकर ये सीरियस, मतलब इतने श्योर नहीं थे। अब इनका बैड लक देखो कि मैंने आपको बताया था कि ये लिखने के दो साल बाद पब्लिश हुई थी, तो क्यों, जबकि ये इतने एक्साइटेड थे इसको पब्लिश करवाने के लिए। ये बुक 1817 तक पब्लिश नहीं हुई क्योंकि पब्लिशर ने इस बुक के साइज, साइज को मिसकैलकुलेट कर दिया था। पहला वॉल्यूम तो प्रिंट हो गया, लेकिन दूसरे वॉल्यूम के लिए मटेरियल कंटेंट नहीं मिल पाया, तो Coleridge ने और ज़्यादा कंटेंट लिखा। और एक बात पब्लिशर से साफ कर दी थी Coleridge ने कि मैं जो पहले लिख चुका हूँ उसे वापस नहीं लिख सकता। तो इन्होंने वर्ड्सवर्थ की तारीफ़ की, वर्ड्सवर्थ की पोएट्री की तारीफ़ की, और फिर इनका कंटेंट कम पड़ गया।
तो Coleridge ने कुछ चीज़ें रिवाइज की, फिर भी इनका कंटेंट कम पड़ गया, तो पब्लिशर ने कहा कि और कंटेंट चाहिए, तो Coleridge ने कंक्लूजन लिखा। इसके बाद दो साल के डिले के बाद में 1817 में बायोग्राफिया लिटरेरिया को दो वॉल्यूम्स को पब्लिश, दो वॉल्यूम्स में पब्लिश करवाया गया। लेकिन इस वर्क में बहुत सारी चीज़ें मिसप्रिंटेड थी, तो ब्लैकवुड ब्लैकवुड मैगजीन ने इस बुक का रिव्यू बहुत ही ख़राब किया। लेकिन फिर भी कई लोगों ने इस वर्क को पसंद किया और इस वर्क को अचीवमेंट में मिली। Coleridge one of the greatest critic थे इंग्लैंड के, जिनकी रैंक क्रिटिक Criticism में जिनकी रैंक Aristotle और Longines वाली है, और उनकी Criticism की रेंज भी बहुत वाइड है। इनको जर्मन ट्रांसेंडेंटलिज्म और इंग्लिश रोमांटिसिज्म के बीच की लिंक माना गया है। कई सारे क्रिटिक्स ने कहा है इनको, क्योंकि जर्मन फिलोसॉफी से ये बड़े इंस्पायर थे। याद रखना दोस्तों ये चीज़ कि Coleridge जर्मन फिलोसॉफी से बड़े इंस्पायर थे और फिलोसॉफी को ही इन्होंने Criticism का बेस बनाया है। अब Coleridge ने English Criticism को क्या-क्या दिया है ये डिस्कस करते हैं। Coleridge के Criticism का तरीका अलग था, वो रूल्स बनाते थे और फिर जज की तरह लिटरेरी वर्क्स पर अपना फैसला सुनाते थे। वो एज अ क्रिटिक ऐसा नहीं करते थे कि वो किसी वर्क को पढ़कर बताएं कि उनको कैसा फील हुआ या फिर अपना रिएक्शन दे, बल्कि उनका तरीका एकदम नया था। वो ये बताते थे कि इस वर्क ने मुझ पर कितनी छाप छोड़ी और इस वर्क को देखकर मुझे साइकोलॉजिकली कैसा लगा। इस नज़रिए से एस टी Coleridge ने शेक्सपियर, मिल्टन और वर्ड्सवर्थ तीनों के वर्क्स का Criticism किया है। और याद रखना दोस्तों, एस टी Coleridge अपने Criticism में फिलोसफी और साइकोलॉजी दोनों का यूज़ करते थे कि किसी वर्क ने उन पर साइकोलॉजिकली कैसा असर छोड़ा है। और एक ज़रूरी चीज़, Coleridge की इमेजिनेशन का प्रिंसिपल। दोस्तों बहुत सारी चीज़ Coleridge की कई क्रिटिक्स को बचकानी लगती है, ऊपर ऊपर से तो ये चीज़ बचकानी लगती है, लेकिन Coleridge पहले शख्स थे जिन्होंने इमेजिनेशन और फैंसी में फ़र्क बताया था। ध्यान रखना, Coleridge ने इमेजिनेशन और फैंसी में फ़र्क बताया था और वो बोलते थे कि जैसे इंसान एक ज़िंदा क्रीचर है, वैसे एक पोएट्री भी एक ज़िंदा क्रीचर होती है। उसकी चीर फाड़ करके उसको एग्जामिन मत करो, वो मर जाएगी, ऐसा मानते थे Coleridge. और दूसरा, किसी पोएट्री का साइज़ डिसाइड होता है उस पोएट्री के सब्जेक्ट से। सब्जेक्ट जैसा होगा उतनी ही तो साइज़ होगी एक पोएट्री की, लंबी या चौड़ी नहीं कर सकते उसको ज़्यादा, उस पोएट्री को ज़्यादा या कम कैसे करेंगे। और फिगर ऑफ स्पीच, ध्यान देना, वो फिगर ऑफ स्पीच की जो बुराइयां करते हैं उनको नहीं करनी चाहिए, ऐसा वो मानते थे। ये सिर्फ सजावट का सामान नहीं होती, बल्कि पोएट्री को एंजॉय करने के लिए ये चीज़ें, पोएट्री को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए चीज़ें बहुत ज़रूरी है।
हॉरेस, सर फिलिप सिडनी और डॉक्टर जॉनसन, ये तीनों मानते थे कि पोएट्री प्लेजर तो कम देती है और लेक्चर ज़्यादा देती है। मतलब कि लेक्चर देने का काम ज़्यादा होना चाहिए पोएट्री का। लेकिन Coleridge मानते थे कि पोएट्री का काम सबसे पहले प्लेजर देना होता है। और Coleridge के हिसाब से एक अच्छी पोएट्री वो होती है जिसके सारे हिस्से, जिस पोएट्री के सारे हिस्से एक दूसरे को सहारा दें। अब एज ए क्रिटिक Coleridge कैसे थे ये अगर देखा जाए तो उनके खुद के टाइम पर नाइनटीन सेंचुरी में उनको समझने वाले बहुत कम थे। इसका रीज़न ये था कि उनके प्रिंसिपल्स बहुत ज़्यादा फिलोसॉफिकल थे और ठीक तरीके से उनके वर्क्स को सेट नहीं किया गया, बल्कि बहुत ही बिखरे हुए वर्क्स हैं उनके। विक्टोरियंस ने तो Coleridge को बिल्कुल समझा ही नहीं, क्योंकि वो ब्यूटी में इंटरेस्ट रखते ही नहीं थे। विक्टोरियंस वो कहाँ था, ब्यूटी में इतना इंटरेस्ट था ही नहीं। जॉर्ज सैंड्सबरी और आई ए रिचर्ड्स ने तो Coleridge को एक ग्रेट क्रिटिक माना है, लेकिन प्रोफेसर रेजर बोलते हैं कि Coleridge के प्रिंसिपल सनक भरे थे, मैं उनको एक ग्रेट क्रिटिक नहीं मानता। खैर, आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही।
तो आज की इस वीडियो में हम लोग विक्टोरियन Criticism को आगे बढ़ाएंगे और डिस्कस करेंगे मैथ्यू आर्नोल्ड का लिटरेरी Criticism. इससे पहले दोस्तों वाल्टर पेटर में मैं वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि इस पर वीडियो बनानी चाहिए, तो आपका पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया था। दोस्तों मैथ्यू आर्नोल्ड एक सोशल क्रिटिक भी थे, सोशियो एथिकल क्रिटिक और लिटरेरी क्रिटिक भी थे। तो सोशियो एथिकल क्रिटिक यानी कि सोशल Criticism का इन, इनमें यानी कि सोशल Criticism में इनका बड़ा रोल है दोस्तों। इन्होंने अपना प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल दोनों टाइप का Criticism बताया है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि कीट्स, थॉमस ग्रे, वर्ड्सवर्थ और शैले, इन पर क्या थॉट्स थे मैथ्यू आर्नोल्ड के। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसको एंड तक देखना दोस्तों, काफ़ी कुछ जानने को है इस वीडियो में। शुरू करते हैं।
दोस्तों मैथ्यू आर्नोल्ड विक्टोरियन क्रिटिक्स में एक बहुत ही बड़ा ग्रेट नाम है, लेकिन पहले ये एक पोएट थे। एज अ पोएट इन्होंने अपना करियर शुरू किया था। एक सिर्फ 21 साल की एज में पोएट्री लिखना शुरू कर दिया था, लेकिन फिर इन्होंने बाद में सिर्फ Criticism ही लिखा। अब ये Criticism की तीन फेजेस हैं दोस्तों, तीन पीरियड्स बोल लो या फेजेस बोल लो। पहला फेज तब जब इन्होंने the preface to the poems, on translating Homer और एसे इन Criticism जैसे वर्क्स को लिखा। ये पहला फेज था। लेकिन दूसरे फेज के अंदर इन्होंने culture and anarchy, literature and dogma, God and the Bible जैसे वर्क्स लिखे। इस फेज में, इस फेज को देखकर ऐसा लगता है कि पॉलिटिकल, एजुकेशनल, सोशल और रिलीजियस कंट्रोवर्सीज से ये जुड़े हुए थे इस टाइम पर। तीसरा फेज आता है जब इन सब कंट्रोवर्सीज से आर्नोल्ड ने खुद की रिटायरमेंट ले ली थी और फिर से ये वापस लिटरेरी स्टडीज़ की तरफ आ गए थे। इन्होंने एसेज इन Criticism की सेकंड सीरीज़ को फिर पब्लिश करवाया 1888 में। और इसलिए दोस्तों इनका Criticism दो तरह से डिवाइडेड है। पहला है लिटरेरी Criticism और दूसरा है सोशियो एथिकल Criticism। ये जो सोशियो एथिकल Criticism है इसमें कल्चर एंड अनार्की बहुत ही फेमस वर्क है।
और दोस्तों, इनके लिटरेरी Criticism में भी दो कैटेगरीज डिवाइडेड है। पहली है थियोरेटिकल, दूसरी है प्रैक्टिकल। थियोरेटिकल Criticism और प्रैक्टिकल Criticism. अब ये थियोरेटिकल Criticism में ही स्टडी ऑफ पोएट्री भी आता है दोस्तों। स्टडी ऑफ पोएट्री इनका बहुत ही फेमस वर्क है। अब ये तो मैंने एक ओवरव्यू दिया आर्नोल्ड के Criticism का, तो आइए अब इसको डिटेल से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं शुरुआत में इन पर किसका इन्फ्लुएंस पड़ा Criticism में। सबसे पहले इनके फादर थॉमस आर्नोल्ड का। वो खुद भी एक ग्रेट स्कॉलर थे, रग्बी स्कूल के हेडमास्टर थे और उन्होंने मैथ्यू आर्नोल्ड को क्लासिकल मेथड्स की तरफ इंटरेस्ट बढ़ाया मैथ्यू आर्नोल्ड का। तभी इनको ग्रीक और लैटिन लैंग्वेज की अच्छी खासी नॉलेज हो गई। दूसरा इन पर इन्फ्लुएंस था इनकी एज का, विक्टोरियन एज का। जिस एज में मैथ्यू आर्नोल्ड रह रहे थे उससे तंग आकर इन्होंने Criticism किया उस एज का। तो अगर इनका Criticism समझना है तो विक्टोरियन एज को भी समझना बहुत ज़रूरी है। तीसरा, इन पर क्लासिकल राइटर्स जैसे Aristotle, होमर, सोफोक्लस, वर्जिल, ये सारे राइटर्स, इन सबको पढ़ रखा था और इन सब का इन्फ्लुएंस था। इनके कॉलेज डेज में इनको क्लासिक्स का बेस्ट स्कॉलर कहा जाता था, जैसे कि गॉथी। इनकी बड़ी तारीफ़ की है आर्नोल्ड ने और, और भी कई सारे क्रिटिक्स का इन्फ्लुएंस था इन पर। अब ये सारे इन्फ्लुएंस एक तरफ, लेकिन जब इस सब के अलावा 1857 में इनको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसरशिप मिली, तब इनको एक तरह से एक अपॉर्चुनिटी मिली, तब इन्होंने खुद को लिटरेरी एक्टिविटीज़ की तरफ समर्पित कर दिया ढंग से। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इनके सबसे famous work study of poetry की। इसके कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, वैसे मैं इसको डिस्कस कर चुका हूँ। तो स्टडी ऑफ पोएट्री में ये सिर्फ पोएट्री की बात करते हैं। सबसे पहले इनके हिसाब से इस वर्क में पोएट्री का फ्यूचर इन्होंने बहुत बड़ा बताया है। रिलीजन बहुत थक चुका है, तो अब इसका काम पोएट्री करेगी इनके हिसाब से, ये पहला पॉइंट। दूसरा, पोएट्री जितनी ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा पढ़नी चाहिए, क्योंकि पोएट्री के बिना साइंस भी इनकम्प्लीट है, मैथ्यू आर्नोल्ड ऐसा बोलते हैं। तीसरा, रीडर्स को खुद अंदाज़ा लगाना चाहिए कि कौन सी पोएट्री क्लासिक है और कौन सी नहीं, उसकी क्वालिटीज़ को देखकर। झूठी क्वालिटीज़ भी होती है क्लासिक बनाने के लिए पोएट्री को। चौथा, वो बोलते हैं कि शेक्सपियर और मिल्टन ये तो ग्रेट पोएटिकल क्लासिक्स थे, लेकिन जॉन Dryden और अलेक्जेंडर पोप नहीं थे। भले ही ये दोनों कितने भी ग्रेट रहे हों, Dryden और पोप, ये पोएटिकल क्लासिक्स बिल्कुल नहीं थे। मैथ्यू आर्नोल्ड इनको क्लासिक्स ऑफ इंग्लिश पोएट्री नहीं मानते, बजाय इसके वो क्लासिक ऑफ इंग्लिश प्रोज जरूर मान सकते हैं इनको, लेकिन क्लासिक्स ऑफ इंग्लिश पोएट्री इनको नहीं मानते। अगला पॉइंट ये कि मैथ्यू आर्नोल्ड इन दोनों की ही, अलेक्जेंडर पोप और जॉन Dryden की ही एज का एक यूनिक पोएट मानते हैं थॉमस ग्रे को, कि वो पोएट बहुत ही कमाल का था, हालांकि उसमें उसकी एज का कुछ इन्फ्लुएंस आप देख सकते हो, लेकिन थॉमस ग्रे एक कमाल का पोएट था। नेक्स्ट पॉइंट ये कि एक पोएट्री होती है जेन्युइन पोएट्री और दूसरी पोएट्री होती है Dryden और पोप लिखते थे बनावटी पोएट्री, उस टाइप की पोएट्री।
इसके बाद वो स्टडी ऑफ पोएट्री में बात करते हैं स्कॉटिश पोएम्स की, जैसे कि रॉबर्ट बर्न्स। रॉबर्ट बर्न्स को दोस्तों ये एक ग्रेट पोएट मानते थे क्योंकि इनकी पोएम्स में मैथ्यू आर्नोल्ड के हिसाब से फोर्स और चार्म दोनों देखने को मिलता है। इनकी पोएट्री में आपको हाई सीरियसनेस मिलेगी। यहाँ पर स्टडी ऑफ पोएट्री में वो हाई सीरियसनेस पर फोकस करते हैं, ज़्यादा फोकस करते हैं और एंड में बोलते हैं कि एक अच्छा लिटरेचर कभी अपनी वैल्यू, कभी भी अपनी वैल्यू नहीं खोता। अब बात करते हैं दोस्तों आर्नोल्ड की पोएट्री की थ्योरी की और भी बहुत कुछ। सबसे पहले तो मैथ्यू आर्नोल्ड को ग्रीक कल्चर, आर्ट और लिटरेचर से प्यार था, जो कि हमको इनके work preface to the poems में साफ देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो पोएट्री में एक सूटेबल एक्शन की बात करते हैं यहाँ पर मैथ्यू आर्नोल्ड कि action is everything. According to Matthew Arnold action is everything. Second, वो सब्जेक्ट ऑफ पोएट्री की बात करते हैं। इसमें वो बोलते हैं सब्जेक्ट ऑफ पोएट्री बहुत ही ज़रूरी है। इसमें वो मॉडर्न पोएट्स को सलाह देते हैं कि मॉडर्न पोएट्स को मॉडर्न थीम्स और सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग न जाकर एंशिएंट थीम्स और सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग जाना चाहिए। थर्डली वो बात करते हैं मैनर और स्टाइल के बारे में। तो वो पोएट्स के लिए एक बात बिल्कुल गलत मानते हैं। वो मानते हैं कि अगर पोएट ये मानता है कि उसका सब्जेक्ट इन्फीरियर होगा और वो जैसा ट्रीटमेंट करेगा, अच्छे से ट्रीटमेंट करके उस चीज़ को कवर कर लेगा, तो ये बात बिल्कुल गलत है। पोएट्री का सब्जेक्ट और एक्शन एक्सीलेंट होने ही चाहिए मैथ्यू आर्नोल्ड के हिसाब से। ट्रीटमेंट सिंपल जैसे एंशिएंट क्लासिकल्स का होता था उस टाइप से कर सकते हो। नेक्स्ट वो बताते हैं कि हमारे सेफ गाइड्स कौन हो सकते हैं। तो एंशिएंट राइटर्स हमारे बहुत ही सेफ गाइड्स हो सकते हैं, लेकिन जैसे शेक्सपियर, शेक्सपियर के लिए आर्नोल्ड बोलते हैं कि वो एक सेफ गाइड बिल्कुल नहीं मानते। आर्नोल्ड शेक्सपियर को एक सेफ गाइड नहीं मानते, वो एंशिएंट्स को ही सेफ मॉडल्स या सेफ गाइड्स मानते हैं। Next Matthew Arnold grand style में भी क्लासिक्स को ऊपर मानते हैं, मॉडर्न्स को नीचे। जैसे दांते, होमर, मिल्टन, ये तो मास्टर, इनमें तो मास्टर वाली क्वालिटीज़ थी, लेकिन दूसरे इंग्लिश पोएट्स जो थे जैसे कि कीट्स, इनके पास शेपिंग पावर नहीं थी। मतलब कि ये अपने पैशन के स्लेव थे, पैशन के गुलाम। वो मैं आगे आपको बताऊंगा। शेपिंग पावर ग्रेट पोएट्री के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए क्लासिक्स को अपना मॉडल बनाना चाहिए, ऐसा कहते हैं मैथ्यू आर्नोल्ड। अब मैथ्यू आर्नोल्ड बताते हैं डेफिनेशन ऑफ Criticism के बारे में कि एक क्रिटिक में क्या-क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए। सबसे पहले तो Criticism की ज़रूरत क्यों है और एक क्रिटिक की क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो इस मामले में मैथ्यू आर्नोल्ड भी यही बात मानते हैं कि क्रिएशन सबसे ऊपर है, पहले क्रिएशन होनी चाहिए, Criticism बाद की बात है। ये बात हर कोई मानता है, मैथ्यू आर्नोल्ड भी इस बात को मानते हैं।
लेकिन इसी के साथ वो बोलते हैं कि क्रिटिकल एक्टिविटी भी बहुत ज़रूरी है क्रिएशन के लिए। क्रिएशन भी तभी होगी जब Criticism होगा। अच्छी क्रिएशन तब होगी जब Criticism होगा। क्रिएशन के लिए नोबल आइडियाज़ देता है Criticism. Criticism ही क्रिएटिव पावर्स को डेवलप करने में मदद करता है। और इस मामले में आगे वो बोलते हैं कि पर्सनल और हिस्टोरिकल जो जजमेंट होता है वो एक फॉल्स स्टैंडर्ड का जजमेंट है, ऐसा वो मानते हैं। तो एक सही मेथड क्या है जजमेंट का, किसको मानते हैं वो सही मेथड जजमेंट का? तो टच स्टोन मेथड, अपना टच स्टोन मेथड। दोस्तों हम लोग बात करते हैं मैथ्यू आर्नोल्ड की प्रैक्टिकल Criticism की। अब प्रैक्टिकल Criticism में ऐसे इन Criticism की फर्स्ट और सेकंड सीरीज जो थी इनकी, उन दोनों में इन्होंने प्रैक्टिकल Criticism के बारे में बहुत कुछ बताया है। और दोस्तों बहुत सारे एसेज भी लिखे हैं इन्होंने, मैथ्यू आर्नोल्ड ने। और स्टडी ऑफ पोएट्री में मैंने आपको बताया कि इंग्लिश पोएट्री का इन्होंने अच्छे से सर्वे किया है, चौसर से लेकर एटीन सेंचुरी तक की पोएट्री का, जिसमें इन्होंने हाई सीरियसनेस की बात की है, वो, वो मैं आपको बता चुका हूँ। फंक्शन ऑफ Criticism में इन्होंने पोएट्स पर अपना टच स्टोन मेथड इन्होंने अप्लाई किया है। अब इनकी एसेज की बात करते हैं। दोस्तों इन्होंने एसेज लिखे हैं Thomas Gray, John Keats, Shelley, Wordsworth, ये इनके कुछ बेस्ट एसेज हैं, इन्हीं की बात करते हैं। तो सबसे पहले थॉमस ग्रे। जो कुछ भी मैं आपको आगे बताऊंगा सब मैथ्यू आर्नोल्ड के थॉट्स हैं थॉमस ग्रे के लिए और कीट्स, वर्ड्सवर्थ, इन सब के लिए। तो थॉमस ग्रे के लिए बोलते हैं कि डॉक्टर सैमुअल जॉनसन जो थे वो थॉमस ग्रे को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, जबकि बाकी क्रिटिक्स जो थे इनकी तारीफ करते थे थॉमस ग्रे की। डॉक्टर जॉनसन ने इस मामले में थॉमस ग्रे के साथ इनजस्टिस किया है। दूसरा, इनकी एलिजी जो थी थॉमस ग्रे की, elegy written in a country churchyard, वो पोएम हम सबने पढ़ी है, बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है, लेकिन मैथ्यू आर्नोल्ड इन, इस, इस पोएम को उनका ग्रेट वर्क नहीं मानते, क्योंकि उनके हिसाब से इस पोएम के सब्जेक्ट की वजह से ये पोएम ग्रेट है। अगर इस पोएम को प्रोज में भी लिखा जाता, थॉमस ग्रे अगर इसको प्रोज में भी लिखते तब भी ये शायद इतनी फेमस होती, इतनी ही फेमस होती। तीसरा, थॉमस ग्रे उस टाइम पर history, politics, philosophy, natural science, ये सब उन्होंने पढ़ रखा था, बहुत ही क्वालिफाइड आदमी थे। ये भी उनकी ग्रेटनेस का एक प्रूफ है। ग्रे के पास वो सारी क्वालिटीज़ थी जो उनको एक ग्रेट पोएट बनाए। उनके टाइम पर उनसे ज़्यादा जीने वाले भी पोएट्स थे, लेकिन उनसे ग्रेट वर्क किसी ने नहीं लिखा। उनकी एज थी एज ऑफ प्रोज, उस एज में बॉर्न पोएट थे थॉमस ग्रे मैथ्यू आर्नोल्ड के हिसाब से, लेकिन उनकी पोएट्री के डिक्शन में आपको कुछ फॉल्ट्स भी मिल जाते हैं जो कि उस एज के फॉल्ट्स थे, लेकिन फिर भी थॉमस ग्रे को पढ़ना बहुत ज़रूरी है मैथ्यू आर्नोल्ड के हिसाब से। बात करें कीट्स की, तो कीट्स के लिए क्या थॉट्स थे मैथ्यू आर्नोल्ड के? कीट्स एक बहुत ही सेंशियस पोएट थे, नो डाउट, लेकिन उनमें सेल्फ कंट्रोल नहीं था।
अकॉर्डिंग टू आर्नोल्ड, कीट्स के लव लेटर्स को देखकर लगता है कि वो पैशन के गुलाम थे। खुद पर कोई भी सेल्फ कंट्रोल या डिग्निटी नहीं थी कीट्स की, जिसकी वजह से उनको एक ग्रेट पार्ट नहीं मानते आर्नोल्ड। उनमें सेल्फ कंट्रोल और डिग्निटी की कमी थी। लेकिन अच्छी बात यह थी कि कीट्स को हर चीज़ में ब्यूटी दिखती थी, वो ब्यूटी को बहुत पसंद करते थे और ये कोई छोटी अचीवमेंट नहीं है। लेकिन बस उनकी किस्मत ख़राब थी कि वो जल्दी गुजर गए, वरना उनके काम में भी मैच्योरिटी देखने को मिल सकती थी। अगर थोड़ा टाइम अगर वो और ज़िंदा रहते तो पोएट्री लिखने में वो शेक्सपियर के लेवल तक पहुंच जाते। ऑन वर्ड्सवर्थ, वर्ड्सवर्थ की बात करते हैं कि वर्ड्सवर्थ को अपने टाइम में तो बहुत ही फेम मिली, लेकिन उनकी डेथ के बाद में उनकी पॉपुलैरिटी गिरती गई। आज शेक्सपियर और मिल्टन के बाद में इंग्लिश लैंग्वेज का मोस्ट कंसिडरेबल नाम माना जाता है दोस्तों विलियम वर्ड्सवर्थ को। लेकिन मैथ्यू आर्नोल्ड के हिसाब से इन्होंने अपने अच्छे वर्क्स बहुत ही कम लिखे हैं। मैथ्यू आर्नोल्ड बोलते हैं कि वर्ड्सवर्थ के लिए नेचर खुद पेन और पेपर लेकर लिखने बैठता था। ये बहुत ही सिंपल और प्लेन स्टाइल लिखते थे और यही उनका स्टाइल हमें दीवाना बनाता है और उनकी पोएट्री यूनिक होती थी जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। शैले के बारे में बताते हैं मैथ्यू आर्नोल्ड, उनकी प्राइवेट लाइफ की एक आउटलाइन देते हैं और उनके फॉल्ट्स भी गिनवाते हैं, क्वालिटीज़ भी गिनवाते हैं और वो क्वालिटीज़ भी जो उनको एंजेलिक शैले बनाती है। मैथ्यू आर्नोल्ड ने दोस्तों शैले के लिए कहा है, आर्नोल्ड ने शैले को एक ब्यूटीफुल एंड इनएफेक्चुअल एंजल बोला है। ये चीज़ याद रखना। इस तरह से दोस्तों हमने मैथ्यू आर्नोल्ड के Criticism को आज डिस्कस किया। I hope आपको कुछ हद तक ये वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों आज की इस वीडियो से हम लोग लिटरेरी Criticism की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। इस सीरीज़ को मैंने काफ़ी पहले शुरू किया था, लेकिन दोस्तों बीच में उसको पॉज कर दिया था कुछ रीजंस की वजह से। कुछ नॉवेल्स को मुझे कवर करना था, कुछ पोएम्स को कवर करना था। आज की इस वीडियो में हम लोग विक्टोरियन एज का लिटरेरी Criticism डिस्कस करेंगे। अब विक्टोरियन एज के लिटरेरी Criticism में दो बहुत बड़े नाम हैं। सबसे पहले बहुत बड़ा नाम है, हम सबको पता है, मैथ्यू आर्नोल्ड का, जिनको आज इस वीडियो में मैं डिस्कस नहीं करूंगा। आज की इस वीडियो में हम लोग दूसरे सबसे बड़े क्रिटिक, अ, विक्टोरियन एज के वाल्टर पेटर, दोस्तों इनको डिस्कस करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मुझे कमेंट पे जाकर के बताइएगा। मैं मैथ्यू आर्नोल्ड पर भी वीडियो बनाऊंगा बहुत ही जल्दी, इसके बाद ही बनाऊंगा अगर आपको पसंद आती है तो। तो जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं।
विक्टोरियन लिटरेरी Criticism में दोस्तों दो नाम बहुत बड़े हैं। पहला नाम है मैथ्यू आर्नोल्ड का, जो कि बहुत बड़े क्रिटिक थे उस टाइम के, और दूसरा है वाल्टर होरेशियो पीटर, जिनको वाल्टर पेटर भी कहा जाता है। इस वीडियो में हम लोग वाल्टर पेटर को ही डिस्कस करेंगे। जॉर्ज सैंड्सबरी ने वाल्टर पेटर को लेट विक्टोरियन एज का ग्रेटेस्ट क्रिटिक बोला है। जैसे Matthew Arnold middle Victorian age के बहुत बड़े क्रिटिक थे, वैसे ही दोस्तों ये Walter Pater late Victorian age के बहुत बड़े क्रिटिक थे। ख़त्म होती विक्टोरियन एज और शुरुआती मॉडर्न एज में इनका Criticism बहुत ही बड़ा।
दोनों में फ़र्क ये था कि मैथ्यू आर्नोल्ड एक मॉरल क्रिटिक थे, वो आर्ट फॉर लाइफ सेक की थ्योरी पर भरोसा रखते थे, मतलब सब लाइफ के लिए है, इंसान के लिए है सब कुछ। जबकि Walter Pater on the other hand एक मॉरलिस्ट नहीं थे, वो एक एस्थेटिक क्रिटिक थे। वो आर्ट फॉर आर्ट सेक वाले प्रिंसिपल को मानते थे और वाल्टर पेटर की मेथड्स, ये मेथड्स रोमांटिक्स से मेल खाते थे। अब ये क्लोजली एसोसिएटेड थे इंग्लैंड के एस्थेटिक मूवमेंट से। एस्थेटिक मूवमेंट के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, इसमें ब्यूटी की एंजॉयमेंट पर फोकस किया जाता था। पहले तो हम लोग वाल्टर पीटर के वर्क्स की बात करते हैं। सबसे पहले इनका सबसे famous work studies in the history of the Renaissance 1873। ये इनके एसेज का एक कलेक्शन था रेनेसा के राइटर्स पर, जैसे कि माइकल एंजेलो, लियोनार्डो दा विंची, इनके नाम पर एसेज लिखा करते थे। ऐसे इनके और भी वर्क्स हैं जैसे एप्रिशिएशंस 1889 और Plato एंड प्लेटोनिज्म 1893। ये कुछ फेमस वर्क्स हैं वाल्टर पीटर के। और एस्थेटिक मूवमेंट की बात करें, इनका कनेक्शन जो एस्थेटिक मूवमेंट से था तो ये जुड़े हुए थे आर्ट फॉर आर्ट सेक वाली थ्योरी से। मतलब इनका मानना था ब्यूटी की वर्शिप करना और यही लाइफ का हाईएस्ट गोल माना जाता था। इनका मानना था कि आर्ट मोरालिटी से अलग होता है और आर्ट का काम होता है ब्यूटी के ज़रिए प्लेजर देना, तो आर्ट का मतलब मोरालिटी नहीं होना चाहिए। इस मूवमेंट ने दोस्तों मैंने आपको जैसा बताया कि लेट नाइनटीन सेंचुरी और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में बड़ा जोर पकड़ा इंग्लैंड में, लेकिन फिर ये मूवमेंट फेल हो गया। इसके बहुत सारे रीज़न थे। सबसे पहले तो ये लाइफ के प्रैक्टिकल अफेयर्स से बिल्कुल दूर था, मोरालिटी से भी दूर था। अब प्रैक्टिकल अफेयर्स से दूर होना मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्यों प्रैक्टिकल अफेयर्स से दूर होना इसके फेल होने का रीज़न बना। दूसरा, इस मूवमेंट के लीडर भी इमोरल थे, जैसे कि ऑस्कर वाइल्ड, उनको जेल हो गई थी। तीसरा सबसे बड़ा reason, first world war. First world war के टाइम पर किसी को भी कल्ट ऑफ ब्यूटी नज़र नहीं आती थी, सिर्फ लाइफ के प्रैक्टिकल अफेयर्स याद आते थे। अब वॉर के टाइम पर कोई ब्यूटी क्यों देखेगा? तो और भी ऐसे कई सारे रीज़न थे जिसकी वजह से ये मूवमेंट फेल हो गया। वैसे दोस्तों ये एस्थेटिक मूवमेंट ओरिजिनेट हुआ था फ्रांस से 1830s के आस। फ्रेंच पार्ट्स थे जैसे थियोफाइल गॉटियर और फेमस फ्रेंच नोवेलिस्ट फ्लिपर्ट, जिनकी मैडम बावरी मैंने कुछ दिन पहले कवर की है। तो दोस्तों ये जो राइटर्स थे ये फ्रांस में इस मूवमेंट के स्पॉन्सर्स थे। अब थियोफाइल गॉटियर ये फादर थे फ्रेंच एस्थेटिक मूवमेंट के, और ये लोग मानने लगे थे कि आर्ट ब्यूटी का एक सबसे बेहतर सोर्स होता है, नेचर से भी बेहतर सोर्स होता है। और बाद में इनकी इसी थ्योरी को आगे बढ़ाया ऑस्कर वाइल्ड ने। ऑस्कर वाइल्ड क्या बोलते थे, इसी थ्योरी को फॉलो किया था उन्होंने। वो बोलते थे कि नेचर को आर्ट फॉलो नहीं करता, बल्कि आर्ट को नेचर फॉलो करता है।
और ये थ्योरी उन्होंने दी थी इंटेंशंस नाम के एक कलेक्शन में, ऐसे इसका कलेक्शन था, इस थ्योरी को उसमें बताया था इन्होंने। तो ऑस्कर वाइल्ड ये मानते थे कि आर्ट जो है वो नेचर को फॉलो नहीं करता, नेचर आर्ट को फॉलो करता है। और दोस्तों इसीलिए ऑस्कर वाइल्ड, मैथ्यू आर्नोल्ड और जॉन रस्किन इन सब की थियोरीज के अगेंस्ट चले गए थे, क्योंकि इनकी थियोरीज मॉरलिटी से जुड़ी हुई थी और ये एक एस्थेटिक राइटर थे। इसलिए दोस्तों एस्थेटिक मूवमेंट में वॉल्टर पेटर और ऑस्कर वाइल्ड ये दोनों बहुत बड़े नाम हैं। ऑस्कर वाइल्ड मानते थे कि कोई भी बुक मॉरल या इमॉरल नहीं होती, कोई भी बुक इमॉरल या मॉरल नहीं होती, या तो वो वेल रिटर्न होती है या फिर बैडली रिटर्न होती है। लेकिन वहीं बात की जाए वॉल्टर पेटर की, तो दोस्तों टी एस एलियट ने इनके लिए क्या कहा है, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, वॉल्टर पेटर एक बहुत ही एजुकेटेड और सोबर फॉलोअर थे कल्ट ऑफ ब्यूटी के। मतलब वो भी आर्ट फॉर आर्ट सेक को अच्छे से फॉलो करते थे, लेकिन वो कहीं ना कहीं आर्ट फॉर लाइफ सेक को भी फॉलो करते थे। टी एस एलियट की माने तो उन्होंने पीटर को एक मॉरलिस्ट भी माना है, जॉन रस्किन की तरह। अब ऐसा क्यों कहा गया है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले तो वॉल्टर पीटर का ये जो वर्क था the history of the Renaissance, ये जो वर्क था इसका प्रीफेस माना जाता है अनऑफिशियल मैनिफेस्टो एस्थेटिक मूवमेंट का। ठीक है, इस प्रीफेस में आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, वाल्टर पीटर का cult of beauty, aesthetic creed, ये सब देखने को मिलेगा। लेकिन वॉल्टर पीटर कितने भी आर्ट की तरफ झुकने वाले क्रिटिक क्यों ना हो, फिर भी इनको, इनको मॉरल माना जाता है, क्योंकि इन्होंने खुद ही कहा था great art has something of the soul of humanity. इसलिए दोस्तों टी एस एलियट ने इनके लिए सही कहा है कि कहीं ना कहीं ये बाकी अपने बाकी एस्थेटिक राइटर्स से अलग थे। दोस्तों वॉल्टर पीटर का एक बहुत ही फेमस एसे है ऑन स्टाइल। इसमें इन्होंने अपनी कुछ लिटरेरी थ्योरीज के बारे में बताया है, क्योंकि इसमें उन्होंने किसी लिटरेरी आर्ट की सेंट्रल प्रॉब्लम्स, उसकी स्टाइल और फॉर्म, उसके डिक्शन की बात की है। काफ़ी कुछ बताया है, डिटेल से डिस्कस करना ज़रूरी है इसको, ऑन स्टाइल को। सबसे पहली चीज़ वॉल्टर पेटर यहाँ पर पोएट्री और प्रोज में बहुत ही क्लोज सिमिलैरिटी को बताते हैं। इन दोनों में कोई भी एसेंशियल डिफरेंस नहीं होता इनके हिसाब से। ये दोनों ही इमेजिनेटिव लिटरेचर की दो ब्रांचेस हैं। लेकिन वो बोलते हैं कि मॉडर्न एज में प्रोज राइटिंग का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है, और ये बात बहुत हद तक सही भी साबित हुई। दूसरा, ये एक आर्टिस्ट को प्रोज हो या पोएट्री, दोनों में अपने लाइफ के विजन के लिए ट्रू होना चाहिए, ऐसा बोलते हैं। अभी कोई आर्टिस्ट अपने वर्क ऑफ आर्ट को ब्यूटीफुल बना सकता है। अगला, वो कहते हैं कि कैसे वर्ड्स को चूज़ करना चाहिए।
सबसे पहले तो उसे नए कॉइन आउट किए गए वर्ड से दूर रहना चाहिए, जिप्सी फ्रेजेस वगैरह से भी दूर रहना चाहिए, हाई स्टैंडर्ड की लैंग्वेज यूज़ करनी चाहिए। आगे वो बताते हैं अपनी लिटरेरी थ्योरी में कि लर्निंग की क्या इंपॉर्टेंस है एक राइटर के लिए। एक प्रोज राइटर को लिखने से पहले बहुत कुछ पढ़ना चाहिए, सिर्फ आर्ट का नहीं, साइंस और फिलोसॉफी का भी। इन सबको पढ़कर इनकी वैरायटी ऑफ वर्ड्स को अपनी प्रोज में यूज़ करना चाहिए उसको, ताकि इससे उसकी प्रोज की वैल्यू बढ़े। और भी बहुत कुछ बताते हैं एक राइटर के लिए अपनी लिटरेरी थ्योरीज के अंदर। अब नेक्स्ट इनका ये जो वर्क है अप्रिशिएशंस, इसके अंदर वॉल्टर पीटर ने दो टर्म्स क्लासिसिज्म और रोमांटिसिज्म में फ़र्क बताया है। दोस्तों वॉल्टर पीटर की कमी कह लें या खासियत कह लें, इनकी ये एक खास बात थी कि ये मैथ्यू आर्नोल्ड की तरह कभी भी कोई रूल्स या प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग लिटरेचर को जज नहीं करते थे, बल्कि उसे एक पीस ऑफ आर्ट समझकर एंजॉय करते थे और फिर ये बताते थे कि उनको क्या प्लेजर मिला इसको पढ़कर, अपने प्लेजर्स को बताते थे। अब लिटरेचर और Criticism पर इनके क्या व्यूज़ थे। पहला तो ये इमेजिनेटिव लिटरेचर को हाई और लिटरेचर ऑफ फैक्ट्स को लोअर मानते थे। मतलब जो इमेजिनेटिव लिटरेचर होता है वो ऊंचा होता है, जो लिटरेचर फैक्ट पर बेस्ड होता है वो लोअर होता है, नीचा होता है। दूसरा ये बहुत माना जाता है कि इमेजिनेटिव लिटरेचर में नेचर को कॉपी किया जाता है, तो ये बात गलत है, क्योंकि इमेजिनेटिव लिटरेचर इनके हिसाब से अपने आप में एक क्रिएटिविटी है। तीसरा Criticism में ये मानते थे कि सेलेक्टेड, कुछ सेलेक्टेड स्कॉलर्स को ही लिटरेचर को जज करना चाहिए, ऐसे ही कोई जज ना कर दे, बल्कि कुछ सेलेक्टेड, कुछ गिने चुने स्कॉलर्स को ही जज करना चाहिए। चौथा, लिटरेचर आर्ट और साइंस दोनों है, इसमें सिर्फ इंस्पिरेशन काफ़ी नहीं है, हार्डवर्क और एफर्ट्स भी होने चाहिए। पांचवा, मैंने आपको बताया ये एक आर्टिस्ट को बोलते हैं, उसे सिर्फ लिटरेचर को ही नहीं पढ़ना चाहिए, बाकी चीज़ों को भी स्टडी करना चाहिए, जैसे फिलोसफी और साइंस, और उनके वर्ड्स अपने वर्क्स में शामिल करने चाहिए। तो ये सब वॉल्टर पीटर के व्यूज़ थे Criticism में। अब लास्ट में हम लोग एज अ क्रिटिक इनकी अचीवमेंट्स और ग्रेटनेस की बातें करते हैं, कुछ कमियां भी बताऊंगा। सबसे पहले तो हम इनको एक कम्प्लीटली एस्थेटिक क्रिटिक नहीं कह सकते। दूसरा, मैथ्यू आर्नोल्ड की तरह कोई भी फिक्स्ड प्रिंसिपल इनके नहीं थे लिटरेचर को जज करने के लिए, लेकिन एक बैलेंस्ड पॉइंट ऑफ व्यू था जिसकी तारीफ की, की जानी चाहिए। लेकिन उनके कुछ फॉल्ट्स भी थे, जैसे ओरिजिनलिटी नहीं थी। मैंने आपको बताया मैथ्यू आर्नोल्ड की तरह कोई फिक्स्ड प्रिंसिपल नहीं थे, इन्होंने अपने खुद के रूल्स फॉर्मुलेट नहीं किए थे, खुद के रूल्स तैयार नहीं किए थे, और इनके Criticism का कोई कंक्लूजन नहीं होता था। लेकिन फिर भी ये कमियां होने के बावजूद भी इनको विक्टोरियन लिटरेरी Criticism में पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, मैथ्यू आर्नोल्ड के बाद। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक मॉडर्न लिटरेरी क्रिटिक और पोएट टी एस एलियट का एक essay tradition and the individual talent. दोस्तों, काफ़ी पहले इस पर वीडियो बनाने का इरादा था, लेकिन सर्कमस्टेंसेस की वजह से मैं बना नहीं पाया। आज इस वीडियो में हम लोग इस ऐसे को ढंग से डिस्कस करेंगे। ये एक ऐसे है, एक तरह से अनऑफिशियल मैनिफेस्टो है दोस्तों लिटरेरी Criticism में ये टी एस एलियट का। आ, ये जो ऐसे है ये 1919 में द ईगोइस्ट नाम की मैगजीन में पब्लिश हुआ था। और दोस्तों इसके अंदर ट्रेडिशन और इंडिविजुअल टैलेंट की बात की है। और दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐसे है, काफ़ी कुछ नया जानने को मिलेगा इस वीडियो में, तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो tradition and the individual talent, ये टी एस एलियट का एक बहुत ही फेमस वर्क है, एक ऐसे है 1919 का, और इसको पब्लिश करवाया गया था दी ईगोइस्ट नाम की लिटरेरी मैगजीन में। इस वर्क के बारे में बताने से पहले टी एस एलियट के बारे में ये बात जानना ज़रूरी है कि दोस्तों ये एक पोएट भी थे और लिटरेरी क्रिटिक भी थे, आप में से बहुत सारे व्यूअर्स को पता है। तो इनके इसी डुअल रोल को देखते हुए इनको सर फिलिप सिडनी और एस टी Coleridge के साथ कंपेयर किया जाता है, क्योंकि वो भी ये दोनों काम करते थे। सर फिलिप सिडनी ने भी Criticism में काम किया है और एस टी Coleridge ने भी, तो इन दोनों के साथ कंपेयर किया जाता है इस मामले में। और दोस्तों ये वर्क भी Criticism में ही लिखा हुआ वर्क है इनका, tradition and the individual talent. अब मैं आगे आपको बताता हूँ कि ये जो वर्क था ये एक अटैक था। रोमांटिसिज्म जो था, रोमांटिसिज्म उसकी कुछ सर्टेन क्रिटिकल व्यूज़ पर ये वर्क एक अटैक था, पर्टिकुलरली इस आइडिया पर कि एक पोएम प्राइमरीली पोएट की खुद की पर्सनैलिटी का एक्सप्रेशन होती है। रोमांटिक पोएट विलियम वर्ड्सवर्थ ने एक लाइन बोली थी, पोएट्री एक स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो होती है पावरफुल इमोशंस का। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि पोएट्री एक पर्सनैलिटी या फिर एक इंस्पिरेशन का एक्सप्रेशन होती है, लेकिन टी एस एलियट बोलते हैं ऐसा नहीं है, पोएट्री तो एस्केप ऑफ पर्सनैलिटी है। तो वो सब मैं आगे आपको बताऊंगा। शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बात जाननी ज़रूरी है कि इस एसे को टी एस एलियट ने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले tradition, concept of tradition. Tradition का मतलब होता है परंपरा। यहाँ पर दोस्तों लिटरेरी ट्रेडिशन की बात की गई है, पास्ट के राइटर्स। दूसरा है थियोरी ऑफ इम्पर्सनल पोएट्री और तीसरा कंक्लूजन। तो सबसे पहले टी एस एलियट ट्रेडिशन की बात करते हैं, मतलब लिटरेरी ट्रेडिशन की। वो बताते हैं कि किस तरह से एक पोएट और उसकी पोएट्री का ट्रेडिशन से रिलेशन होता है। एलियट मानते हैं कि इंग्लिश राइटिंग्स में हम कभी-कभी ट्रेडिशन की बात करते हैं अपना दुख दिखाने के लिए कि अब ट्रेडिशन एब्सेंस है, जबकि एलियट खुद मानते हैं कि इंग्लिश ट्रेडिशन तो खुद चेंज के थ्रू आर्ट की प्रोग्रेस को सपोर्ट करता है। इसलिए उनका ये मानना है कि ट्रेडिशन को ठीक तरह से समझा ही नहीं गया है कि किस तरह से उसे अपने वर्क में शामिल किया जाए, ट्रेडिशन को किस तरह से अपने वर्क में शामिल किया जाए। ये जो टर्म है ट्रेडिशन, इससे टी एस एलियट का मतलब है हिस्टोरिकल टाइमलेसनेस, मतलब पास्ट और प्रेजेंट का मिल जाना। और हमें ये चीज़ अच्छे से पता है कि टी एस एलियट खुद एक क्लासिसिस्ट पोएट थे। उनका वर्क देखोगे आप मर्डर इन कैथीड्रल, वो बहुत हद तक क्लासिसिज्म का उस पर प्रभाव दिखता है दोस्तों। तो यहाँ पर एलियट एक पोएट को सलाह देते हैं कि एक पोएट को यूरोप के पूरे लिटरेचर के लिए क्लासिकल राइटर होमर से सीखना चाहिए, क्लासिकल पोएट होमर से सीखना चाहिए और उसी के साथ साथ अपने आसपास के माहौल के बारे में भी बताना चाहिए। टी एस एलियट इस बात में बिल्कुल भी यकीन नहीं रखते थे कि ये चीज़ मानी जाती है कि पोएट अपने पास्ट के राइटर से अलग हो गए तो वो इंडिविजुअली ग्रेट हो गए। मतलब अगर अपने पास्ट के राइटर से अलग हो गए पोएट्स तो इंडिविजुअली अपने आप में वो ग्रेट हो गए। बल्कि वो मानते थे कि एक पोएट के वर्क का सबसे ज़रूरी इंडिविजुअल ज़रूरी पार्ट होता है कि उससे पहले के जो डेड पोएट्स हैं उसके पूर्वज पोएट्स, उनके लिए बड़े जोश के साथ वो अपने वर्क्स में ये बताए कि मेरे पहले के पोएट्स कितने इमॉर्टल हैं और कभी मरेंगे नहीं वो। इस चीज़ से क्या होगा, ये चीज़ क्या करेगी, अवेयरनेस फैलाएगी। अब नोवेल्टी यानी कि नयापन, इसके लिए मतलब कि इस टाइप की पोएटिक प्रोसेस के लिए एलियट अपना एक डायनामिक और प्रोग्रेसिव प्रोसेस बताते हैं कि कुछ नया बनाने के लिए भी ट्रेडिशन से सीखना पड़ता है। जब एक पोएट अपना नया वर्क लिखता है तो वो रियलाइज़ करता है कि जो कुछ भी उसके सामने आ रहा है वो पहले से उसके लिए लिटरेरी ट्रेडिशन ने इस्टेब्लिश किया है। कहने का मतलब कोई भी आर्टिस्टिक क्रिएशन ज़ीरो से नहीं होती। पास्ट का, ट्रेडिशन का उसमें बहुत रोल होता है। पास्ट के एलिमेंट्स को नोट किया जाता है, रियलाइज़ किया जाता है पोएट के द्वारा। अब यहाँ पर पर्सनल इमोशंस की बात करते हैं। वो कहते हैं कि ग्रेट वर्क्स कभी भी पोएट के पर्सनल इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं करते। पोएट कभी भी अपने यूनिक इमोशंस को रिवील नहीं करता। इसलिए पोएट्री को टी एस एलियट बोलते हैं एस्केप फ्रॉम इमोशन। उनका मानना है कि इसलिए सक्सेसफुल पोएट्री हमेशा इम्पर्सनल होती है। पोएट्री को लिखने वाले पोएट से तो वो पोएट्री बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट होती है और वो पोएट के मरने के बाद भी ज़िंदा रहती है, टाइमलेस होती है और लिटरेरी ट्रेडिशन में शामिल हो जाती है वो भी पोएट्री। अब दोस्तों यहाँ मैं आपको बताता हूँ कि इसी इम्पर्सनल पोएट्स वाले मेथड से कनेक्टेड एक वर्क है टी एस एलियट का, हैमलेट एंड हिज प्रॉब्लम्स, जिसमें एलियट ने अपनी फ्रेज ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव को प्रेजेंट किया है। मैं आपको इसका मतलब भी बताऊंगा। तो इन्होंने अपना एक वर्क लिखा था हैमलेट एंड हिज प्रॉब्लम्स, इसमें ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव की बात की है टी एस एलियट ने। वो बोलते हैं कि शेक्सपियर का जो प्ले था हैमलेट और उस प्ले का कैरेक्टर हैमलेट दोनों प्रॉब्लमेटिक थे।
कैसे? बोलते हैं कि हैमलेट एक आर्टिस्टिक फेलियर था, क्योंकि इसके पास ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव नहीं था। इस प्ले के पास में ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव नहीं था। इस प्ले में शेक्सपियर ने फैक्ट और फीलिंग्स के बीच में बैलेंस नहीं बनाया। कहने का मतलब इस प्ले में बाहरी सिचुएशंस और हैमलेट के अंदर की फीलिंग्स में कोई रिलेशन नहीं है। उसके पागलपन का उसकी मदर की गिल्ट से कोई भी प्रॉपर रिलेशन नहीं था और कोई भी क्लियर इवेंट्स नहीं है जो इन एक्सप्रेस किए हुए इमोशंस को मैच कर सके। तो इन्हीं एक्सप्रेस किए हुए इमोशंस और इवेंट्स से मैच करने को बोलते हैं एलियट ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव। ऑब्जेक्टिव का मतलब है सिचुएशंस, इवेंट्स, कंडीशन वगैरह वगैरह, और ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का मतलब proper relationship between situation and the expression of feeling. तो इसलिए इन्होंने हैमलेट को एक आर्टिस्टिक फेलियर कहा। यहाँ पर टी एस एलियट बोलते हैं कि इंडिविजुअल टैलेंट ट्रेडिशनल पोएट्री की केयरफुल स्टडी से ही पाया जा सकता है। केयरफुली उसको स्टडी करना पड़ेगा ट्रेडिशनल पोएट्री को, और ये चीज़ कोई भी विरासत में नहीं मिलती। मतलब कि बिना मेहनत किए हुए नहीं पाया जा सकता इसको, इसको पाने के लिए हार्डवर्क करना ही पड़ता है। और यहाँ पर एलियट इस बात पर बहुत जोर देते हैं कि एक पोएट के लिए स्टडी करना बहुत ही ज़रूरी है, ये समझना कि उसके पहले के पोएट्स कैसे थे। लेकिन पोएट की स्टडी थोड़ी यूनिक होती है, उसके लिए माइंड ऑफ यूरोप को समझना बहुत ज़रूरी है अपने पोएटिक लेंस के ज़रिए। जैसे शेक्सपियर ने ज़्यादातर अपने से पहले की हिस्ट्री को समझा था, एक ग्रीक बायोग्राफर थे प्लूटार्क नाम के, उनसे थॉमस नॉर्थ नाम के एक ट्रांसलेटर ने प्लूटार्क के वर्क को उस टाइम पर ट्रांसलेट किया था, तो वो ट्रांसलेशन को पढ़ करके शेक्सपियर ने सीखा था हिस्ट्री को। तो इसीलिए एक पोएट के लिए अपने पास के राइटर से सीखना बहुत ज़रूरी है। अब ये वर्क को लिखकर टी एस एलियट ने दोस्तों न्यू Criticism को बहुत इंस्पायर किया, लेकिन यहाँ पर टी एस एलियट ने खुद न्यू क्रिटिक्स के टेक्स्ट के एनालिसिस को बहुत ही अननेसेसरी और थकाऊ टाइप का बोलकर इनको क्रिटिसाइज़ किया है। लेकिन फिर भी न्यू क्रिटिक्स बहुत हद तक टी एस एलियट से मिलते जुलते हैं। अब टी एस एलियट का Criticism भी हुआ है, जैसे कि हैरोल्ड ब्लूम ने, उनका ये मानना था कि टी एस एलियट का रोमांटिक पोएट्री को लेकर के जिस तरह का व्यवहार है, ये सेंसिबिलिटी से अलग होने की बात को लेकर उनके वर्क the metaphysical poets में, तो उनको क्रिटिसाइज़ किया है इस बात को लेकर के। कुछ मानते हैं कि एलियट माइंड ऑफ यूरोप कहकर यूरोसेंट्रिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं, लेकिन इस मामले में हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि टी एस एलियट खुद बहुत सारे नॉन यूरोपियन वर्क्स को, ट्रेडिशनल वर्क्स को सपोर्ट करते थे, जैसे महाभारत। तो टी एस एलियट ने आर्ग्यू किया है इंपॉर्टेंस ऑफ कंप्लीट सेंसिबिलिटी पर, कंप्लीटली सेंसिबिलिटी की इंपॉर्टेंस पर आर्ग्यू किया है इन्होंने। ये तो खुद हैविली इन्फ्लुएंस थे नॉन वेस्टर्न ट्रेडिशन से। इन्होंने खुद कहा है कि मैंने जब बहुत पहले इंडियन एंशिएंट लैंग्वेज को पढ़ा, यानी कि संस्कृत को, तो उनकी फिलोसफी में मुझे बहुत इंटरेस्ट आया, इसलिए आपको मेरी पोएट्री में इंडियन थॉट और सेंसिबिलिटी का इन्फ्लुएंस मिलेगा।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग लिटरेरी थ्योरी को कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों, लिटरेरी थ्योरी बहुत ही टफेस्ट पार्ट होती है, बहुत ही मुश्किल पार्ट होती है, समझना थोड़ा इसको मुश्किल है। इसलिए दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आठ आठ दस दस मिनट की शॉर्ट वीडियोस बना करके इसको समझा जा सके। आप में से कई सारे व्यूअर्स, कल जो वीडियो मैंने अपलोड की थी उस पर कहा था आप में से कई सारे व्यूअर्स ने कि आप जो वीडियोस बना रहे हो उसमें काफ़ी सारे डिटेल्स आपने मिस कर दी। लेकिन दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये एक्सपेरिमेंट है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको ढंग से समझा सकूँ इसको। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे न्यू Criticism, रशियन फॉर्मलिज्म और इसके अलावा रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी को। इन तीनों में क्या कनेक्शन है, क्या सिमिलरिटीज़ हैं और कैसे ये एक ती, ये तीनों एक दूसरे से जुड़ी हुई है। तो आज हम इस वीडियो में इनको डिस्कस करेंगे। और दोस्तों मेरा ये मकसद रहता है शुरू से कि मैं छोटी-छोटी वीडियोस में जानकारी दूं। हर किसी का अपना स्टाइल होता है, कई लंबी वीडियोस बना करके जानकारी देना पसंद करते हैं एक एक घंटे की। लेकिन दोस्तों मैं शुरू में तो पाँच मिनट की बनाता था, अब दस मिनट की बनाना शुरू की है मैंने। तो काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में। शुरू करते हैं।
दोस्तों ये न्यू Criticism, रशियन फॉर्मलिज्म और रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी, ये सब लिटरेरी थ्योरी का पार्ट है। ये किस तरह से आपस में कनेक्टेड है और इनका मतलब क्या है, इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। तो लिटरेरी थ्योरी समझना थोड़ा मुश्किल है। कल की वीडियो एक एक्सपेरिमेंट थी, आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा और अच्छे से समझाने की इस चीज़ को। वैसे दोस्तों मुझे रशियन फॉर्मलिज्म से समझाना चाहिए, लेकिन न्यू Criticism से हम लोग शुरू करते हैं, इसको ढंग से समझते हैं। तो ये भी लिटरेरी थ्योरी का पार्ट है अमेरिकन लिटरेरी Criticism में। ट्वेंटियथ सेंचुरी के मिड में इस Criticism ने डोमिनेट किया दोस्तों। इस Criticism में टेक्स्ट को बहुत ही क्लोजली रीड किया जाता है, पर्टिकुलरली पोएट्री के टेक्स्ट को, ये ढूंढने के लिए कि किस तरह एक वर्क अपने आप में सेल्फ कंटेंट है। और ये नाम निकल कर आया था दोस्तों new Criticism John Crowe Ransom नाम के एक अमेरिकन एजुकेटर थे, जिन्होंने 1941 में अपना एक ऐसे टाइप का वर्क लिखा था जिसका टाइटल उन्होंने दिया था the new Criticism. तो इनको, जॉन क्रो रैंसम को founder of new Criticism consider किया जाता है। और दोस्तों न्यू Criticism में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फेमस नाम है English educator I A Richards का। ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के स्कॉलर थे और इनके कुछ वर्क्स हैं जैसे प्रैक्टिकल Criticism और मीनिंग ऑफ मीनिंग। अब ये न्यू Criticism डेवलप हुआ कैसे? एक्चुअली दोस्तों ये एक रिएक्शन था। इससे पहले जो old literary history nineteen century की थी वो जर्मन स्कॉलरशिप से इन्फ्लुएंस हुई थी। उसमें हर एक इंडिविजुअल वर्ड का मतलब, उसकी हिस्ट्री, विदेशी एंशिएंट लैंग्वेज का उस पर क्या रिलेशन है, उससे क्या रिलेशन है, ऑथर के बायोग्राफिकल सर्कमस्टेंसेस क्या रही होगी जब उसने इस वर्क को लिखा होगा, ये सब चीज़ें स्टडी की जाती थी। लेकिन इन लोगों ने क्या माना कि ये क्रिटिक की क्या जॉब होती है कि वो अपने रीडर्स की हेल्प करे फॉर्म और टेक्निक को समझने में, एक आर्ट की फॉर्म और टेक्निक को समझने में, एक आर्टिस्ट की मास्टरी को समझने में, जैसे क्रिटिक्स मैथ्यू आर्नोल्ड और टी एस एलियट।
इनकी तरह। तो इनसे पहले ये सब चीज़ें स्टडी की जाती थी, बायोग्राफिकल सर्कमस्टेंसेस वगैरह। तो इस नज़रिए से क्या हुआ, इन लोगों ने फील किया कि इन सब एक्सटर्नल चीज़ों को पढ़ने में हम लोग क्या कर रहे हैं, मेन टेक्स्ट से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, एक पोएम की एस्थेटिक क्वालिटीज़ और उसके मतलब को कम्प्लीटली नेग्लेक्ट कर रहे हैं। तो इन्होंने भी अपना एक नया एम रखा, एक सिस्टमेटिक और ऑब्जेक्टिव मेथड से। लिटरेरी क्रिटिक्स और क्रिएटिव राइटर्स ने ये फील किया कि कुछ special aesthetic experiments of poetry और लिटरेरी लैंग्वेज तो खो सी गई है इन सब एक्सटर्नल स्टडीज़ को करने में, इमोशंस पर फोकस करने में। तो कहने का मतलब ये है कि लिटरेचर में हम सिर्फ लिटरेचर की स्कॉलरशिप, लिटरेरी स्कॉलरशिप पर फोकस कर रहे हैं, बजाय टेक्स्ट को एनालाइज करने के। ये मानते थे कि टेक्स्ट का स्ट्रक्चर और उसका मतलब दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो इनको सेपरेटली एनालाइज नहीं किया जाना चाहिए, साथ में एनालाइज किया जाना चाहिए। तो इन्होंने टेक्स्ट में से रीडर का रेस्पॉन्स, ऑथर का इंटेंशन, गौर से सुनना, रीडर का रेस्पॉन्स, ऑथर का इंटेंशन, हिस्टोरिकल कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, इन सब चीज़ों को अपने एनालिसिस से बाहर निकाल दिया। रीडर का रिस्पॉन्स भी बाहर निकाल दिया। ये मैं आपको बाद में बताऊंगा इसका क्या रिएक्शन हुआ था। तो फ्रेंच फॉर्मलिज्म की वजह से फ्रेंच लिटरेरी स्टडीज़ में तो ये टेक्स्ट की क्लोज रीडिंग बहुत ज़रूरी हो गई। मैं आपको बताऊंगा फ्रेंच फॉर्मलिज्म का मतलब भी। लेकिन यूएस में मॉडर्न पोएट्स को स्टडी कौन कर रहा था? कुछ book reviewers, non academic essayist वगैरह वगैरह ये काम कर रहे थे उस वक्त। जबकि ये काम किसका था? सीरियस स्कॉलर्स का। वो नहीं कर रहे थे, ये बुक रिव्यूअर्स और नॉन एकेडमिक एसेइस्ट वगैरह ये काम कर रहे थे। लेकिन यूएस की यूनिवर्सिटीज़ में जब ये न्यू Criticism आया तो इसने सब कुछ चेंज कर दिया, क्योंकि इनका इंटरेस्ट था टेक्स्ट को स्टडी करने में। तो शुरू-शुरू में तो ओल्ड जो स्कॉलर्स थे उन्होंने इनका बहुत विरोध किया, लेकिन बाद में इनके मेथड्स को अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ ने अपनाया। ये डोमिनेट करने लगा था उस वक्त ये Criticism अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में, जब तक कि इस Criticism के पीछे पीछे दूसरे टाइप के Criticism जैसे नहीं आ गए, जैसे फेमिनिज्म, न्यू हिस्टोरिसिज्म वगैरह और रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी। दोस्तों इनको इंस्पिरेशन मिली थी जॉन क्रो रैंसम से। तो जॉन क्रो रैंसम से सीखकर Alan Tate, Cleanth Brooks, Robert Penn Warren, इन्होंने एस्थेटिक्स को डेवलप किया। यही एस्थेटिक्स बाद में न्यू Criticism के नाम से जाना गया। लेकिन दोस्तों एक टाइम तक ही इस न्यू Criticism ने अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में डोमिनेट किया, क्योंकि फिर बाद में दूसरी थ्योरीज आ गई थी, जैसे post structuralism, deconstruction theory, New Testament narrative criticism, reader response theory वगैरह, ये सब आ गई थी। तो ज़्यादा टाइम तक न्यू Criticism ने अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में डोमिनेट नहीं किया। अब ऐसा नहीं है कि न्यू Criticism का कोई Criticism नहीं हुआ। Criticism की बात करता हूँ तो इसका Criticism किया किसने? रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी ने।
वो लोग जो रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी को सपोर्ट करते थे, जैसे टेरेंस हॉक्स ने कि न्यू Criticism तो बिल्कुल ही रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी के जनरल प्रिंसिपल्स के अपोज में है। तो क्लैंथ ब्रूक्स ने इस चीज़ का जवाब दिया। दूसरा ऑब्जेक्शन ये है दोस्तों कि न्यू Criticism एक्चुअली Criticism को साइंटिफिक बना रहा है, साइंस का राइवल बन रहा है, Criticism को साइंटिफिक बनाने की कोशिश की जा रही है। अब दोस्तों फॉर्मलिज्म से किस तरह से ये कनेक्टेड है न्यू Criticism, वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो न्यू Criticism था ये टेक्स्ट के फॉर्मल एस्पेक्ट्स पर फोकस करता था, तो इसलिए न्यू क्रिटिक्स बड़े क्लोजली जुड़े हुए हैं फॉर्मलिज्म से, रशियन फॉर्मलिज्म से। रशियन फॉर्मलिज्म और न्यू Criticism ये दोनों एक दूसरे के काउंटर पार्ट हैं दोस्तों। रशियन फॉर्मलिज्म की शुरुआत हुई थी दोस्तों 1915 के आसपास, 1920s आते आते ये बढ़ा और ये एसोसिएटेड था मॉस्को लिंग्विस्टिक सोसाइटी से। इस सोसाइटी के लीडिंग फिगर थे दोस्तों रोमन जैकॉब्सन और दूसरा प्राग लिंग्विस्टिक सर्कल, जिसमें लीडिंग फिगर थे दोस्तों बोरिस केनबाम और विक्टर लाउस्की। अब ये फॉर्मलिज्म का नाम फॉर्म से पड़ा है क्योंकि ये क्रिटिक्स किसी लिटरेरी टेक्स्ट के फॉर्मल डिवाइसेस पर फोकस करते थे। आप सोचोगे कि फॉर्मलिज्म नाम क्यों पड़ा? फॉर्मल डिवाइसेस जैसे कि rhyme, metre, metaphor, syntax, narrative techniques वगैरह वगैरह, ये सब फॉर्मल डिवाइसेस हैं, इसलिए इसका नाम फॉर्मलिज्म पड़ा है। ये फॉर्मलिज्म के बारे में बताता हूँ दोस्तों, ये लिटरेचर को एक स्पेशल मोड ऑफ लैंग्वेज समझता है। जैसे कि लिटरेरी लैंग्वेज और एक ऑर्डिनरी लैंग्वेज में फ़र्क क्या है। ऑर्डिनरी लैंग्वेज का यूज़ तो कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है, लेकिन लिटरेरी लैंग्वेज इनके हिसाब से सेल्फ रिफ्लेक्सिव होती है। तो रीडर को इस लैंग्वेज की फॉर्मल डिवाइसेस पर फोकस करना चाहिए इनके हिसाब से। रोमन जैकॉब्सन इस चीज़ को लिटरेरीनेस बोलते थे दोस्तों। तो I hope आपको फॉर्मलिज्म और न्यू Criticism इन दोनों में सिमिलरिटीज़ पता चली होगी, कनेक्शन पता चला होगा, समझ में आया होगा। अब दोस्तों थोड़ा सा हम लोग समझते हैं रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी क्या थी। ये न्यू Criticism को सबसे ज़्यादा चैलेंज किया था दोस्तों रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी ने। ये थ्योरी फोकस करती है रीडर पर कि उसका क्या एक्सपीरियंस रहा है एक लिटरेरी वर्क को पढ़ने के बाद में। वैसे इस थ्योरी से पहले दूसरी थ्योरीज क्या करती थी, या तो वो ऑथर की बायोग्राफी पर फोकस करती थी, और फॉर्मलिज्म और न्यू Criticism में क्या किया जाता था, इन दोनों थ्योरीज में क्या किया जाता था, वर्क के फॉर्म पर डिस्कस किया जाता था, फॉर्म पर फोकस किया जाता था। जबकि इस थ्योरी ने, रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी ने रीडर के रोल पर फोकस किया। ये Criticism शुरू हुआ 1960s और 1970s, पर्टिकुलरली यूएस और जर्मनी में दोस्तों। इस थ्योरी में दोस्तों रीडर को एक एक्टिव एजेंट माना गया है कि लिटरेचर को एक परफॉर्मिंग आर्ट की तरह देखा जाना चाहिए, इसको हर रीडर अपने हिसाब से परफॉर्म करता है।
लिटरेचर एक परफॉर्मिंग आर्ट है जिसको हर रीडर अपने हिसाब से परफॉर्म करता है, ये माना जाता है रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी में। ये परफॉर्मेंस होती है टेक्स्ट रिलेटेड परफॉर्मेंस। ये जो थ्योरी थी दोस्तों रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी, ये टोटली अपोज करती थी थ्योरी ऑफ फॉर्मलिज्म और न्यू Criticism को। क्यों? क्योंकि इन दोनों ही थ्योरीज में मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि रीडर के रोल को इग्नोर कर दिया गया था। और दोस्तों एक चीज़ फोकस करने वाली ये है कि ये रीडर रेस्पॉन्स Criticism जो है ये कनेक्टेड है पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से। स्ट्रक्चरलिज्म मैंने आपको बताया था, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म के बारे में बताऊंगा मैं आपको। तो पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से काफ़ी हद तक कनेक्टेड है रीडर रेस्पॉन्स थ्योरी, क्योंकि वो भी रीडर के रोल पर फोकस करता है। और दोस्तों ये रीडर रेस्पॉन्स Criticism बोलता है कि एक टेक्स्ट का कोई मतलब नहीं है जब तक कि उसको एक रीडर पढ़कर एक्सपीरियंस ना करे। और एक रीडर रेस्पॉन्स क्रिटिक का क्या काम है कि वो रीडर्स के रिएक्शंस को एग्जामिन करे, रीडर्स के अलग-अलग तरीके को, तरीकों को एनालाइज करे। I hope आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही। आइवर आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड्स यानी कि I A Richards, new Criticism में इनका बहुत बड़ा नाम है। ट्वेंटियथ सेंचुरी के एक बहुत बड़े क्रिटिक थे। इन्होंने अपने ज़रूरी वर्क्स लिखे हैं principles of literary Criticism 1924, practical Criticism 1929 और Coleridge on imagination 1935। I A Richards पहले क्रिटिक थे जिन्होंने Criticism में साइकोलॉजी को इम्पोर्टेंस दी, इस पर ध्यान दिया कि ये साइकोलॉजी रीडर के और सोसाइटी के दिमाग पर क्या इम्पैक्ट छोड़ती है। दोस्तों Coleridge के बाद ये थे जिन्होंने एक सिस्टमैटिक और कंप्लीट थ्योरी ऑफ पोएट्री को फॉर्मुलेट किया। और इनकी खास बात ये थी कि इनके सारे व्यूज़ ओरिजिनल थे, इसलिए इनको सिर्फ लिटरेचर में नहीं बल्कि साइकोलॉजी, एस्थेटिक्स और फाइन आर्ट्स में भी पढ़ा जाता है। बात करते हैं रिचर्ड्स के हिसाब से पोएट्री का नेचर कैसा होना चाहिए। इस मामले में पहले तो वो ये समझते हैं कि इंसान का दिमाग कैसे काम करता है। ये काम की चीज़ है दोस्तों, ढंग से समझना। आइए रिचर्ड्स बोलते थे कि इंसान का दिमाग कैसे काम करता है। एक क्रिटिक के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले इंसानी दिमाग में बहुत सारे रिएक्शंस प्रोड्यूस होते हैं और यही रिएक्शंस एक्शन करने के लिए मजबूर करते हैं। लेकिन जैसे ही एक्शन करने की स्टेज आती है, दूसरी डायरेक्शन में हम किसी, हमारे दिमागी रिएक्शन जो है हमें खींचे ले जाते हैं और ऐसा ही चलता रहता है। एक नए एक्सपीरियंस के साथ में बार-बार दिमाग को रीएडजस्ट होना पड़ता है और इसका रिजल्ट ये होता है कि दिमाग एक डिस्टर्ब स्टेट बनकर रह जाता है जिसमें बहुत सारे डिस्टर्बेंस होती है। और एक पोएट्री की वैल्यू ये होती है कि वो दिमाग को डिस्टर्ब ना होने दे और सिस्टम बना के रखे। अब माइंड में ये जो रिएक्शंस उठते हैं इनको बोला जाता है, ध्यान देना दोस्तों, इम्पल्सेस। ये इम्पल्सेस एक दूसरे के रास्ते में इंटरफेयर करते हैं, कॉन्फ्लिक्ट चलती है इन, इनके बीच में।
और ये दो रास्तों से होता है, दो टाइप से होता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ठीक है, कुछ इम्पल्स तो साइकोलॉजिकली इनकॉम्पिटेबल होते हैं, कुछ कॉम्पिटेबल। आपने देखा होगा कि कुछ लोग स्मोकिंग के साथ साथ राइटिंग भी कर लेते हैं एक ही टाइम पर, इसमें कईयों को डिफ़िकल्टीज भी होती है, तो ये इनकॉम्पिटेबल है। तो सबसे पहले हर एक चीज़ को एक्सपीरियंस करना पड़ता है, फिर जाके दिमाग में रिएक्शन उठते हैं। तो एक पोएट्री जो होती है वो एक आर्टिस्ट के एक्सपीरियंस का कलेक्शन होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर एक सिंगल एक्सपीरियंस हो। इसके अंदर सिंगल एक्सपीरियंस होता ही नहीं है। आई ए रिचर्ड्स के हिसाब से सिंगल एक्सपीरियंस के ज़रिए पोएट्री नहीं लिखी जा सकती, और एक रीडर यानी कि हम लोग भी किसी पोएम से किसी सिंगल एक्सपीरियंस को नहीं ले सकते। आई ए रिचर्ड्स के हिसाब से एक रीडर ही पोएम को जज कर सकता है कि उसे पोएम पढ़ते हुए कैसा एक्सपीरियंस हुआ। ये एक्सपीरियंस नेचुरली गुड और बैड दोनों टाइप के हो सकते हैं। गुड एक्सपीरियंस को वैल्यूएबल कहा जाता है। आई ए रिचर्ड्स ने इम्पल्सेस के भी दो टाइप बताए हैं दोस्तों, पहले डिज़ायर्स और दूसरे डिसलाइक्स। ये डिज़ायर्स वाले इम्पल्सेस अनकॉन्शियस इम्पल्सेस होते हैं। इंसानी दिमाग का तो नेचर ही है कि वो सेटिस्फैक्शन पसंद करता है। एक थ्योरी थी आर्ट फॉर आर्ट सेक, उसको आई ए रिचर्ड्स नहीं मानते थे। वो बोलते थे कि आर्ट की मॉरल थ्योरी के पीछे ग्रेट माइंड होते हैं, मतलब कि किसी आर्ट के पीछे किसी ग्रेट माइंड का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो इस चीज़ को बड़ी इंपॉर्टेंस देते थे आई ए रिचर्ड्स। अब मैं बात करता हूँ कि रिचर्ड्स के हिसाब से फंक्शन ऑफ लैंग्वेज क्या होती है। रिचर्ड ने अपने प्रैक्टिकल Criticism में बोला है कि किसी वर्क में वर्ड्स के, यानी कि जो लैंग्वेज होती है उसके अंदर वर्ड्स होते हैं, उसके चार टाइप के मीनिंग होते हैं, चार फैक्टर्स होते हैं, सेंस, फीलिंग, टोन और इंटेंशन। सेंस का मतलब होता है किसी टेक्स्ट को बिल्कुल प्लेन और लिटरल मीनिंग वाले वर्ड्स के साथ में लिखा गया हो। टोन का मतलब होता है राइटर का अपने रीडर के लिए एटीट्यूड। कोई राइटर अपने वर्ड्स को कैसे चूज़ करता है, कैसे उनको अरेंज करता है जो उसके रीडर से ऑटोमेटिकली रिलेट कर सकें। इंटेंशन से यहाँ मतलब है एक राइटर का एम, उसका एम क्या है, कॉन्शियस है या अनकॉन्शियस है, क्या इफेक्ट प्रोड्यूस करना चाहता है वो अपनी राइटिंग्स के ज़रिए। फीलिंग का यहाँ पे मतलब है राइटर की feelings, some personal favour. I A Richards दोस्तों लिटरेरी Criticism में एक यूनिक फिगर थे। उनकी आइडियाज़ की ओरिजिनलिटी और न्यू Criticism में उनका लास्टिंग कंट्रीब्यूशन देखकर जॉर्ज वॉटसन ने इनके लिए बोला है कि रिचर्ड्स इस सेंचुरी के मोस्ट इंपॉर्टेंट थियोरिस्ट थे, जैसे कि Eliot most important descriptive critic थे, उसी तरह से ये थियोरिस्ट थे। रिचर्ड्स ने Criticism को साइंस की तरफ मोड़ दिया। उन्होंने लिटरेरी जजमेंट्स में साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशंस डाल दिए। वो बोलते हैं कि एक पोएट्री पोएट के अंदर के सिस्टम को रिप्रेजेंट करती है, और अगर एक क्रिटिक को पोएम को समझना है तो पहले उस पोएट के अंदर के सिस्टम को समझना होगा, उसके एक्सपीरियंसेस समझने पड़ेंगे, और इसके साथ साथ उसके एक्सपीरियंसेस की वैल्यू को भी पता करना पड़ेगा एक क्रिटिक को। एक क्रिटिक को ये भी पता होना चाहिए कि पोएट के एक्सपीरियंसेस की वैल्यू क्या है, ग्रेटर या लेसर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।